है कि क्रिगेट के दुनिया के दोस्तों एक बार फिर से हारदीका विनदन स्वागत वेल्कम वड़क कम अभिवादन स्वीकार करेंप बार स्पोर्स का हम हाज़र है एक बार फिर से देखें किसमत कहां ले आई है इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला वर्ल कप से शुरू होने से पहले इंडिया ऑस्ट्रेलिया की वर्डे सीरीज अब टी ट्वेंटी सीरीज हना कि उस टीम में इस टीम में बड़ा फर्क है बीच में वर्ल कप आया वर्ल कप की कर लेना चाहिए मूव ओन और मूव ओन करते हुए भारत की यूव ब्रिगेड इस वक्त आस्ट्रेलिया की भी तक्रीबन यूव ब्रिगेड के सामने लोहा लेने के लिए तयार है आप सभी का स्वागत है भारत के अमूमन जो सीनियर क्रिकेटर्स हैं वो आराम कर रहे हैं इ इसकी वज़े से वो भारती टीम का हिस्सा नहीं है और इस मुकाबले को लेकर भारती टीम आपके स्ट्रीन पर है रुतराज गायकवाड यशस्वी जैसवाल इशान किशन सुरेकुमारियादव तिलक वर्मा रिंकु सिंग अक्षर पटेल की वापसी हो चुकी ये चोट के लिए तो वो प्लेइंग 11 में कहां से जगे बना पाएंगे बहराल उनके नाम को लेकर एक बार फिर से चर्चा शुरू हो चुकी है आप सभी का बहुत स्वागत है मारसा दीपक कुमार मारमिक पराशर सलीम मलाल वालेकुम सुलाम जी नमस्कार जी आर्जु नुमान क्या बाद है आर्जु भाई हाल स्वागत है आपका बहुत वेलकम है दिग्विजे राजपूत हमारे साथ ही मलकापुर महराश्टा से ये जुड़ते रहे हैं नमस्कार जी आपको भी बहुत-बहुत स्वागत आपका और यो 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 आ गये हैं हमारे साथ 555 5555 टीम इंडि कर रही है वो गिनबाजी का है प्रिया नेगी प्रणाम जी आपको यह बहुत-बहुत स्वागत है और बड़े लंबे वक्त के बाद हम आवास दे रहे हैं कि कॉमेंट्री हम कर पाएंगे हालां कि काफी आतूर थे इस बात को लेके एशिया कप गुजरा विश्व कप गु यूपी एकतिस आले स्वागत है आपका भी जितेंद्र कुमार परजापती जी हमारे साथ है रविकान शुकला अबास जी हमारे साथ अली गौर राजेश मिश्रा महावीर दास भाई क्या हाल है महावीर भाई आपका भी बहुत स्वागत हमारे रेगुलर लिसनर्स में से शामिल है नाजी अश्रफ हाइसर जी आपका भी बहुत विलकॉम है जी हमारे साथ भानी सिंग सोडा जी है में ठा कर भाई स्वागत है और शुक्रिया कि आपकर नाम लेते ही हमें अभी दशक की फिलमें यादा जाती हैं हमार साथ मासू बैंजो ऊभ तक क्या हाल हवावी वन आफ दी अर्लियस्ट पीपल जो हमें शुरू से सुनते आए हैं और इन्होंने कहा धोके बाज रहे क्यों कहा है आपने वहराल आपका बहुत स्वागत है आस्टेलिया की प्लेइंग 11 खासी मजबूत प्लेइंग 11 आपके स्ट्रीन पर है टीम के कप्तान मैथिव वेड है मैथिव शॉर्ट लंबे कत के खिलारी और उनके साथ जॉश इंग्लिश स्टीव स्वित को टीम में जगे मिली हुई है स्क्वाइड में वो सीनियर खिलारियों में दो ही खिलारी सीनियर नजर आते है मारकस टॉइनिस भी है टिम डेविड आ चुके हैं लॉंग हिटर है आरन हार्डी को मौका मिला है फास बॉलिंग ओल्राउंडर शॉन एबट भी नैथन एलिस नैथन एलिस के साथ जेसन बहन्डॉफ यह बहुत लंबे कत के लेफ्ट आम फास बॉलर तन्वीर सांगा यह राइट आम लेक ब्रेक गूगली बॉलर हैं और यह वर्ल्ड कप के स्काइट को लेकर भी इनका नाम था शुमार लेकिन आखिर में इनका नाम आस्ट्रेलियन वापस लिया था मैदान है मौसम बहतर है दिन में बारिश हुई भी है लेकिन मैच के वक्त के बीच जो है बारिश का ना होना यह बताया गया है बहराल एक बार फिर से आप तमाम सुनने वालों का हारदी का विनंदन स्वागत वेलकम दुनियाए क्रिकेट में आप जहां भी हमें सुन रहे है एकबाल स्पोर्स क्रिकेट अन्फोल पर स्वागत है मित्रों कॉमेंटरी के साथ हम लोट आएं हैं और यह भारत और आस्ट्रेलिया के बीच टी-20 श्रिंखला की शुरुवात है और यह पहला टी-20 मुकाबला विशाखा पटनम में खेला जा रहा है जहां भारत ने अपतान सूरे कुमार यादव है भारती टीम के नाम चीन नाम जो है वो इस टीम में नहीं है वो आराम करने है और टीम प्लेइंग 11 आपके स्ट्रीन पर है रुतुराज गायकवाड यशस्वी जैसवाल इशान किशन सूरे कुमार यादव तिलक वर्मा रिंकु सिंग टीम में शामिल हैं अक्षर पटेल, रवे बिशनोई, अर्शदीप सिंग की भी बाफसी हुई है प्रसिद्ध कृष्णा और मुकेश कुमार ये भारत की गेंदबाजी की बात करें क्यूंकि भारत में गेंदबाजी चुनी है टॉस जीत कर तो अर्शदीप, कृष्णा और मु भारती टीम खेल रही हाला कि तिलक वर्मा भी आफस्पिन गेंदबाजी कर लेते हैं और हो सकता है कि उनसे गेंदबाजी कराई जाए बहराल ये भारत की टीम में बिलकुल युवा ब्रिगेड है इसमें आपको बड़ा नाम अगर दिखेगा तो सूरिया का दिखेगा वर की जितने भी खिलारी हैं इनमें सारे फ्रेश ट्रिगेडर्स हैं जो की पिछले वर्ल कप से दूर रहे हैं तो ऐसे में भारती टीम के पास फ्रेश लेक्स हैं फ्रेश माइंड्स हैं और टी-20 को अप्रोच करने के लिए ये नौजवान कंदे भारत को आगे बढ़ाएंग भी हैं जो भारत को खड़ी टक कर देंगे हलाकि इस मुकाबले में अब ये देखना है कि भारती टीम गेंदबाजी चुन कर क्या उस्ट्रेलिया को कम पर रोक पाएगी इस मैदान पर 2019 का वो टी-20 मुकाबला मैं इसलिए नहीं भूलता क्यूंकि मैं फास बॉलर्स की जो अगेंदबाजी होती है वो हमेशे याद रहती और मुझे उमेश यादव हमेशे उस आखरी ओवर को लेकर याद रहेंगे जब आस्ट्रेलिया को जीतने के लिए 13 या 15 रन चाहिए थे और मुकेश उमेश यादव ने वो रन दे दिये थे उससे पहले बुमरा का दो ओवर में 16 चाहिए थे गुमरा ने दो रन दिया दो विक्टे लिए थी उसके बाद 14 रन चाहिए थे और मुकेश ने उमेश ने 14 रन दे दिये थे 127 रन पर मैट फस गया था और साथ विकेट गिर गई थी ऑस्ट्रेलिया की भारती टीम 126 रन बना पाई थी और ऑस्ट्रेलिया यह वो मुकाबला जीता था आखरी गेंग पर तो यह पिछ ऐसी पिछ है जो बॉलर्स को मदद करती है स्लो पिछ है और हमने देखा भी है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक वंडे मुकाबला भी खेला गिया था इसी पिछ पर ऑस्ट्रेलिया ने विलकुल धोकर यानि लो स्कोरिंग बॉलर्स के लिए मददगार स्लो पिछ है बहुत रफ्तार नहीं पकड़ती गेंट अपर खाने के बाद सुर्य कुमारिया आदव जो की बिलकुल आलोचना का शिकार हुए है और आलोचना का शिकार होना बनता भी है जिस तरह का उन्होंने फाइनल मे नाहित तरन्नुम, प्रिया नेगी, कवीता जी, मुहमद अफ्तसर, बासु बैंजोज वर्ग आप सभी का बहुत स्वागत है और भारत के बीच पहला T20 मुकाबला इस श्रिंखला का बस कुछी पल में शुरू होने वाला है ऐसा नहीं है कि मैं शुरू होगा तो हम चुप हो जाएंगे, आज हम चुप नहीं होंगे, आज कॉमेंटरी चलती रहेगी दोस्तों, वीडियो को लाइक करते रहें, चैनल को सब्स्राइब करते रहें, अगर आपने अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है, आप सभी को बता दें, जिन्होंने लेट हमें जॉइन किया, द केश कुमार और प्रसिद्य कृष्णा है, रवी बिश्णोई और अक्षर पतेल, दो स्पिन गेंदबाज, इस टीम में नज़र आएंगे, पांच स्पेशलिस्ट बॉलर्स है, जिनमें एक लेट आम स्पिनर है, एक राइट आम लेग ब्रेक गेंदबाज है, और तीम फास दी रसला किया, उसके पीछे एक साइन्स ये भी हो सकती है, कि तीन टीूनि penetrate मोखाबले, पीछले तीन टीटी मोकाबलों में दो टीमें जो हैं वो चेस करते हुई जीती है, तो उसमें चेस करते हुए और भारत ये देखा ओ, और हो सकता है कि भारत के लिए फाइदे मन्त ह तो बहराल दोनों टीमें इस वक्त मैदान पर पहुँच रही हैं मुकाबले की शुरुआ से पहले दोनों टीमों के राश्ट्रगान गुन-गुनाएंगे और इस पल भारत के कप्तान नज़र आ रहे हैं सुरे कुमार यादा अपनी प्लेइंग 11 के साथ मैथीव वेट को कि ऐस्ट्रेलिया ने स्टीव स्मित को बें मिडल ओर्डर को कॉंसुलिडेट करने के लिए चैनित किया है और ग्लन मैक्सवेल को दाप जानते हैं जिस तरह की क्रिकेट है उनकी वो टी-ट्वेंटी का फॉर्मेट उनको ज्यादा सूट करता है ऐस्ट्रेलिया के बहुत ही टीम में शामिल है तो फिर ये बड़ी मजबूत आस्ट्रेलिया इटीम नजर आती है आप सभी करस वागत है मुनीर आगे है मरसाथ बहुत स्तिक्बाल आपका मुनीर कॉमेंटरी सुनने के लिए दिल बेताब है बहुत शुक्रिया मुनीर आपका कॉमेंटरी आपको सुनन को मिलेगी हमारे साथ मारमिक पराशर जी कहते हैं आप इकबाल भाई कौन सा रस अपनी आवाज में अच्छा जी बहुत शुक्रिया मारमिक भाई गोविन दवस्ति जी एकबाल जी नमसकार नमसकार जी लखी मृदा ओफिशियल ये हमारे साथ जुड़े हुए हैं रविं कॉमेंटरी बॉक्स में आ चुके हैं कॉमेंटरी बॉक्स के दर्वाजे खुले एकबाल आ रहे हैं स्वागत एकबाल पुरानी बाते भूलकर भारत को आगे बढ़ना चाहिए स्वागत है आपका चाहता है और धीरे धीरे हमें भूलना ही होगा क्योंकि वो शाम ऐसी थी जो भूलाए नहीं भूलती लेकिन अब क्या कर सकते हैं जैसा कि बार बार एक कहावत चल रही है कि सुरंग के दूसरे चोर पर रोशनी की किरन तो नजर आती है तो अब हमें सुरंग के दूसरी तर करके तैयारियां इस वक्त पूर जोर तरीके से शुरू हो चुकी है और इसी क्रम में ये टी ट्वेंटी श्रिंकला इस वक्त शुरू होने जा रही है भारत और उस्ट्रेलिया के बीच में आप सभी साथियों का बहुत-बहुत स्वागत है बासू बैंजो वर्क्स प्रिय चुके हैं बहुत-बहुत स्वागत है यो यो भाई भाई भी हमारे साथ जुड़े हुएं कह रहे हैं आज इकबाल भाई और आसिम भाई की चक्की चलती रहेगी है लेकिन आप पिसिंग नहीं आपको जो है पिसिंग ये नहीं करना पड़ेगा चक्की हमारी चलती रहेग और आपको मज़ा आता रहेगा। यानि की 15 मुकाबले भारत ने जीते हैं और 10 मुकाबले ऑस्टेलिया के खाते में गए हैं तो ये आंकड़ा जरूर भारती टीम के लिए बहतर नजर आता है कि भारत ऑस्टेलिया की तुलना में आगे है इस T20 की इस परधा में। आप सभी साथियों का एक बार फिर से हारदे का भिनंदन अकबाल स्पोर्ट्स और ट्रिकेड अनफोल्ड पर दोनों ही ओपनिंग बाट्समन आस्ट्रेलिया की तरफ से मैदान पर प्रवेश कर चुके हैं भारत की तरफ से तमाम भारती खिलाडी मैदान पर नजर आ रहे हैं भारत की टीम में आज रुतुराज गायकवार्ड यशस्वी जैसवाल इशान किशन सूर्य कुमार यादव तिलक वर्मा रिंकु सिंग अक्षर पठेल रवी बिश्नोई अर्शदीप सिंग प्रसिद्ध कृष्णा और मुकेश कुमार ये भारत की प्लेइंग 11 है आज के म पाँच टीट्वेंटी मुकाबलों का एक कह सकते हैं कि तजरबगा एक प्रियोग शाला आस्ट्रेलिया बना सकता है उनके साथ मैथिव शॉर्ट है और ये वाकई दिल्चस्प है कि स्टीव स्मित जो है वो ओपनिंग की जिमेदारी संबाल रहे हैं अर्शदीप सिंग ए थोड़ी हाइर साइड में साड़े आठ की है 37 संदे कर चार विक्टेली है और लेट अर्शदीप की रफतार थोड़ी कम हुई है और वो अपनी खुई हुई रफतार क्या वापस लेकर आए हैं ये एक पहलू होगा गौर करने का क्योंकि आने वाले वर्ल कप को लेकर अर् परफॉर्मेंसें दे सके भारत ऑस्टेलिया की इस श्रिंखला के बाद भारती टीम साउथ ऐफरिका में भी पहले टी-20 मुकाबले के लेगी 10 दिसंबर से तो काफी टी-20 मुकाबले है और इस वक्त पहले टी-20 मुकाबले को लेकर बहुत खुब्सूरत चंचमाता हुआ ह बहुत बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा था इस मुकाबले में भारतीय टीम गेंदबाजी करने के लिए तयार अर्शदीब सिंग के सामने इस वक्स स्टीव स्मित प्रीज पर बैटिंग करने के लिए गार्ड लेते हुए तयार हैं इस टीम में मुकेश कुमार भी हैं जिनकी गेंदबाजी इस धीमी पिछ पर देखने योग्य होगी यानि आपके सुनने योग्य जरूर होगी फिलहाल मुकाबले की शुरुआ से पहले थोड़ा सा वेवधान जरूर साइट स्क्रीन में था जिसको शायद अब सही कर लिया गया है और स्ट्राइक लेने के लि हुए पहला बॉल लेकर लेफ्टाम उवर्डविकेट तैयार स्लिप में एक खिलाडी यशस्वी जैसवाल मौझूद विक्टो के पीछे इस वक्त थोड़ी सी हरकत हो रही है और एक बार फिर अपने स्टांस से हटते हुए स्टीव स्मिथ और गेंदबाजी करने के लिए तैयार अपने बॉलिंग के निशान पर अर्शदीप सिंग टी ट्वेंटी श्रिंकला की पहली गेंद एक स्लिप पॉइंट पर एक फिल्डर कवर में एक फिल्डर मिड़ और ये पहली गेंद ऑस्टम की लाइन धीमी रफ्तार गेंद टपा खाकर बले की उपरी सीरे पर चगरा कर ऑन साइड में छिट की कोई रण नहीं मिलेगा पहला बॉल सीम से फेका गया और ये गेंद टपा खाकर थोड़ा सा अंदर की तरफ आया गुडलेंड स्पॉट पर आठ पीटर की दूरी बले बास से इस गेंद को टपा खाते हुए और गेंद थोड़ा सा अंदर की तरफ अंदर दे लाइट्स इस वक्त समंदर के किनारे थोड़ी सी स्विंग हासिल होने की उमीद है अर्शिदीब का पहला बॉल 128 किलोमीटर की रफतार से था जादे जान नहीं लगाई थी दूसरा बॉल लेकर अपने बॉलिंग के निशान से चले अर्शिदीब सिंग ओवर दे विकेट इस बार कदमो का इस्तमाल लेक्सम के बाहर गुडलन पर टपा खाकर ये गेंड वाइट के रूप में एक रन ऑस्ट्रेलिया के खाते में जुड़े गई या नहीं अर्शिदीब की इस गेंड पर बल्ले बास दो तीन कदम आगे निकलाए थे और ऐसे मे थोड़ा सा शफल भी कर गए थे लेक्सम के बाहर ये गेंड जाती हुई अच्छा उच्छाल था इस गेंड में और अंपार की तरफ देखते रहे गेंड लेकिन अंपार ने इस गेंड पर वाइड का इशारा नहीं किया कोई रन नहीं अभी भी नितिन मेनन और रोहन इतने एक शांदार किताबी अंदाज में एक कवर ड्राइव खेला और गेंड बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए दोड़ गई पहला चौका पहला रन आस्ट्रेलिया के लिए स्टीव स्मित के बल्ले के बीच में गेंड टकराई और गेंड बाउंडरी के बाहर चली गई चार रनों के लिए उस्ट्रेलिया की इनिंग का आगाज इस चौके की मदब से होता हुआ उस्ट्रेलिया चार बिना किसे विकेट के नुकसान के अर्शदीब एक बार फिर से अपने बॉलिंग के निशान से दोड़ना शुरू करेंगे सावनें स्टीव स्मिथ एक स्लिप के साथ ये गेंट और इस बार पैट पे टगराई लेक्स्टम की लाइन हलकी सी अपील लेग बाई के रूप में एक रन दोड़ कर पूरा कर लिया मिडल और लेक्स्टम की लाइन में गेंट टपा खाकर पैट के उपनी हिस्से पर टगराई थी और लेक्स्टम के बाहर की तरफ जाती वी नजर आ रही थी ऐसे में एक लेग बाई के रूप में रन जरूर मिलता हुआ उस्ट्रेलिया को उस्ट्रेलिया का स्कोर पाँच बिना किसी विकेट के नुक्सान के स्टीव स्मिथ, मैथिव शॉर्ट, जॉश इंग्लिश, एरन हार्डी, मारकस टॉइनिस, टिम डेविड, मैथिव वेड, शॉन एबड, नेथन एलिस, बेहन दॉफ और तन्वीर संग, ये उस्ट्रेलिया की प्लेइंग 11 हाज के इस मकाबले में, फिलाल अगला बॉल लेकर अपने बॉलिंग के निशान से दौणा शुरू करते हुए, अर्शदीप सिंग, चले, हम पायर को क्रॉस किया, फुल पिछ डिलिवरी, पैट पे टगराई, लेकिन एक बार फिर सो लेक्स्टम के बाहर ये गेंट, फाइल लेक की तरफ दौरती हुई, फुल पिछ गेंट घूम रही है, अर्शदीप को स्विंग हासिल हो रहा है, लेकिन सही जगे पर टपा खिला नहीं पा रहे हैं, गेंट को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, और आखरी गेंट के साथ, दर्शकों से भरा हुआ ये मैदान नज़र आ रहा है, पच्चिस से तथाइस जार क कैपैसिटी वाला, इस बार लेक्सम की लाइन और इस बार इस गेंट को लिफ्ट कर दिया, डीप स्कॉयल एक बाम डिपर अच्छी फिल्डिंग, मुकेश कुमार ने एक टपे पर गेंट को रोका और इसी के साथ ओवर फिनिश, पहले ओवर की सबापती पर ऑस्ट्रिलिय का स्कॉर साथ, बिना किसी विकेट के नुकसान के, स्टीव स्मित ने पहले ओवर में एक चौका लगाया, उस्ट्रिलिया ने सधी हुई शुरुवाद की साथ रन, अर्शिदीप सिंग स्विंग हासिल हुआ पहले ओवर में, लेकिन कंट्रोल अच्छा नहीं था, अब दे अच्छा सीम कराते हैं मुकेश और प्रसिद्ध क्यों की पुरानी गेज से भी गेंदबाजी कर लेते हैं, ऐसे में मुकेश कुमार के हाथ में गेंदा सकती है, या फिर स्पिन गेंदबाजी को शामिल किया जाएगा, बहराल अब सभी का बहुत स्वागत है, दोस्तों वी प्रसिद्ध के साथ पहला बॉल लेकर स्टीव स्मित के लिए चले हमपायर को क्रॉस किया, और स्टीव स्मित ने इस पर स्क्वार कट मार दिया गेंद बाउंडरी के बाहर, चार रनों के लिए, और इस गेंद को पहुंचाया, पॉइंट की बगल से, बाउंडरी लाइन क के लिए ही आई थी आफ्टम के बाहर, पटकी हुई गेंद, भारत की स्लो लो पिच और ऐसे में बल्ले बास के पास काफी वक्त होता है, और स्टीव के पास तो थोड़ा और एक्स्टा टाइम भी रहता, इस बार कदमों का इस्तमाल, इस गेंद को उड़ा कर मार देना चा के, कविता श्रिधर, गोविन दवस्ती, आर कुमार, योयो, हमारे साथ जुड़े हुए, आप सभी का बहुत स्वाकत, सपाट पिच नजर आ रही है, इस पिच के ऊपर थोड़ी सी शीन है, अगली गेंद, और एक बार फिर से, बैक फुट पर जाकर गेंद को पंच किया, पॉइंट और कवर के बीच से गेंद बांडरी के बार, चार रन, शॉट एंड वाइड, एक बार फिर से, प्रसेदे कृशना ने टेस्ट किया है, पहली तीन गेंदो पर, कि इस गेंद से, क्या बाउंस मिलेगा या नहीं, तो बाउंस तो नहीं मिला, there is an ounce of width, और इस पर स स्टीव स्मिट जैसा कलात्मक बलेबाज धबटा मारता हुआ, दो चौके इस ओवर से अभी तक स्टीव स्मिट और ऑस्ट्रेलिया की शांदार शुरुवात, अगली गेंद, फुल पिच डिलिवरी, यॉर्कर करने की कोशिश, और इस गेंद को ऑन साइड में धकेल दिया स्टीव स्मिट ने इस गेंद पर कोई रन नहीं मिलेगा, उस्ट्रेलिया तेज शुरुवात करता हुआ, दो चौके इस ओवर से स्टीव स्मिट ने लगाए हैं, प्रसेद क्रिशना की गेंद में रफ्तार है, तेजी है और उस्ट्रेलियन्स को तेजी पसंद भी है एकब और इस बार यॉर्कर लेंद की गेंद थी, अलके हातों से इस गेंद को खिला उफसाइड में तेजी के साथ दोड़ करके पूरा कर लिया, जब तक कवस से उठा करके गेंद को स्टंपर लगाए जाता, हलांकि भारती खिलाडी अपील कर रहे हैं, रन आउट की और अमबर खुबसूरत नजारे, इस वक्त नजारा रहे हैं, विशाका पटनम में, टी ट्वेंटी का फॉर्माट है, नया फॉर्माट और तीसरे अमपायर का निने, नौट आउट का आता हुआ, बच गए हैं, मात्यू शॉट, जैरमन मदन गोपाल का, नौट आउट का फैसला, और ऐसे में, एक रन ऑस्ट्रेलिया के खाते में, दोस्तो हमारा स्कोर कार्ड थोड़ा सा गड़बढ़ा गया है, उसको हम ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, तो थोड़ा सा आप लोग मैनेज कीजिएगा कुछ देर तक, इसके बाद जो है, हमारा जो सहयोगी है, हमारा जो इं साइड में घुमा दिया, मिड़ान और मिडविकेट के बीच में गेंड बाउंडरी आएंगे बाहर चार रन, माथ्यू शॉट के लिए थोड़ी सी शॉट अफिलें गेंड थी, प्रसिद्ध कृष्णा की, बाक फुट पर अपना सारा वेट ट्रांसफर करते हुए इस गे अस्टेलिया दो ओवर के बाद 20 बगएर किसी विकेट के नुकसान के, आप सभी साथियों का हार्दिका विनंदन, कविता शृदर जी हमारे साथ, दीन दयाल, विश्व करमा जी, मिस मौलिक हमारे साथ, मौम्मद रब्बान, योयो भाई, हमारे साथ जुड़े हुएं सु दूके स्टीवन स्मित, गेंद को एकत्र किया विकेट कीपर, इशान किशन ने और उच्छाल दिया गेंद बास के दिशा में, विकरम यादव हमारे साथ, मौनीर रहमत जी हैं, दिनेश जी हमारे साथ, दिनेश ओली, पूनम जी हमारे साथ हैं, अजे पटेल जी, हरी प्र अगली गेंद के साथ एक बार फिर से अश्दीव सेंग बाए हाथ से ओव अधविकेट ये गेंद स्टीवन स्मित के लिए दीमीर अफ़तार की गेंद ये ओंसाइड में टरन करना चाते थे गेंद बलने के फेस पर लगने के बाद गेंद बाज के दिशामे लोड़की और इस बार कोई रन बनाने का मौका नहीं स्टीवन स्मित के पास पीछे से दोड कर आया तिलक ने इस गेंद को फील किया एक रन का मौका स्टीव स्मित को मैथिव शॉर्ट स्ट्राइक पर आए औस्ट्रेलिया का स्कोर 20 बिना किसी विकेट के नुकसान के नंबर 3 पर बैटिंग की है 569 वन बनाए है टी 20 करियर में सबसे आदर नंबर 3 पर बैटिंग की है लेकिन पहली मरतबा स्टीव स्मित को पहले नंबर पर बल्लेबाजी करने का मौका मिल रहा है यानि ओपनिंग करने का मौका मिल रहा है ये पिछ और स्लो और स्लो होता जाएगा अगला बॉल एक बार फिर से विक्टो में आ रहा था नीचा रहता हुआ ये बॉल इस गेंद को पुल करने के लिए जा रहा थे क्योंकि अर्शदीब ने जो गेंद को डिलिवर किया तो ऐसा लगा कि शॉट पिछ करेंगे हलांकि ओवर की पहली बॉल बाउंसर थी लेकिन इस बार गेंद जो है धीमी रफ्तार की उन्होंने पटकी थी और मैथिव शॉट इस चलावे में आ भी गए थे लेकिन गेंद ने उनके बले का किनारा चू लिया गेंद ऑन साइड में गई कोई रण नहीं मिलेगा डीप स्कायल लेक पर रिंकु सिंग फिल्डिंग करने है अर्शिदीप सिंग अच्छी गेंद बाजी एक दश्मलो चार ओवर में छे रण दिये ओवर का पाचवा बॉल लेकर अपने बॉलिंग के निशान से दौरते अमपायर को क्रॉस किया इस बार ओफ्टम के लाइन इस गेंद को कट किया बहुत उंदा फिल्डिंग बैकवर पॉइंट पर शर्तिया तोर पर चौका बचाया हतिलक वर्मा ने डाइव लगा कर गेंद को रोकते हुए औस्ट्रिलिया का स्कोर 22 बिना किसे विकेट के नु भारती गेंद बाजी इस वक्त ऑस्ट्रिलिया इबले बाजों के सामने स्टीव स्मिथ 15 रन बना कर स्ट्राइक लेते हुए औस्ट्रिलिया का रन रेट साथ दश्मलो साथ 6 का है अर्शिदीब ओवर की आखरी गेंद के साथ ओवर दे विकेट इस बार ओस्टम के बाहर से इस गेंद को पुल करने की कोशिज एक बार फिर से दीमी गेंद गेंद बले के उपर इसी रेपर तक राई घुटना टेक कर स्पिनर की तरह इस गेंद को खेलना चाते थे अर्शिदीब पूरा लुथ लेते हुए बढ़िया ओवर फिनिश करते हुए अर्शिदीब सिंग और तीन ओवर्स की गेंद बाजी के बाद ऑस्टेलिया का स्कोर 22 बिना किसे विकेट के नुकसान के बहुत उम्दा दो ओवर्स की गेंद बाजी की है अर्शिदीब सिंग ने ऑस्टेलियाई बले बाज उनकी रफतार में जो तबदीली बार बार हुई है उसको पढ़ नह जानी तो हुई और ये पिछ ऐसा नहीं है कि दूसरे इनिंग में जाकर ये पिछ बहुत इजी हो जाएगी ये पिछ यूहीं कमजोर तर कमजोर होती चली जाएगी अब देखना है कि ऑस्टेलिया ये बले बाजों को भारत कितने कम पर रोकता है कोई भी स्कोर 130 के पार का भारत के लिए मुश्किल पैदा कर सकता है और ऐसे में ऑस्टेलिया ने शुरुवात तो अच्छी कर ली है बाइस बिना किसी विकेट के नुकसान के अक्षर पटेल गेंबाजी क्रम में शामिल पहला बॉल लेकर लेफ्ट आम राउं दे विकेट और इस गेंड को फ्रंट गेंड बाजी भी करते हैं अक्षर पटेल एक बार फिर से लेफ्ट आम राउं दे विकेट एक स्लिप के साथ आफ्टम के बार इस बार खड़े खड़े इस गेंड को कट कर दिया और गेंड बाउंडरी के बाहर चार रन इस बार गैप अच्छा पियर्स किया कवर और एक् में नान से रन दिये गए हैं अभी तक जिन गेंडों पर चौके पड़े हैं वो गेंडे हिट में ही बाल थी चांस नहीं लिया उस्टेलिया ने अगला बॉल इस बार तेज खीचा हुआ बॉल और इस गेंड पर जाकर कवर्स में पुछ किया और इस गेंड पर कोई रन नह बिलता हुआ सिरे के निचले सिरे पर टकरा कर रहे गए अगली गेंड तेज गेंड कर दी और इस गेंड को खेल दिया लांग ले बांडरे के बार उड़ा कर मारा एक टपे के बाद चार रन पिछला बॉल धीमा किया उस पर फंसाया अगला बॉल तेज कर दिया और मैथिव शॉट इंत अक्षर ओवर की अंतिम गेट और इस बार धीमी रफ़तार और बीट किया फ्लाइट टर्न गेंद बले के किनारे के करीब से विकेट कीपर के दस्ताने में इशान ने गेट को विक्टो में दे मारा लेकिन पिछला पैर जमा हुआ था ओवर समाप चार ओवर्स की गेंद आस्ट्रेलिया का स्कोर 30 बिना किसे विकेट के नुकसान के आस्ट्रेलिया की कुल मिला कर तेज शुरुआत इकबाल बिल्कुल आस्टेलिया ने बहुती तेज शुरुबात की है अच्छी शुरुबात की है और यखिनन फियरलेस क्रिकेट खेल रहे हैं आस्टेलिया ये दोनों ओपनिंग बैट्समन देवकांत यादव जी हमारे साथ हैं और हमारे साथ मंतूर मिंद जी हमारे साथ हैं श्रीधर जी हमारे साथ आप सभी साथियों का बहुत स्वागत आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें दोस्तों चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें सेलेश शुहान भी हमारे साथ जो चुके हैं आपका भी अबिनन दन गेंद बाजी में एक और परिवर्तन हो रहा है और इस वक्तर रवी बिशनोई को गेंद बाजी थमा रहे हैं कप्तान सूरी कुमार यादव माथ्यू शॉट ने 10 गेंदों पर 13 रन बनाए हैं स्टीवन स्मित ने 14 गेंदों पर 15 रन बनाए हैं औस्टेलिया और भारत के ब खाबला वाई जाक में विशा का पटनम में खेला जा रहा है नैवर की शुरुबात पहली गेंद रवी बिशनोई की आफस्टम के बाहर ये सीधी रहती वी लगभग गेंद थी रूम बनाकर कट करना चाते थे स्टीवन स्मित लेकिन गेंद बल्ले के अंदरूनी सिरे पर टकराने के बाद बहुत जादा दूर गई नहीं विकेट कीपर ने लपक करके गेंद को उठाया और रन बनाने का कोई आउसर नहीं दिया बल्ले बाज स्टीवन स्मित को स्टीवन स्मित 15 रन बनाकर खेल रहे हैं सौकी स्ट्राइक रेट के साथ इस ओबर की दूसरी गेंद के साथ रवी बिश्नोई ये गेंद और इस बार सीधे बल्ले से खेल दिया इस गेंद को बोलर के दिशा में सीधे हाथ में गेंद लेकिन का चूट गया रवी बिश्नोई संभावता उमीद नहीं कर रहे थे कि स्टीवन स्मित अचानक से इतने आकरामक हो जाएंगे आडे बल्ले से इस गेंद को खेला और गेंद बल्ले गेंद बाज के बिलकुल हतेलियों पर आकर टकराई लेकिन इतना तेज शौट था कि थाम नहीं पाए ट गेंद को उठा कर उन्होंने उचाल दिया गेंद बाज के दिशा में एक रन लेने का मौका स्टीवन स्मित के पास इस सिंगल के साथ स्टीवन स्मित अब पहुँच गये हैं 16 की रन संख्या पर और अस्टेलिया का स्कोर 31 बिना किसी विकेट के नुकसान के हर बदलती सीरी के बाद कुछ चीजें बदलती हैं और फिर वो उसका असर यहां पर देखने को मिलता है इस ओबर के अगली गेंद और इस बाहर मात्यू शॉट को बोल्ड कर दिया रवी बिश्णोई ने गुगली रवी बिश्णोई की टपका खाने के बाद अंदर की तरफ आई और इस गेंद को अपने स्थान से खड़े खड़े आरे बल्ले से उड़ाना चाते थे मैथ्यू शॉट लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में एक लंबा चोड़ा गाप गेंद घुजगाई बैटर पैड के बीच में क्लीन बोल्ड और इस तरह से उस्ट्रेलिया को पहला जटका एक अपतीस की रन संख्या पर अपने पहले ही ओवर में रवी बिश्णोई सफलता दिलाते हुए टीम इंडिया को आसिम वो अब सही सलामत नहीं है उनमे एक डेंट लगा दिया है भारती गेंद बाजने और वो रवी बिश्णोई है जिनका नाम चर्चा में रहा है टीम में सेलेक्शन को लेकर उनके पास भी ये मौका है अच्छा परफॉर्म करने का ये श्रिंकला बहुत से खिलारियों के लि और ये मौका भुनाना चाहेंगे नए बल्ले बाज जॉश इंग्लिश आ गये हैं बैटिंग करने के लिए और साफना करते वे रवी बिश्णोई का बिश्णोई की ये गेंद ऑफॉर्म के बाहर खड़े-खड़े इस गेंद को पंच कर दिया और गेंद जाती हुई कवर फील्ड को भेथती हुई बाउंडरी के बाहर चार रण के लिए और सम के बाहर फ्लाइटेड डिलिवरी सीधी गेंद थी और इंग्लिश जिनका की अलग तरीका है खेलने का खड़े-खड़े शॉट खेला और गेंद को कवर में खड़े यशस्वी जैसवाल की डाइव ब जान के तरफ कोई रण नहीं मिलेगा ओवर समाप एक काम्याब ओवर बिश्णोई ने पांच रण दिये और एक विकेट इस ओवर से हासिल किया तो ऑस्टेलिया पांच ओवर्स के बाद 35 एक विकेट के नुकसान पर दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को सब्स हैं और यह भाई साप का नाम क्या है जो नजमल हग है हमारे साथ चैनलорот धाथ हैं सुनिल कुमार लाकेश कुमार आप सबी का स्वागत है बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस वक्त कॉमन्यồng में आप जुड़े हुए शांदारétais शांदार मकाबला और बहुत खुबसूरत बहुत साफ सुत्रे शेहर होते हैं और इस साफ सुत्रे शेहर में पहला मुकाबला केला जा रहा है। रन आउट करने की कोशिश की लेकिन दोनी कहीं मुस्कुरा रहे होंगे कि बाबु बहुत टाइम लगेगा अगी। और इंग्लिश की जोड़ी अगली गेंड इस बार खड़े खड़े इस गेंड को पंच किया पॉइंट की तरफ गैक निकालना चाहते थे इंग्लिश लेकिन गेंड फिल्डर के करीब से गुजरती हुई उसके हाथ में समा गई कोई रन नहीं मिलेगा। जोड़ इंग्लिश ऑस्ट्रेलिया के वो बल्लेबाज जिन्होंने बहुत एहम पारिया खेली है पिछले वर्लकप में अभी गुजरे वर्लकप में अगला बॉल इस बार इस गेंड को निकालना चाहते थे बैकवार पॉइंट से लेकिन पीछे शॉर्ट थर्ड मैंड की पर फिल्डर ने गेंड को फिल्ड किया रन बराने का कोई मौका नहीं आपको याद हो दक्षिन अफ्रीका के खिलाफ बेंग्लिश की पार्टनेशिप जो थी वह सात्वें विकेट के साथ तो ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत उम्दा पार्टनेशिप अगर वो आउट होत और फिल्डिंग करते हुए ये भी कहना गलत नहीं होगा कि थोड़ी एवरेज फिल्डिंग हो रही है सरकल के अंदर दाइरे के अंदर अगली गेंड इस गेंड को बाक्टो दा बॉलर पंच किया औस्ट्रेलिया एक बार फिर से कामियाब ओवर में एक चौका लगाने में पाच रणी सोवर से आए, चालिस, छे ओवर की गिंदबाजी के बाद ऐस्ट्रेलिया एक विकेट के नुकसान पर हर ओवर से ऐस्ट्रेलिया एक चौका निकाल रहा है और ये उनकी कामियाबी है उनको पता है इस पिच को उन्होंने रीड किया है यहाँ पर वो खेल चुक जुनिया दव, अभिशेक कुमार, मुहमद नजरुलाह, बिहार से, अजय कुमार, अजय कुमार जी है, वर्ल कप दुबारा हो सकता है क्या, जे आग कावी लोग वीडियो चला रहे हैं यूट्यूब पर, कि मोई जी ने दखल दिया है, मीटिंग की है, चीटिंग हुई है दुबारा होगा वर्ल कप, दैने जी दुबारा वर्ल कप होगा, लेकिन चार साल के बाद होगा, और वर्ल कप होगा, टी ट्वेंटी का होगा अगले साल, बारहाल गेंद बाजी में एक और परिवर्तन और इस वक्त मुकेश कुमार गेंद बाजी करने के लिए आ रहे हैं मुकेश कुमार पहली बार गेंद बाजी करने के लिए याद दान्याद से ओवर दे विकेट पहली गेंद फुल लेंड की बहुत ही खुबसूरती के साथ स्टीवन स्मित ने इस गेंद को एक्स्ट्रा कवर ड्राइव कर दिया और गेंद गई बाउंडरी लाइन के बाहर चार रन के लिए मुकेश कुमार का स्वागत हुआ है चोके के साथ और इस चोके के साथ अब 21 पर पहुंचे स्टीवन स्मित और ऑस्ट्रेलिया चवालीस एक विकेट के नुकसान पर 6 दशमला हो एक ओवर के बाद अब पाउर प्ले में ऑस्टेलिया ने 40 रन बनाए और पाउर प्ले अब समाप तो हो चुका है वन डे फॉर्माट से अब हम T20 में आ चुके हैं तो आप सभी को बता दें कि T20 में 6 ओवर का पाउर प्ले होता है इस ओवर की अगली गेंद के साथ तैयार मुकेश कुमार और इस बार पैड्स पर गेंद थी ऑन साइड में फ्लिक कर दिया गेंद जा रही है ठीक स्क्वेर लग अमपायर के पीछे बाउंडर लाइन की और एक रन लेने का असान सा मौका और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ उस्टेलिया का 45 एक विकेट के नुकसान पर स्टीवन स्मित सिंगल के साथ महँचे 22 पर और अब सामना करेंगे जॉश इंगलेस जॉश इंगलेस ऑस्टेलिया की वर्ल्ड चैंपियन टीम का हिस्सा रहे इस वर्ल्ड कप में आस्टेलिया दल का हिस्सा रहे और ये बात और थी की एलेक्स कैरी के रहते हुए इनको मौका मिला इस ओवर की अगली गेंट के साथ एक बार फिर से मुकेश कुमार तयार हो रहे हैं सामना करने के लिए अब तयार हैं इंगलेस दाइने हाथ के बल्ले बाज के लिए दाइने हाथ के तेज गेंट बाज की ये गेंट और इस बार उस्टम के बाहर टपा खाने के बाद हलका सब मौब्मेंट बाहर की तरफ गेंट निकली थ्रू दे लाइन इस गेन को ड्राइब करना चाते थे जॉश इंगलेज गेन और बल्ले के बीच में कोई संपर्क नहीं और गेन चली गई विकेट कीपर इशान किशन के दस्ताने में अलपेश गोहिल भाई कह रहे हैं कि स्कोर बोर्ड सही कीजिए दरसल स्कोर बोर्ड जो है वो सही करने के लिए हमारा इंजिनियर काम कर रहा है और हमारा इंजिनियर जो है थोड़ा सरकारी हो गया है इसलिए थोड़ा सा देर हो रही है लेकिन आप लोग मैनेज करिये बहुत जल्दी स्कोर बोर्ड जो है वो सही हो जाएगा इस ओवर के अगली गेंद के साथ तैयार हैं के इनबाज मुकेश कुमार सामने हैं जॉश इंगलिस 45 ऐस्ट्रेलिया एक विगेट के नुकसान पर ये गेंद इस बार लेक्स्टम पर गेंद थी ओन साइड में फिलिक किया शॉटमेट विगेट पर गेंद को सफाई के साथ रोकने में कामयाब तो नहीं हुए फिल्डर लेकिन दूसरे परयास में इस गेंद को उनों ने रोका और ऐसे में एक रन के लिए दोनों बल्लेवाज निकलना चाहते थे लेकिन जब देखा कि फिल्डर ने गेंद को अपने नियंतरण में ले लिया है अपने बढ़े हुए कदमों को वापस खीच लिया स्टीबन स्मित और जॉश इंगलिस ने प्रिया नेगी हमारे साथ पप्पु कुमार भी हमारे साथ है रामा नंद पाल जी यो यो भाई भी हमारे साथ है काभी कुमार जी हमारे साथ सीतो बहुतो भी हमारे साथ है वाह क्या बात है अजे माडिया जी हमारे साथ हमारे साथ राधा रसीक जी है इस ओवर क्यागली गेंद और इस बार आफटम के बाहर की गेंट को कट किया लेकिन पॉइंट बाउंडर पर फील्डर मौजूद है क्योंकि पार प्ले अब खत्म हो चुका है और ऐसे में सिंगल ही सिर्फ मिल पाएगा जॉश इंगलिस को और इस सिंगल के साथ स्कोर बढ़ता हुआ उस्टेलिया का 46 रनेक विकेट के नुकसान पर साथमा उवर पारी का चल रहा है टॉस जीता आज भारत के कप्तान सूरी कुमार यादव ने और टॉस जीत करके पहले उन्होंने गेंद बाजी करने का फैसला किया है दरसल थोड़ा सा ये पिच जो है वो थोड़ी सी नमी इसमें है और थोड़ा सा फंस करके गेंद आ रही है शुरबात में और ऐसे में टॉस जीत करके भारत में पहले गेंद बाजी करने का फैसला लिया है इस ओवर के अगली गेंद के साथ अंतिम गेंद के साथ मुकेश कुमार दायने आद से ओवर दविकेट ये गेंद स्टीवन स्मित के लिए ब्लाक होल पर ये गेंद थी बल्ले के जड़ से इस गेंद को संभाला गेंद बाज ने आ गया करके गेंद को उठाया रन बनाने का कोई मौका नहीं और इसके साथ ही ओवर समाप तो हुआ यहाँ पर मुकेश कुमार का साथ ओवर के बाद ऐस्ट्रेलिया 46 एक विकेट के नुकसान पर स्टीवन स्मित खेल रहे हैं 22 रन बना करके और जोश इंगलिस ने अभी तक 9 रन बनाए हैं जबकि अपने पहले ओवर में मुकेश कुमार ने पहली गिन पर चौका खाने के बाद अच्छी वापसी की है और सिर्फ 6 रन दिये अपने पहले ओवर में हमारे साथ सेलेश शोहान भी जुड़ चुके हैं नजमलहक भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं बहुत बहुत स्वागत है आपका भी इस ओवर की नेवर की शुरुबात हो रही है और इस वक्त प्रसिद्ध कृष्णा गेंद वाजी करने के लिए आए हैं आप लोग वीडियो को लाइक करें दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब कर ले नेवर के पहली गेंद और इस बार लेक्स्टम पर ये गेंद थी आफ दे टोस फ्लिक कर दिया और गेंद जारी ये लोग लेक बाउंडरी के बाहर चार रन के लिए प्रसिद्ध कृष्णा की खराब लाइन पर गेंद लेक्स्टम पर गेंद मिली और इस गेंद को बहुती खुबसूरती के साथ निकाल दिया वल्लेबास जॉश इंग्लिस ने डीप बाक्वर्ड स्क्वेर लेक के बाउंडरी के बाहर चार रन के लिए उस्टेलिया का दूसरा ओवर प्रसिद्ध कृष्णा का महंगे साबित हुए हैं एक दशमलाव एक ओवर में 17 रन खर्च किये हैं इन्होंने अपने पहले ओवर में 13 रन दे डाले थे लोंग ओन बाउंडरी लाइन पर डीप बाक्वर्ड स्क्वेर लेक बाउंडरी लाइन पर फाइन लेक बाउंडरी लाइन पर हागली गेंद और इस बाहर लेक्स्टम पर गेंद थी आफ्स्टम की तरफ शफल करते हुए इस गेंद को निकालना चाते थे लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में कोई संपर्ग नहीं गेंद गई विकेट कीपर के दस्ताने में हलांकि शांकिशन भी बहुत सफाई के साथ गेंद को गैधर नहीं कर पाए लेकिन कोई नुकसान नहीं और ऐसे में उस्ट्रेलिया का स्कोर अभी भी रुका हुआ है पचास रन पर एक विकेट के नुकसान पर आउट होने वाले खिलाडी माथ्यू शॉर्ट जो की शिकार बने रवी बिश्णोई का इस ओबर की अगली गेंद के साथ एक बार फिर से तयार प्रसिद्ध कृष्ण सामना करेंगे बले बाज माथ्यू शॉर्ट जो को अब मिड़ाण पर तीजगस के दाइरे के अंदर बुला लिया गया लॉंग आफ भी तीजगस के दाइरे के अंदर है स्क्वेर ओफ दे विकेट मीड़ बाउंडरी पर एक फिल्डर है डीप स्क्वेर लेक बाउंडरी अगली गेंड और इसाम के बाहर की गेंड को चाल कर खेल दिया पॉइंट के उपर से गेंड जा रही है चार्य अच्छे अंपार के इशारे का इनतजार और अमपार का इशारा छख्के का ऑस्ट्रेलिया इस छख्के के साध चप पन पर पहुंचा एक विकेट के नुक्सा पर आफस्टम के बाहर ये गेंद थी प्रसिद्ध कृष्णा की पटकी वी गेंद और इस गेंद को बहुती खुबसूरती के साथ और जादा एलिवेशन देते हुए कट किया और छक्का लगा दिया जॉश इंगलिस ने इंगलिस इस छक्के के साथ पहुँचे 19 पर औस्ट् एक और प्रसिद्ध कृष्णा का महेंगा ओवर एक दश्मलो चार ओवर की गेंद बाजी में कृष्णा 27 रन दे चुके हैं बेहत महेंगे साबित होते हुए कृष्णा कोई मैजिक चल नहीं रहा है शॉट अवलेंड गेंदे कर रहे हैं दीमी रफ्तार की गेंदे कर रहे फुल पिच गेंदे कर रहे हैं लेकिन कोई करिश्मा नहीं हो रहा है कोई फाइदा नहीं मिल रहा है और ऑस्ट्रेलिया ही खिलारी इस गेंदबास का पूरा लुथ उठाते हुए चौके और चुके लगाते हुए अगला बॉल लेकर चले इस बार फुल पिच डिलेवरी पर आ रही थी गेंद बहुत महंगा ओवर एक बार फिर से अठारे रंदे चुके हैं पांच गेदों में प्रसिद्ध कृष्णा फास बॉलर्स के लिए ये पिच ग्रेवियार्ड बनता हुआ कबरगा बनता हुआ शम्शान बनता हुआ नजर आ रहा है प्रसिद्ध कृष एक रन लेने का मौका 19 रन इस ओवर से प्रसिद्ध कृष्णा ने खर्च किये उस्टेलिया आठ ओवर्स की गिंद बाजी के बाद 55 रन बनाने में कामियाब जॉश इंग्लिश की बल्ले बाजी फल फूल रही है और इंग्लिश पहुँचे 28 रन पर 5 चौके और एक छक्क दो ओवर 32 रन छे चौके और एक छक्का यानि बारे गेंदों में साथ गेंदे उनकी बाउंडरी को गई है ये प्रसिद्ध कृष्णा का हाल रहा है और प्रसिद्ध कृष्णा इस पेश पर हला की बहुत असरदार गेंद बाज हो सकते थे लेकिन वो बे असर नजर आ रह जाकर सीधा बाउंडरी के ऊपर टकराई है रोहन पंडित इशारे का इंतिजार कर रहे हैं क्या तीसवे अंपायर से बाद कर रहे है कि चौका है या चक्का है तो बाउंडरी और ये चार रन का इशारा तो अभी आ रहा है लेकिन क्या ये छेरन है बाउंडरी चक की जा रही है और ये क्या गेंद बाउंडरी के ऊपर टग रही है असल लग रहा है कि छेरन लेकिन अभी इसे जूम भी किया जाएगा और ये च गेंद डाइरिक बाउंडरी पर जाकर टकराई है अब इसे जूम किया गया है और ये जूम करके देखा जा रहा है ऐसा लग रहा है कि सीधा बाउंडरी पर ही टकराई है यानि छेरन मिल जाएंगे जॉश इंगलिश जोश से भरी हुई बल्लेबाजी कर रहे हैं जॉश गया छेरन अमपायर का इशारा पहली गेंद पर अटैक जॉश इंगलिश जानते हैं कि बिश्णोई की गेंदे थोड़ा कुछ कर रही है हिल रही है टपा खा कर टर ले रही है अगला बॉल शॉट पिच गेंद खराप गेंद थी और इस गेंद को खेल दिया लोंग लेक राउंब्रे की तरफ एक रन और गेंद को डाइव लगा कर रोका दूसरे के लिए पलट गए और तीसरे के लिए पलट चाहते थे फिसल गए बले बाज स्टीव स्विथ दो रन के साथ अपने आपको एक बार फिर से स्ट्राइक पर पाते हुए जॉश इंगलिश ऑस्ट् किकेट के नुकसान पर भारती अगेंद बाजों की हालत इस वक्त हस्ता नजर आ रही है भारती टीम हलांकि उन खिलाडियों से भरी हुई है जो खिलाडी आराम कर रहे थे जो खिलाडी वर्लकप में नहीं थे जो खिलाडी फ्रेश है जो खिलाडी बरन आउट नहीं है जि पहले फिल्डर ने थ्रो खराब किया उसके बाद नॉन स्ट्राइक एंड पर बिश्नोई के हाथ में गेंद आई नहीं और गेंद उनके हाथ से चिटक गई वो विक्टो में हाथ अपना मार बैठे बल्लेबास क्रीज में पहुचे आस्ट्रेलिया डॉमिनेट कर रहा है और इस विश्वास को क्या कहेंगे हमारे साथ शैलेज चौहान जी आ गए हैं शैलेज भाई बहुत शुक्रिया आपका कहते हैं कि लगता है इकबाल सर और आसिम सर की मधूर आवाज में कॉमेंट्री सदियों बार सुन रहा हूँ ठैंक्स टीम इकबाल स्पोर्ट बहुत शु बाले आते जाते रहते हैं तो आपके लिए इश्ट में हम दोनों नमाजी हो गए हम तेरी हर एक बात पे राजी हो गया आया है क्या बात है जी बहुत शुक्रिया साहब आपके शेरो शैरी हमेशे याद रहती है अगला बॉल इस बारक कलाईयों का इस्तमाल ऑफटम के बा यह ऐसा लगता है कि रोई शर्मा को देखकर थोड़ा इंस्पायर आस्ट्रेलिया इबले बाजी नजर आ रही है कि अटैक किया जाए अलाग कि आस्ट्रेलिया शुरुवाती ओवर्स में अटैक करता है ट्रैविस हेड जैसे खिलाडी को बैठाया गया है 75 एक विकेट के नुकसान पर ओवर्र की आखरी गेन बिश्नोई ओस्ट्रम के बाहर पंच किया कवर में खड़े कप्तान ने गेन को फिल्ड किया रन बनाने का कोई इस गेन पर मौका नहीं ओवर्समा अप्त होता हुआ अस्फेलिया 75 एक विगेट के नुकसान पर 9 ओवर्स किंग इन्बाजी के बाद अलपेश गोईल भी हमारे साथ हैं सूरिक कुमार यादव को कैप्टन बनाया है तो यही होगा पूरी सेलेक्टर कमेटी को बदलना जरूरी है नहीं तो हमारी दशा शिलंकर टीम जैसी तै है ऐसा क्यों है गोईल साथ अरे वर्ल कप का फाइनल नहीं जीता पूरी टॉर्णमेंट में चाही रही टीम इंडिया और यह होता है उस दिन ऑस्टेलिया भारत से बहुत अच्छा ग्रिगट खेल गई लेकिन ऐसा नहीं है कि आप पूरा सेलेक्शन कमेटी बदलने हैं दिवराज राजपूद जी हैं अमरसद मुहमद शम्शुल हैं राहुल परमार जी हैं पीके पॉल जी हैं स्वागत है पॉल भाई दिनेश कुमार लखानी जी हैं अमरित लाल पंडवाला जी हैं सर मेरा नाम तो कभी नहीं लोगे क्या अमरित लाल भाई आपका बहुत स्वागत है अमरित लाल जी आप तो मतलब वो 90's की फिल्मों में ना आपके नाम के लोग आया करते थे कलेक्टर साब के हैं अमरितलाल जी स्वागत है आपका इस गेंदबाज को जब भी मैं देखता हूँ और मैंने बड़ी शुरुबात से ये बात कही है कि मुझे मुझे मुहमद श्मी जैसे गेंदबाज लगते हैं और मुहमद श्मी क्या है गेंदबाज हैं उन्होंने इस विश्व कप में शामिल कर दिया साबित कर दिया क्यूंकि जिस तरीके से उन्होंने गेंदबाजी की है वो अविश्वस नहीं है अगली गेंदबाज और इस बाहर आफस्टम के बाहर सीम पर टपा खिलाते हुए बाहर की तरफ गेंद को निकाला त्रू दे लाइन इस गेंद को पंच करना चाते थे बल्ले बाज जॉश इंगलेस लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में कोई संपर्क नहीं गेंद चली गई विकट कीपर के दस्ताने में मुहमद शामी कहते हैं कि फास बोलर अगर सीम पे गेंद बाजी ना करे तो वो कौन सा फास बोलर है मतलब उनको कितना समझाया गया कि आप थोड़ा सा क्रॉस सीम गेंद बाजी करिए लेकिन नहीं वो कहते हैं मैं सीम पे गेंद बाजी करूँगा चली गई एक बार फिर से इशान किशन के दस्ताने में फास बोलिंग इस वक्त भैभीत करने की कोशिश कर रही है औस्टेलिया के जॉश इंगलिस को मुकेश कुमार के पास रफ्तार है रॉपेस है इनके पास अभी भी बहुत कुछ सीखना इनको बागी है लेकिन जिस तरीके से इतने कम एक्सपीरियंस में उन्होंने गेंदों को संभाला है जिस तरीके से सीम का उप्योग उन्होंने किया है और जितना कंट्रोल सीम के साथ गेंद बाजी में चाहिए वो इतना असान होता नहीं है लेकिन उन्हें बेहतर गेंद बाजी की है इस ओवर के अगली गेंद और इस बार दीमी रफतार की फुल लेंद की डिलिवरी थी इस गेंद को बहुती खुबसूरती के साथ बल्ले का फेस कोलते हुए खेला और गेंद गई बाकवर्ट पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार रन के लिए यका यक से प्लान में तब दीली देखने को मिली मुकेश कुमार के और एक फुल लेंद की धीमी गेंद करा दी आफस्टम के बाहर बल्ले का फेस खुला और सिर्फ गाइड भर कर दिया इस गेंद को जोश इंगलिस ने और गेंद चली गई बाकवर्ट पॉइंट बाउंडरी के बाहर चार रन के लिए चौके के साथ स्कोर बढ़ता हुआ उस्ट्रेलिया का असी एक विकेट के नुकसान पर इंगलिस पहुच गए हैं बातों ही बातों में अब एक तालीस की रन संख्याप रहे हैं शांदार बल्लेबाजी 23 गेंदों पर एक तालीस रन बनाए हैं मुकेश कुमार इस उबर के अगली गेंद और इस बार इस गेंद को इंगलिस ने पुल किया हवा में मिट विकेट के दिशा में लेकिन फिल्डर से पहले गेंद टपा खाई गेंद को अंदर की तरफ धकेल दिये हाँ फिल्डर ने और इस बीच दोड़ करके दोनों बल्लेबाजों ने एक रन बल्कि दो रन लिये और इन दो रनों के साथ स्कोर बढ़ता हुआ उस्टेलिया का 82 एक विकेट के नुकसान पर यशस्वी जैसवाल मिट विकेट बांडरी पर अपनी बाईं तरफ भाग रहे थे और उन्होंने गेंद को जमीन पर टपा खाने के बाद एक टपे के बाद जब गेंद उचली तो उसको थपड़ सा मार दिया अंदर गेंद कर दिया खुद बांडरी से टकरा गए और एक फिल्डर वहाँ पर तिलक वर्मा और बाक अप करते हुए पहुँचे थे उन्होंन दोड़ करके इतमिनान के साथ पूरा किया और इसके साथी ओवर्स हमापत हुआ दस ओवर्स के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्कोर है 83 एक विकेट के नुकसान पर स्टीवन स्मित खेल रहे हैं 24 पर जौस इंगलिस खेल रहे हैं 24 पर और इस ओवर में मुकेश कुमार ने 8 रन ख जौदरी, पंकश शर्मा, असलम सिद्धीकी, राजन, रंजन महुपातरा, जैगुरुदेव हमारे साथ हैं, गजानन चवान जी, संबुनाद जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, रमेश राथोल जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आपका भी बहुत-बहुत स्वागत ह प्रोजबी हमारे साथ सारा खान वालेगु स्लाम स्वागत आपका मिम्राण खान जेगत राम सुर्या नरायंड दतता किनन भाटिया हमारे साथ है सिकंदर कुमार भी हमारे साथ जुड़ हूए है आप सभी का बहुत बहुत आपिनंदन आप लोग वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब नहीं कहा तो सब्सक्राइब कर लें महावीर दास भी हमारे साथ है करें सर संजू सैमसन को टीम में शामिल करना चाहिए था और उन्हें ही काप्टन बनाना चाहिए था सूरी कुमार रियादव को काप्टन बनाया है इस सीरीज के लिए और संजू सैमसन तो खेर जो ओरिजिनल स्क्वार्ड है उसमें ही नहीं है बुधराम हिंगलाज जी हमारे साथ जुड़े हुए है सरजी इंडिया वर्ल कप हार गई बहुत दुख हुआ पता नहीं आज क्या होगा कोई अनुभवी खिलारी अंदर नहीं है हाँ ये बात तो है बट टी ट्वेंटी में देखिया अमूवन जो यंग्स्टर्स होते हैं वो जादा बहतर होते हैं और यंग्स्टर्स के साथ टीम इंडिया उतरी है और उम्मीद करते हैं कि टीम इंडिया का प्रदर्शन बहतर रहेगा इस पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में नरेश यादव भी हमारे साथ बहुत-बहुत स्वागत है आपका स्कोर कार्ड पे काम चल रहा है नरेश भाई स्कोर कार्ड थोड़ा सा हमारा बिदक गया है जैसे सांड बिदक जाता है न वैसे हमारा स्कोर कार्ड थोड़ा सा बिदक गया है उसको सही करने की प्रक्रिया जारी है मुकाबले में हमारे साथ ha Kau Main Charilles सुनने वालों में Chaudhri, हितेश भी है सग्रे आलम, अंसारी बिहार से है अली मुहम्मद है अभीनो सिंग जी है रवी सिंग कहते हैं के हमारे साथ गजानन भावासकर जी है हमारे साथ अभिशेग दूबे जी है आमिर मुबारک जी है, नरेश शर्मा जी है, तुलसा भंडारी जी है, नेपाल, सर हम नेपाली समर्थक के नाम नहीं लेड़े का, जहें आपका बहुत स्वागत अच्छे शाएक बिल्कुल भी नहीं है, नेपाल क्रिकेट तो हमें बहुत पब पसंद है, नेपाल का जो क्रिकेट कप हवیش भी व्यूजور है और इरफान से देखी है हमारा साथ वरल्लकप में कॉमेंटरी क्यों नहीं किया सर अरे इरफान बैय कितनी बार हर मैच के साथ हमें ये कॉमेंट मिलता रहा क्यों नहीं किया तो कहानी अब भत्म हो चुकी है इस पिछ के मिजास को देखते हुए ऐस्ट्रेलिया ने बहुत रंड करनी है और अक्षर पटेल को एक बार फिर से गेंद बाजी करने का मौका मिल रहा है ग्यारमा ओवर अपने कोटे का तीसरा ओवर लेकर आ रहे हैं अक्षर सामने जॉश इंग्लिश 25 गेंदों में 44 सुट बनाकर बैटिंग करते हुए स्ट्राइक लेने के लिए तैयार इंग्लिश अक्षर राउंड विकेट लेफ्ट आम पैट्स में आती भी गेंद को फ्लिक कर दिया उन साइड में मिट विकेट के फिल्डर को दौर लगानी पड़ी रिंग को सिंग गेंद को फिल करते हुए एक रन लेने का मौका और इस सिंगल की मदद से स्कोर बरता हुआ ऐस्ट्रेलिया का चौरासी एक विकेट के नुकसान पर हमारे साथ राकेश गौड जी है अवदेश किशोर अवद किशोर सिंग जी है अमरीक पंसोत्तरा जी भी है पजाब से स्वागे दे तोड़ा भी अगली गेंद इस बार इस गेंद को लिफ्ट कर दिया सीधा साइड स्क्रीन के नीचे बांडरी के बाहर चार रनों के लिए स्टीवी स्मित बहुत उम्दा बल्ले बाजी करते हुए नजरा आए हैं एक अलग रूप में नजरा आए हैं स्टीवी स्मित आज अगली गेंद इस गेंद को बैक फुर पर जाकर पुल कर दिया गेंद जा रही है डीप लॉंग ऑन पर एक बार फेर से बिश्णोई और बिश्णोई ने गेंद को फील किया दो रन लेने का मौका शांदार फिल्लिंग एक बाउंडरी बचाई रवी बिश्णोई ने डाइव लगा कर ऑस्टेलिया नब्बे एक विकेट के नुकसान पर रवी बिश्णोई लॉंग उन से द इक विकेट के नुकसान पर नब्बे एक विकेट के नुकसान पर प्रोजेक्टेट स्कोर 179 तक पहुंचता हुआ उस्ट्रेलिया का जो कि बहुत काफी रन हो जाएंगे अगला बॉल बारतीमी रफ्तार का ये बॉल था इस गेंद को कट के लिए गये लेट हुए बल्ले पर टकराकर गेंद थेड मेंड की तरफ गई एक रन लेने का मौका अक्षर पर टेल अपने कोटे का तीसरा ओवर करते हुए इस ओवर से और अक्षर जो है आठ फरन दे चुके हैं आखरी गेंगलिश कदमों का इस्तमाल करते हुए मिट विकेट की तरफ खेल कर एक रन प्रोशिश करेगा भारत को विक्टों की जरूरत है और कई विक्टों की एक साथ जरूरत है एक विकेट जो मिला उसके बाद फिर से भारती गेंद बाज संघर्ष करते हुए जद उजहत करते हुए नजर आये हैं और ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबास लगातार रन बनाते हैं हमारे साथ SS SS हैं हमारे साथ जैप्रकाश जी हैं हमारे साथ रविंद्र तोमर हैं सद्रे आलम हैं अर्विंद सूध हैं चौहान जी हैं निजामुदिन काजे जी हैं काजे जी आपका स्वागत है और इस वक्त बिश्णोई रवी बिश्णोई के इंद बाजी करते इंगलिश ने बैक फूट पर जाकर गेंद को पॉइंट की बगल से निकाल दिया स्विपर ने दोड़ कर गेंद को रोका एक रन लेने का मौका आस्ट्रेलिया इन बचे हुए नौ ओवर्स में क्या रन कर पाएगा चोवन गेंदों में अब एक गेंद जा चुकी है तिरपन गेंदे बची है तिरपन गेंदों में ऐस्ट्रेलिया कितने रन करेगा सो रन करेगा ऐस्ट्रेलिया एक बड़े स्कोर की तरफ अग्रसर है भारत को विकेट्स की जरूरत है भारत को जरूरत है कि आस्ट्रेलिया के ऊपर थोड़ी लगाम लगाई जाए जो की हो नहीं पा रहा है और भारत के पास गेंदबाजी में वो तजर्बा भी नजम नहीं आ रहा है पिश्णोई अगला बॉल के लेकर चलते हुए ओफ और मेड़ सब की लाइन इस गेंद को मिडविकेट की तरफ खेल कर एक रण पूरा किया स्टीव स्मित ने स्मित 32 रण बनाकर 39 गेंदों में एक बहतरीन एंकर की भूमी का निभाते हुए ओपिन करने आये थे और दूसरी तरफ से जॉश इंगलिश ने 28 गेंदों में 47 रण कर दियें तेज रण बनाए हैं जॉश इंगलिश ने बिश्णोई इंगलिश के लिए गेंद बाजी करने के लिए तैयार डीप मिट विकेड बांडरी पाड़िस गेंड को उड़ा कर मारा और लॉग ऑन के ऊपर से गेंद बांडरी के बाहर छे रण हवा में खेला हुआ शॉट और इसे ही के साथ 50 पचासा मुकमल करते हुए जॉश इंगलिश के बल्ले से 50 ऑस्टेलिया का स्कोर 100 इंगलिश के बल्ले से एक और छक्का ऑस्टेलिया 101 विकेट के नुक्साद पर बेहत दिलकश बल्ले बाजी जारहाना बल्ले बाजी आक्रम बल्ले बाजों के द्वारा 80 मीटर का चक्का लॉगाउन के उपर से निकाला विश्णोई ने फ्लाइट दी ती डरते नहीं है फ्लाइट से विश्णोई अगली गेंट के साथ इस बार कावर्स के उपर से एक टप्पे के बाद गेंट बार चार रट बिलकुल टॉप गेर लगा लिया है जॉश इंगलिश ने क्रूज कंट्रोल जॉश इंगलिश छक्के के बाद चौका भारत के सबसे बहतरीन गेंट बाज आज की जो रहे बिश्णोई उनको अब आरे हाथो लेते हुए उनके खिलाफ अटैक करते हुए लगतार हमलावर जॉश इंगलिश पर गये तेज गेंट और इस गेंट को जो के फिलिपर थी लेगर रुमिडिल्सम की लाइन में कट करना चाते थे पॉइंट पर अच्छी फ्रिल्डिंग कोई रन नहीं मिलेगा पहली दो गेंदों पर दो पिछली दो गेंदों पर एक छका एक चौका उसके बाद एक खाल चैरन फ्लाइट डिलेवरी लेक्स टमकी लाइन और इस गेंट को बल्ले के बीच में टकराने दिया ताकत लगाई और ये गेंट चली गई नवासी मीटर दूर बाउंडरी की हदों के पार उरती हुई परवास करती हुई चैरन के लिए बेहत महिंगा ओवर औस्ट्रेलिय बारह ओवर्स के बाद 110 एक विगेट के नुकसाद पर जॉष इंगलिश की बहुत ही घातक बल्ले बाजी जॉष इंगलिश के चार चके भारत को रास नहीं आ रहे हैं साथ चौके भी लगाए 32 गेंटों में 30 रट बनाकर इंगलिश बैटिंग करते हुए बिश्णोई ने तीन ओवर में 33 रट पिछले ओवर में 18 दे दिये अक्षर आ गया हैं गेंट बाजी करने के लिए पहला बॉल स्टीव स्मित ने इस गेंट को घुमा कर मारा मिट्विकेट बाउंडरी की तरफ और शदीब के हाथों से दूर गेंट टपा खाकर बाउंडरी के बाहर चार र हुई लगातार बाउंडरी भारत के माथे पर शिकन अगला बॉल इस बार इस गेंट को ड्राइब करने की कोशिश किनारा लेकर शॉट फाइन लेक पर गेंट को फील किया गया एक रन दोड कर पूरा किया इंगलिश चाहते हैं कि वो लगातार स्ट्राइक लेते रहें पि लेकिन कवर्स के उपर से कोई फिल्डर नहीं पहला रन तेजी से दूसरे के लिए पलट गए और दूसरा रन भी मुकमल महंगे के बाद महंगे ओवर्स गुजर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया ने इस ओवर्स से भी अच्छे खासे रन जमा कर लिए हैं अक्षर पटेल महंगे सा अबित होते हुए बिश्णोई इससे पहले तीन ओर में तैंटीस रन दे चुके हैं पिछला ओवर्स अठारा रन का आया था और इस ओवर्स से भी अच्छे खासे रन आ चुके हैं अगला बाल इस बार खड़े-खड़े इस गेंट को मिड़ विकेट की तरफ मोड़कर एक नमबर 13 चलता हुआ अर्शिदीप ने दो ओवर्स में साथ रन दिये सबसे खामोश तरीन गेंदबाज रहे जो आस्टेलिया के सामने बाकी गेंदबाजों की गेंदबाजी लगातार शोर पैदा करती रही चौके छके बरसते रहे अगला बाल आस्टम के बार और स्टीव स्मित इस कोशिश में बला उठाए रहे गए कि ये वाइड बॉल जाएगी लेकिन जो वाइड लाइन है उसके अंदर ये गेंद थी और भोचक के रहते हुए डॉच किया अक्षर पटेल ने ओवर की अगली गेंद के साथ अक्षर ओवर फिनिच करेंगे इस गेंद के है तो गेंद हवा में उड़ती हुई ऐसी जगें पर जाती है जहां पर कोई फिल्डर नहीं होता किस्मत भी बहादरों का साथ देती हुई इस वक्त नजर आती हुई आस्ट्रेलिया बेहद खतनाक मुद्रा में 13 ओवर्स के बाद 121 विकेट के नुकसान पर हमने मुकाबल से पहले हैं आपको यह देखाया था कि आस्ट्रेलिया के पास अभी बचे हुए साथ ओवर्स 42 गेंदे कुछ नहीं तो 42 बन सकते हैं भारत वो करिश्मा कर जाए कि आस्ट्रेलिया की 9 विक्टे निकाल ले हो सकता है क्रिकेट है लेकिन होता नजर नहीं आ रहा है पॉसिब लेक्स केरी की जगे पर जैसा एकबाल ने जिगर किया कि सीनियर खिलाडी को बैठा कर जॉश इंगलिश को मौका दिया और इन्होंने दो-तीन बहुत एहम पारिया के लिए इस वर्ल्ड कप के पसे मनजर में और इसकी वज़े से इन्होंने कॉंसिदेंस जीता है टीम मेने इस ने और इस बल्लेबाज ने जिस तरीके से वर्ल्ड कप में कॉंफिडेंस हासिल किया वर्ल्ड कप विनिंग टीम का हिस्सा है अबिसली तो इनका कॉंफिडेंस का लेवल बहुत उपर होगा प्रसिद्ध कृष्णा आये हैं गेन बाजी करने के लिए डाइने आथ से ओ प्रसिद्ध कृष्णा ने और पहली ही गेन पर छक्का खा बैठें इस चक्के के साथ अब जॉश इंगलिस पहुच गए हैं बातर की रन संख्या पर और उनके साथ में बल्ले बाजी कर रहे हैं स्टीवन स्मिथ 49 के निजी स्कोर पर इस ओवर के अगली गेन के साथ एक ब बल्ले बाज जॉश इंगलेज कप्तान सोरिक होमारी आदव ने जाकर के कुछ बात चीत की है अपने गेन बाज प्रसिदी कृष्णा से और उनको संभवता कुछ समझाया है और फील्ड में भी थोड़ा सा परिवर्तन देखने को मिल रहा है आगली गेन और इस बार लो फ बता हुआ अब 122 एक विकेट के नुकसान पर इन दो रनों के साथ जॉश इंगलेज पहुच गए है अब 74 की रन संख्या पर 74 रन बनाए है जॉश इंगलिस ने महज 36 गेंदों का सामना किया है क्या बेहतरीन बाटिंग की है जॉश इंगलिस ने और अपनी टीम के लिए एक बड़ी पारी खेलते हुए इस बार रिवर्स वेप मारने की कोशिश गेंद और बलने के बीच में कोई संपर्क नहीं गें इसकी स्टांस बदला और ऐसे में अमपायर ने इस गेंद को वाइड करार नहीं दिया डॉट डिलिवरी जो की एक बहुती दुरलब सी चीज हो गई है प्रसिद कृष्णा की गेंद बाजी में एक डॉट डिलिवरी देखने को मिली है इस ओबर की अगली गेंद के साथ त गए हैं अब 75 की रन संग क्या पर ऑस्ट्रेलिया के रनों की रफतार 9.44 है यानि कि इसी रफतार से अगर ऑस्ट्रेलिया रन बनाता रहा तो ऑस्ट्रेलिया इतमिनान से 200 रन बना सकता है इस पारी में इस मुखादले में 2.4 ओवर में अकेले प्रसिद कृष्णा नहीं 41 दे दिये हैं बहुत महगी गेंदबाजी प्रसिद कृष्णा की और ऐसे में एक बार फिर सुरी कुमार यादव पहुंचे हैं अपने गेंदबाज प्रसिद कृष्णा के पास और उन्होंने बादचीत की है जाकर के अपने गेंदबाज को कुछ समझाया है कुछ दिशा निर्देश दिया है और देखना होगा इसका क्या प्रभाव होता है तीन खिलाडी बाउंडरी लाइन पर ओन साइड में दो खिलाडी बाउंडरी लाइन पर ओफ साइड में हैं लॉंग ओन लॉंग ओफ बाउंडरी पर है इस ओबर की आगली गेंद और इस बार पटकी वी अब पहुँच गए हैं चालीस की रंसंख्यापर और आस्ट्रेलिया का स्कोर 130 एक विकेट के नुकसान पर 14 फ़ावर पारिका चल रहा है भारत और आस्ट्रेलिया के बीच में पांच टी-20 मुकाबलों की ये सीरीज जिसका पहला मुकाबला विशा का पटनम में खेला जा र इंगलिस गेन चली गए विकेट कीपर इशान किशन के दस्ताने में और इस तरह से ओवर समापत हुआ प्रसिद कृष्णा का जिसमें उन्होंने 10 रन खर्च किये 14 ओवरों के बाद ऑस्ट्रेलिया 138 विकेट के नुकसान पर स्टीवर स्मित खेल रहे हैं 40 पर जोश इंग दरसल देखिए उस्ट्रेलिया रन बना रहा है तो इसमें कोई बहुत जादा परिशान होने की बात नहीं है भारत भी रन बनाएगा इस पिछ पर पुशकर बिष्ट भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं कहने जब अक्षर सीनियर खिलाडी था सूर्य कुमार यादब को कप प्तानी करता हुआ नजर आता है नैवर की शुरबात पहली गेन और इस पहली गेन को आड़े बल्ले से खेला लॉंग ओफ की दिशा में दोड़कर के एक रन लिया स्टीवन स्मित ने और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ उस्ट्रेलिया का 131 एक विकेट के नुकस पर स्मित पहुचे सिंगल के साथ एक तालीस की रन संख्या पर अभी बिश्णोई अपना अंतिम ओवर डालने के लिए आए हैं तीन दशमला हुए एक ओवर में 34 रन इधर सो रनों की पार्टनरशिप स्टीवन स्मित और जॉश इंगलिस के बीच में हो चुकी है 57 गेंद यहां पर बाउंडरी आस्ट्रेलिया को मिलती हुई और यह गेंद जाकर के बिल्कुल बाउंडरी रोप पर गिरी है और ऐसे में छेरन का इशारा जरूर आएगा आसिमुत जो हैं बिल्कुल यह बाउंडरी ज लगातार आस्ट्रेलिया की तरफ से आती हुई एक और छक्का आस्ट्रेलिया के बल्ले बाजों के द्वारा और ऐसे में आस्ट्रेलिया इस छक्के की मदब से अपने स्कोर को पहुचा रहा है 137 पर इंगलिश जॉश इंगलिश नाम म नजर आ रहे हैं बारूस से भरे हुए अगला बॉल इस बार इस गेंद को लिफ्ट कर दिया मिट विकेट शेत्र में फिल्डर की कोशिश धीमी कोशिश रिंग को सिंग की लेकिन गेंद को उन्होंने रोका बाउंडरी न जाने दी एक रन लेने का मौका 138 एक विकेट के नुकसान पर आस्ट्रेलिया कहां तक पहुँचेगी आस्ट्रेलिया कितने रन करेगी आस्ट्रेलिया क्या अनुमान है क्या अकलन है अगर आपको लगता है कि आस्ट्रेलिया बड़ा स्कोर करेगी छोटा करेगी कितना करेगी कॉमेंट करके हमें ज़रू पर भारत के लिए वो कौन गेंद बाज है जो दूसरी विकेट लेगा अगला बॉल इस गेंद को खेल दिया लॉंग ओफ की तरफ एक रन के लिए स्टीव स्मित ने फूल पेज डिलिवरी तेज गेंद थी एक सो दो किलोमेटर की रफ़तार से देलक वर्मा भी सोच रहे होंगे कि आज बैटिंग करना पड़ेगी बड़ी बैटिंग करनी पड़ेगी और ऑस्ट्रेलिया की जो गेंद बाजी है उसका भी हम जिकर करेंगे स्पिन के खिलाफ 170 का इस ट्राइक रेट 2020 क्रिकेट में रहा है अगली गेंद के साथ बिश्णोई इस बार कवर्स के उपर से गेंद बाउंडरी के बाहर छेरन क्या उंदा शॉट लगाया है एक वक्त ये दुरलब शॉट था लेकिन अब एकदम से हर मुकाबले में ये शॉट एक मरतबा तो जरूर आता है पीछे हटे जगे बनाई और इस गेंद को बीच बल्ले के टकराने दिया स्वीट स्पोर्ट अफ दबैट और गेंद चली गी कवर्स के उपर से उड़ती भी बाउंडरी के बाहर छेरनों के लिए रवी बिश्णोई पहला ओवर बहुत उम्दा था पाच रन दिये थे बोल किया था मैथिव को अगला बॉल इस बार मिड्विकट के उपर से लंबा हिट छेरन ओफटम के बाहर फ्लाइटेट डिलेवरिड धीमी गेंद जॉश इंगलिश ने उसमें बारूत सभर दिया त चके साथ चोके 43 गेंदे खेली हैं 208 का स्ट्राइक रेट इंक्रेडिबल बैट्समेंशिप फ्रॉम जॉश इंगलिश दिलकश बल्लेबाजी करते हुए जॉश इंगलिश भारती गेंद बाजों के पास कोई इस मरस की दवा नहीं है कोई इलाज नहीं है अभी तक विशा चाखा पटनम की ये पिच ऑस्ट्रेलिया को पिछली मरतबा भी बहुत सूट कर रही थी बैटिंग करते हुए इस मरतबा भी सूट कर रही है हमें याद है पिछली मरतबा भारत वंडे क्रिकेट खेलता हुआ बहुत कम रनों पर आल आउट हो गया था और और मिचल मार्श की बैटिंग में ऑस्ट्रेलिया की एक विकेट भी नहीं गिरी थी ऑस्ट्रेलिया दस विक्टो से जीता था 151 एक विकेट के नुकसान पर 16 ओवर्स की गिनबाजी मुकमल हो चुकी है और भारती ये गिनबाज लगातार महंगे साबित होते हुए और शदीब का वक्त हो च अचाना बहुत मुश्किल होगा मुकेश कुमार गेंद बाजी करने के लिए आ रहे हैं अपना 300 ओवर्स लेकर पहला बॉल धीमी रफतार से इस गेंद को लिफ कर दिया फाइल लेक के उपर से गेंद बाज के बाहर चार रन चला की भरा शॉट गेंद बाज की जो मंशा थ और से चार रनों के लिए विशाका पत्नम बाउंडरीज लगातार आती हुई आस्ट्रेलियन्स को ये मैदान पसंद आ चुका है अच्छा रेकॉर्ड है 151 विगेट के नुकसान पर सुलेमा ओवर चलता हुआ भारत के सामने एक बड़ी चुनोती खड़ी हो रही है चार दस रन पर ओवर से जादे का है एक ऐसे पिच जो धीमी है जहां पर गेंद फस भी रही है जहां पर गेंद नीची भी रह रही है जहां पर मुश्किल है बैटिंग करना वहां ऐस्ट्रेलिया ने बहुत इतमिनान से भारतिये गेंदबाजों को लगातार ये खेला है और ये भी दिल्चस्प है कि भारतिये गेंदबाजों को सिंगल और डबल से लिए बहुत कम खेला है उस्ट्रेलिया बहुत सारी बाउंडरीज लगाई है मुकेश कुमार इस बार ब्लॉक होल में गेंद थी लिफ्ट कर दिया गेंद जाती हुई लॉंग ऑफ दंदी है मुकेश ने इस ओवर से एक चौका और एक डबल दिया है तीन गेंदे की हैं मुकेश कुमार प्रसिद्ध कृष्णा के लिए ये पिछ बहुत मुश्किल पिछ नजर आई है फिट देक बॉलर है और हिट देक स्किल्प को लेकर उनकी गेंद बाजी के लिए गेंद बले पर तगरा कर ट्रेसर बुलेट की तरह गोली की रफतार से निकली और जैसे ही निकली की लगा की गेंद बाउंडरी के बाहर जाएगी पचास पूरे किये स्टीव स्मित ने 40 गेंदों में ब्रिलेंट इनिंग फ्रम स्टीव स्मित बावन रन 40 गेंदे 130 का स्ट टी-20 करियर की पांच मीं हाफ सेंचरी हासिल की है आठ चौके लगाएं स्टीव स्मित ने बहुत उंदा चौके लगाएं स्टीव स्मित ने कोई स्लॉग नहीं किया है बहुत बहतरीन कवर ड्राइव लगाएं है सीदे बल्ले से गेंद बास के सर के उपर से पॉइंड की बगल से स्क्वेर कट्स लगाएं हैं और उस्ट्रिलिया को एक शांदार आगाज दिया है इस बल्लेबाज में ओवर का अगला बॉल पाच्वा बॉल चले इस बार इस गेंद को स्कूप कर दिया लेकिन शॉट फाइनलेक पर फिल्डर मौजूद एक रन के लिए दोड़े र उकसान पर क्या 162 एक विगेट पर होगा या 161 पर दो हो जाएगा या 162 पर दो होगा लुकेश कुमार ने स्टीव स्मित को आउट कर दिया है स्टीव स्मित आउट हो चुगे हैं भारत को दूसरी सबलता मिली है रन आउट के रूप में और स्टीव स्मित अपना हाफ 27.5 ओवर्स के बाद बेहत अंदा पारी खेलकर आउस्ट्रेलिया के लिए सीनियर क्रिकेटर स्टीव स्मित वापस पर वेलिये जाते हुए लेकिन आउस्ट्रेलिया एक शानदार आवस्था में पहुँच चुका है एक बहुती अंदा पोजिशन में पहुँच चुका है अब जो भी बैट्समेन आएगा, उनके पास टिम डेविड भी हैं, मारकस टॉइनिस जैसे बल्ले बाज हैं, और ये उनके लिए स्टेपिंग स्टोन है, कि यहां से आकर वो पत्थर उचाल सकें, और भारती गेंद बाजों के खिलाफ लगातार अटैक कर सकें, हमारे साथ र इशा का पत्नम में चल रहा है सिल्टु कुमार जी, सारा खान हमारे साथ हैं, अरविन्द कुमार जी हैं, 208 वन बनेगा, अरविन्द का कहना है, देखते हैं ऑस्ट्रिलिया कितना करता है, नए बल्लेबाज मारकस टॉइनिस, एक और खतननाक बल्लेबाज, 147 का करियर इशान किशन अपने साथी कप्तान से बाद चीत करते हुए, देखना है कि रिविव लिया जाएगा या नहीं, इशान कहरें मैंने सुना, और रिविव ले लिया गया है, कप्तान सूर्य कुमार यादव के द्वारा, हलांकि इशान किशन का रेकॉर्ड जो है रिविव का वो अच्छा है नहीं, उन्होंने जितनी बार ये कहा है कि उन्होंने सुना, तो उन्होंने कुछ गलत ही सुना रहा है, अब देखना है कि इस बार क्या उन्होंने सही सुना है, तीसरे अंपायर की तरफ इशारा रेफर किया गया, कौट बहाइंड के लिए, और जॉश इं जब बड़ा अजीब सा है ये स्क्वैर लिग वाला एंगल बाएं हाथ के बैट्समेंट के लिए ठीक रहता है ये नॉट आउट का फैसला आ गया है ओरिजिनल डिसीजन भी नॉट आउट का था ये भी डिसीजन नॉट आउट का ऐस्ट्रेलिया एक सो एक्सरेट पर दो मुकेश ओवर की आखरी गेंट के साथ जॉश इंगलिश के लिए चलेंगा बलकि 16 मां ओवर मुकम्मल किया है मुकेश कुमार ने उस्ट्रेलिया एक सो एक्सरेट पर दो ठीक ठाक ओवर रहा दस रन इस ओवर से सिर्फ आ है मुकेश ने तीन ओवर में 24 रन दिये है भारत को अब चार ओवर्स की गेंट बाजी करना पड़ेगी और इन चार ओवर्स में 24 गेदों में मारकस टॉइनिस जॉश इंगलिश जैसे बैट्समन तो हैं है टिम डेविट भी आने बाकी है ऐसे में आस्ट्रेलिया अपने टॉप गेर से नीचे तो नहीं आएगा बिल्कुल क्लियर हाईवे है और अटैक करेंगे सामने आरशिदीब सिंग खड़े हैं लेफ्ट आम मीडियम फास बॉलर अच्छी गेंदाजी पहले दो ओवर्स में साथ रन दिये भारत के लिए सबसे किफायती के अंदाज रहे हैं अभी तक अपने आखरी दो ओवर्स में क्या वो किफायती रह पाएंगे यह तो वक्त बताएगा तीसरा बॉल लेकर अपने बॉलिंग के निशान से चले यह गेंद शाडवलन डिलिवरी और इस गेंद को खेल दिया कवर्स में मारकस ने एक रन के लिए अपने छोर को बदला स्ट्राइक दे दी जॉश इंग्लिश को इंग्लिश चौरान विरन बना कर चोवाल इस गेंदों में बैटिंग कर रहे हैं इंग्लिश का अभी तक का करियर का ये टी ट्वेंटी करियर का सबसे बड़ा स्कोर है और स्टीव स्मित के साथ मुश्किल दरसल हुई क्या थी कि वो फिसल गये थे रन लेते हुगे और ऐसे में प्रसिदी क्रिशना ने गेंद को थ्रो किया तो वो रल लेने के लिए जब दोड़े तो दूर रह गए देर हो चुकी थी और स्टीव स्मित रन आउट हो चुके थे बहराल अब स्ट्वाइक पर एक बार फिर तयार अर्शदीप सिंग सामने इंग्लिश इंग्लिश के बहुत बड़ी विकेट है भारत को चाहिए ये विकेट अगर रनों की रफ्तार पर अंकुष लगाना है विराम लगाना है ब्रेक लगाना है लगाम लगानी है प्रोजेक्टेट स्कोर दो सो का दो सो से आगे भी ऑस्टेलिया बर सकता ओवर की दूसरी के है अर्शदीप सिंग लेफ्ट आम ओवर दो विकेट इस बार इस गेंग को रिवर स्कूप कर दिया और गेंग जा रहे है ये थर्ड मेंट बांडरी के बाहर चार रन एक टपे के बाद कैमरा स्कूप के बाद सीधा सूरिया के उपर गुम गया क्यूंकि ये शॉर्ट सूरिया खेलते हैं हाजकर मॉडरन डे क्रिकेट में टी-ट्वेंटी क्रिकेट में ये बल्ले बाजों का एक पसंदीदा शॉर्ट है क्योंकि यहाँ पर फिल्डिंग लगाना बेहत मुश्किल है और अर्शिदीब की एक सो बतिस किलोमेटर की रफतार उसे हेल्प आउट करते हुए जॉश इंगलिश आस्टम के बाहर फुल पिछ डिलिवरी थी दाएं से बाएं हाथ के बल्ले बाज बन गए और स्लिप शॉट थर्डमेंट के उपर से गेंट को निकाला बार्बरी के बाहर चार रणा बाज बाज अस्ट्रेलिया तेजी से आगे बढ़ता हुआ अस्ट्रेलिया की रणों की रफतार बढ़ती हुए 166 दो विकेट के नुकसान पर जॉश इंग्लिश अपने शतक के बहत करीब अपने सैकड़े के बहत करीब अन्ठानवे पन्नाबाद अगला बॉल लेकर अशदीब चले इंग्लिश ने इस गेंट को खेलने की कोशिश की धीमी राफतार बल्ले के करीब से गेंट गुजर गई विकेट कीपर के दस्ताने में कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंट पर अन्ठानवे रन च्छी आलिस गेंटों में आठ चक के आठ चोक के यानि अन्ठानवे में असी रन बाउंडरी से बनाए हैं बल्ले बास जॉश इंग्लिश ने चॉश इंग्लिश का स्ट्राइक रेट दो सो तेरे का 166 पर दो आस्ट्रेलिया भारती गिदबाजों के पास कोई उपचार नहीं है आस्ट्रेम के बाहर कुछ जादा ही बाहर ये वाइड बॉल होगी एक अतरिक्त करन अर्शिदीब के खाते में भारत के खाते में आस्ट्रेलिया को मदद करता हुआ 1702 विक्टो के नुकसान पर आस्ट्रेलिया तेज राफ़तार आस्ट्रेलिया रन बनाता हुआ हमारे साथ राम बालक सरोज जी है राम बालक सरोज जी कृपया ये इमोजीज लगातार ना भेजें आपका बहुत शुक्रिया अगर कॉमेंट करेंगे तो बेतर होगा इंग्लिश स्ट्राइक पर सामने अर्शिदीब अपने बॉलिंग के निशान से अर्शिदीब सिंग बाएं हाथ के नौम्र गेद बाज अस्ट्रिया के बल्ले बाज के लिए एक बार फिर से आफ्टम के बार वाइड यॉरकर और गेन बल्ले का किनारा लेकर थर्मेंट बांडि के बार चार रन और इंग्लिश को पहली मरतबा टी 20 क्रिकेट में सेंचरी लगाने का मौकरा मिलता हुआ अवसर प्राप्त होता हुआ जौश इंग्लिश को बहुत बधाई शटक पर एक उमदा पारी एक दिलकश पारी एक सुंदर पारी जौश इंग्लिश ने एक आक्रमक पारी खेली है पहला टी 20 इंटरनेशनल सैकड़ा किया है जौश इंग्लिश ने तीन फिगर्स का स्कोर हासिल किया इंग्लिश ने अपने एतमाद को एक बार फिर से उचाईयों पर ले जाते हुए टीम के तमाम खिलाडी ड्रगाउट में बैठे तालियां बजाते हुए इंग्लिश ने कमाल किया है और क्या अस्टेलिया अब इस बाकमाल पारी की बदौलत कुछ और आकरशक शॉट्स खिलेगा टॉप एज थर्ड मेंट बाउंडरी गेंद उरती हुए एक टपे के बाद चार रन अर्शदीब को जोश आया गुसा आया लेकिन जौश इंग्लिश कामयाब इस पटकी हुई गेंद को पुल करने के लिए गए टॉप एज लेकर गेंद थर्ड मेंट बाउंडरी के बाहर ओवर का तीसरा चौका अर्शदीब सिंग चौदर अंदे चुके है जौश इंग्ल अर्शदीब को लगातार रन परते हुए स्कोर अफटार पकड़ चुका है 145 दो विक्टो के नुकसान पर अर्शदीब सिंग अठारे रन इस ओवर से आस्ट्रेलिया 189 दो विक्ट के नुकसान पर आस्ट्रेलिया 189 इंग्लिश 110 उननचास गेदों में 114 चौके आठ चुके 110 में से 92 रन बाउंडरी से लगाए हैं इस खिलाडी ने भारत लगातार अपने गेंदबाजों से सिवाए रन के कुछ और हासिल नहीं कर पा रहा है और भारती गेंदबाजों के लिए कम्प्लीटली एक आफ डे पहले टी-20 मकाबले में नज़र आ रहा है भारत ने पहले ही 189 रन दे दिये हैं अब अंतिम तीन ओवर पर लगाम लगा कर भी भारती टीम क्या कुछ हासिल करेगी ये तो वक्त बताएगा ये आसार ठीक नहीं है अगले तीन ओवर में आस्ट्रेलिया कुछ नहीं तो 30 रन कर लेगा और 200 के पार चला जाएगा भारत के युवा बल्लेबाजों की जिम्मेदारी बढ़ चुकी है अर्शिदीब सिंग का ये तीसरा ओवर था पहले दो ओवर बड़े अच्छे थे ये तीसरा ओवर बहुत महंगा रहा और अर्शिदीब इस ओवर से 18 रन दे चुके अगले ओवर के शुरुवात करते हुए पर सिद्ध इस गेंग को फिच किया और पहली कोशिश में रन लेने की कोशिश में रुके थमे लेकिन दौड़ पड़े आखिरकार मारकस टॉइनिस एक रन दौड़ कर पूरा करते हुए आस्ट्रेलिया 182 विक्टो के नुकसान पर इंगलिश आठ छक्के और ग्यार चौके लगा चुके हैं भारत आज आस्ट्रेलिया को रोक पाने में बिलकुल नाकाम रहा है बहुत तेज बल्ले बाजी टॉस जीता सूरिया ने गेद बाजी करने का फैसला किया वो फैसला गलत नहीं था लेकिन आस्ट्रेलिया की बल्ले बाजी एक अलग ही लेवल की बल्ले बाजी चलती हुए अगला बाल दीमीर अफ़तार का बाल ओर आउट डीप स्कॉर लेक बाउंडरे पर यशस्वी जैसवाल ने जगल करते हुए गेंट को कैज किया एक और छक्का लगाने की कोशिश कर रहे थे गेंट बाज बल्ले बाज जॉश इंगलिश लेकिन इस बार इस गेंट को जो की धीमीर अफ़तार की थी सीधा डीप स्कॉर लेक के हाथों में खेल बैठे और आखिरकार प्रसिद्ध ट्रिश्णा को थोड़ी सी राहत थोड़ा सा सुकून एक विकेट हासिल होता हुआ जगल किया या शस्वी ने उनके हाथ से गेंट छिटकी रिवर्स कप गेद उनके कमर पर आई और आखिरकार गेंट को पकड़ा उन्होंने लेकिन इंगलिश ने आज वो पारी खेल दी है जो आस्ट्रेलिया के लिए इस मकाबले में सबसे एहम कड़ी साबित हो सकती पचास गेंदों में 110 रख जोश इंगलिश आउट होकर 8 छक्के लगाकर 9 छक्के की कोशिश में आउट हुए 11 चोके लगाए इंगलिश ने अपने T20 क्रिकेट के करियर का सबसे बड़ा स्कोर हासिल किया जोश इंगलिश ने और अब डगाउट में जा चुके हैं यह ठारमा ओवर चल रहा है नए बल्लेबाज समबहता टीम डेविड आएंगे बैटिंग करने के लिए एक बहुत घातक बल्लेबाज हैं बहुत खतरनाक बल्लेबाज हैं बहुत तेज बैटिंग करते हैं बहुत आक्रमक बैटिंग करते हैं भारतिये गेंदाज क्या उनको आउट कर पाएंगे बहुत मुश्किल हालाद भारतिये गेंदाज होते लिए स्ट्राइनिस को जॉइन इन करते हुए टीम डेविट 163 का स्ट्राइक रेगे 26 पारियां 805 रूट प्रसिद्द चले ओस्टम के बार इस गेंद को कट किया पॉइंट की बगल से गेंद जाती हुए और गेंद जाती ही चली गई बांडरी के बार चार रन पहला बॉल ओस्टम के बार शॉट अन वाइड सराब गेंदबाजी भारत की तरफ से अभी भी जारी है प्रसिद्द कृष्णा की तरफ से जारी है और टिम डेविट के लिए इससे बहतर पहला बॉल नहीं मिल सकता था उन्होंने शॉट और वाइड इस गेंद को कट कर दिया और इतना तेज बला उपर से आया इतना तेज कट मारा कि गेंद पॉइंट की बगल से निकली और पॉइंट के फिल्डर के पास कोई मौका ही नहीं था अगला बॉल इस बार धीवीर अफ्तार का बॉलसर गेंद विकेट की पर के दस्ता ने पाँच रन एक विकेट स्कोर बोर्ट हो गया सही दोस्तों मित्रों भारत की पॉजिशन सही नहीं लेकिन स्कोर बोर्ट तो सही हो गया हमारे सरकार इंजीनियर का शुकरिया पान खाते हैं हमारे सरकार इंजीनियर कहते हैं हो जाएगा हो जाएगा और कोने में थुकते हैं फाइल पर धूल जमी रहती है सामने, बहुत तेर में देखते हैं, चलिए बहुत शुक्रिया, एक से चौरासी तीन विकेट के नुकसान पर, डेविट स्ट्राइक पर, शॉट पेज गेंग पुल किया, लेकिन टाइमिंग अच्छी नहीं, फिल्डर से दूर एक रन लेने का मौका, टिम डेविट को पसंद है गेंग बल्ले पर आए, और ये पिछ ऐसी नहीं है कि गेंग बल्ले पर आ रही है, प्रसिद के पास अभी भी वापसी करने का मौका है, वापसी करने का मौका यूँ है कि वो विकेट निकाल सकें इस गेंग पर, और उस्ट्रेलिया को एक कृष्णा, अपने कोटे की आखरी गेंग करने के लिए, अच्छा होवर रहा है भी तक कृष्णा का, लेकिन इस गेंग पर बाउंडरी उनको पचास के पार ले जाएगी, चाहेंगे नहीं ऐसा, प्रसिद, कृष्णा, स्वीपर, फाइन लेंग बाउंडरी पर, डीप, अफ्तार गेंध हवा में, और कैच छुटा, विश्णोई के हाथ से गेंग छिट की, मौका था, विकेट का, लेकिन विकेट छुटा, हाथ से, दो रंदोर कर पूरे किये, चार ओवर में पचास रंदे कर, एक सभलता, ये आकणे हैं, प्रसिद कृष्णा के, जो चार में 44 पर 2 हो सकते थे, लेकिन विश्णोई ने एक आसान कैच छुड़ा है, इस लेवल पर, इस स्तर पर ये कैचेज होने चाहिए, ऐसा हुआ नहीं, और भारत की एक एवरेज फिल्लिंग एफर्ट आज के इस मुकाबले में जारी रहती हुई, जद 18 ओवर का खेल हुआ है, औ अठार ओवर बे उस्टेलिया ने 187 रन बनाए हैं, तीन विकेट के नुकसान पर, आखरी विकेट जो गिरा है वो है जौश इंगलिस का, जिनोंने की 110 ओवरों की एक धुआधार पारी खेली, 50 गिंदों पर 110 रन, मतलब अंदाज़ा लगा ये कि किस तेजी के साथ उन्हो ने बल्ले बाजी की है इस मुखाबले में, ने वर की शुरुआत अब होने जा रही है, पारी का ये 19 ओवर होगा और इस वाक गिन बाजी करने के लिए आ रहे हैं अर्शदीप सिंग, अर्शदीप सिंग ने कुल मिला करके 3 ओवर की गिन बाजी की है, 25 रन खर्च की हैं, क कतिरिक तरन मिलता हुआ उस्टेलिया को और उस्टेलिया का स्कूर बढ़ता हुआ इस एक रन के साथ, 188 रन तीन विकेट के नुकसाद पर, मारकस टॉइनिस तीन गेंदो पर चार रन बनाकर, टिम डेविड तीन गेंदो पर पांच रन बनाकर बल्ले बाजी कर रहे हैं, अर्षदीब सिंग ने 3 ओवर में 26 रन खर्च की हैं, सपलता नहीं मिली है, तीन खिलारी बाउंडरी लाइन पर ओफसाइड में, तीन खिलारी बाउंडरी बाउंडरी लाइन पर ओन साइड में, इस ओवर के अगली गेंद, और इस बार फिर से, ओफस्टम से काफी बाहर एक और वाइड गेंद अर्षदीप सिंग लगातार अपनी दिशा से भटकते हुए और जो कोशिश हो रही है कि एंगल से बीट किया जाए उस प्रयास में थोड़ा सा कुछ जादा ही आफस्टम के बाहर चले जा रहे हैं और गेंट अपपा खाने के बाद कोण के साथ और बाहर की तरफ निकल रही है और ऐसे में अमपायर रोहन पंडित को कोई मुश्किल नहीं आ रही है इन गेंदों को वाइड गरार देने में एक अतिरेक्टर नौर आस्ट्रेलिया को तहफे के रूप में 189 आस्ट्रेलिया तीन विकेट के नुकसान पर आप सभी साथिय ने सबस्क्राइब नहीं किया वो सबस्क्राइब करके बेल आइकन दबाले अगली गेंद और इस बार आफस्ट्रेलिया एक सो तेरा नवे तीन विकेट के नुकसान पर काफी आतिश बाजी काफी ताबर तोड बले बाजी इस वक्त आस्ट्रेलिया की जानिब से जारी है और छे 4 रना चुके हैं इस ओवर में अर्शदीप सिंग के अर्शदीप सिंग भी आज महंगे कोई सफलता भी नहीं मिली है तीन दशंबलाव एक ओवर में 31 रन कर चुके हैं इस ओवर के अगली गेंद के साथ एक बार फिर से तयार हो रहे हैं अर्शदीप सिंग 9.79 की ए बहुत जादा मेंगी गेंद बाजी टिम डेविड ने चार गेंदों पर नौरन बनाए हैं एक बार फिर सामना करने के लिए तैयार हो रहे हैं उचे लंबे गद के टिम डेविड आस्ट्रेलिया के सिंगापूर के लिए पहले खेलते थे और आईपील में मुंबाइ इंडिय इस ओबर के अगली गेंद इस बार फुल लेंद के डिलिवरी आफस्टम के बाहर कट किया इस गेंद को लेकिन सीड़े पॉइंट के फिल्डर के पास तीस गस के दायरे के अंदर गेंद को रोका गया रन बनाने का कोई मौका नहीं इस बार बले बाज टिम डेविड के पा हिस्सा नहीं थे ये प्लेइंग 11 में लेकिन टी 20 टीम का अभिन अंग है मारकस टॉइनिस लॉंग ओन बांडरी पर लॉंग ओफ बांडरी पर एक खिलारी डीप मिड विकेट बांडरी पर काव कॉर्णर की दिशा में अर्शदीब चले बाए हाथ से ओवर द विकेट ये गेंड इस बार आफस्टम से काफी बाहर ये गेंड थी कॉर्ट बियाइंड की जोरदार अपील लेकिन अंपायर ने कहा वाइड बॉल है ये इशान किशन की चतुराई जरूर वहां पर थी कि उन्होंने बहुत जोरदार अपील की लेकिन शायद वो अपील बैक फायर कर क्योंकि बल्लेबाज शफल कर गया था आफस्टम के बाहर और इसके बाद उन्होंने कट करने की कोशिश की और ऐसे में अंपायर ने संभावता वो ध्यान नहीं दिया और ध्यान उनका चला गया इशान किशन की अपील पर और उन्होंने सोचा कि ओ ये तो गेंड बहुत विकेड ये गेंड इसमार आफस्टम के सामने की गेंड को सीरेबले से ड्राइब किया लॉंग आफस की दिशा में एक रन दोड़कर पूरा किया टिम डेविड ने इस मरतबा और इसे एक रन के साथ स्कोर बलता हूँ आस्ट्रेलिया का जहाँ एक सो पिचानवे तीन विक या फिर इशान किशन आएंगे या फिर हूँ नोज सुरे कुमार यादव हो सकता है खुद को प्रोमोट करके निमबर तीन पर खेलें इस ओवर के अब चौथी गेंड के साथ अर्शदीप सिंग सामना करने के लिए तयार हैं अब मार्कस टॉइनिस बाएं हाथ से ओवर द गया और इस एक रन के साथ ऑस्टेलिया 196 तीन विकेट के नुकसाद पर टिम डेविड अब सामना करेंगे अर्शदीप का सिंगल लेकर के मार्कस टॉइनिस नॉन स्ट्राइकर एंड पर चले गए उनका निजी स्कोर है 5 रन ऑस्टेलिया इस मुखाबले में टॉस गवान भरती टीम के लिए एक मुश्किल चुनौती हो सकती है इस मैदान पर इस पिच पर जहांपर की बल्ले बाजी थोड़ी सी मुश्किल नजर आ रही है इस लिहाज से कि पिच जो है इतनी मददगार नहीं नजर आई शुरुवात में हलाकि अब थोड़ी से बहतर जरूर पि जोरदार छक्का टिम डेविड के बल्ले से ऑस्ट्रेलिया के 200 रन पूरे हुए और अरशुदीब सिंग की महिंगी गेंद बाजी जारी है ओफस्टम के बाहर फुल लेंद की डिलिवरी और इस गेंद को उठा करके खेल दिया ओफसाइड में कवर पॉइंट बाउंडरी क बाहर छे रन के लिए टिम डेविड के बल्ले से पहला च्छका दो चौके लगा चुके हैं इस मुखाबले में ऑस्टेलिया की पारी में अभी भी 7 गेंदे बची हुई है और ऑस्टेलिया अलड़ी 200 का आंकड़ा पार कर चुका है आखरी गेंद करेंगे अर्शुदीब म सामना करेंगे टिम डेविड उचे लंबे कद के टिम डेविड दैथिसा शरीर है इनका सामना करने के लिए तयार बाएं हाथ से ओवड़ा विकेट ये गेंद और इस बार धिमीर अफ़तार की गेंद थी ड्राइव किया इस गेंद को लॉंग आफ के दिशाम है फिल्डर म अर्शदीप सिंग ने 16 रन दे दिये और कुल मिला करके बड़ी महंगी गेंद बाजी रही अर्शदीप सिंग की आप तमाम साथियों का हार्दीक अभी नंदन इकबाल स्पोर्ट्स और क्रिकेट अनफोल्ड पर मित्रों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं क चितरान शियादव जी हैं बहुत बहुत सवागत है आपका यो यो भाई भाई भी हमारे साथ जुड़े हुएं कह रहे हैं रोबाजचक मुकाबले की पूरी अम्मीद है जी हां अमीद यही करते हैं कि मुकाबला रोबाजचक हो क्योंकि आस्ट्रेलिया ने तो बैतरीन ब प्रतिने धित्व कर रहे हैं और ऐसे में ऐस्ट्रेलिया के सामने किस तरह का वो प्रदर्शन कर पाएंगे एक बहुत बड़े रंचेज में ये तो खेर वक्त बताएगा आखरी ओवर के लिए मुकेश कुमार गेनबाजी के मोर्चे पर तयार हैं और माइक्रोफोन पर तय यार है आसिम जराजपुरी मुकेश कुमार अच्छी गिनबाजी रही है और क्या ऑस्ट्रेलिया को 220 से नीचे रोक पाएंगे आखरी छे गेंदें गिनबाज मुकेश पहला बॉल लेकर चलते हुए फुल टास यॉरकर की कोशिश लो फुल टास पहला बॉल कोई रन नहीं कवर्स में गेंद गई रन के लिए दोड़ना चाहते थे स्ट्राइनिस फिसल गए थे लेकिन क्योंकि गेंद दूर थी ऐसे में वापसी करने में उनको कामियावे मिल गई पहला बॉल डॉट डिलिवरी मुकेश कुमार करते हुए भारत के लिए अर्शदीप सिंग बहुत मेंगे साबित हुए चार ओवर की गिंद बाजी में एक तालीस रन और ये तब जबकि पहले दोवर में उन्होंने साथ रन दिये थे अगले दोवर में उन्होंने चोंतीस रन दे दिये और उनको हम डेथ स्पेशलिस्ट मानने की कोशिश कर रहे हैं कि वो आने वाले कल के स्पेशलिस्ट हैं ऐसे तो काम नहीं बनेगा मुकेश अगला बॉल बहुत यह उंदा हुआ क्या योरकर थी वकार यून उसके तरह स्विंग होकर अंदर की तरह आ गई और चैफिट आठ हिंज का बलेबार जमीन पर गिर गया क्या शाददार गें थी मुकेश कुमार की 139 किलोमीटर की एर अफ्तार से भरी गें सूरिया कह रहे हैं कि मैं इस पर रिविव लूँगा और गेंदबाज ने कहा कि लेक्सम के बाहर जा रही है लेकिन सूरिया ने कहा कि मैं लूँगा उन्होंने रिविव ले लिया अब ये समझ से परे 243 विकेट के 960 पर बॉलर मु केश कुमार की गेंद हवा में और ये डिप करती हुई ओके जूते की की टो से सामने बिल्कुल दो क्रशन यॉर्ट करती ये थोड़ी रफ्तार 138 की थी थोड़ा सा कम थी वरना इनके बूर्स को तोड़ सकती थी बहतरीन बॉल अब देखना है बल्ला तो कहीं नहीं लगा अब देखना है कि तीसरे अमपायर ये और अल्टरा एज का ये गेंद हलांकि बल्ला काफी दूर रहा है ऐसे में तीसरे अमपायर को सीधा देखना चाहिए हौकाई और हौकाई से देखा गया है और गेंद पिचिंग इन लाइन, मिसिंग लेक्स्टम लेक्स्टम को मिस करती हुई तो ये प्रोजेक्शन जो थी वो नॉट आउट की और नॉट आउट ही रहा गेंद बाज मना कर रहा, ये पहली मरतबा देखा है अब कप्तान ने कहा कि ओवर की तीसरी गेंद के साथ, चले इस बार फुल पिच डिलिवरी आउस्टम के बार इस गेंद को ड्रिल कर दिया, लेकिन स्विपर मौजूद रिंकू गेंद को रोकते हुए, एक रन लेने का मौका बहुत ही उमदा ओवर बहतरीन ओवर रहा है अभी तक मौकेश कुमार का तीन गेंदो पर सिर्फ दो रन दिये अर्शिदीप ने पिछला ओवर नो गेंदो का किया था तीन वाइड्स कर दी थी उन्होंने और मौकेश कुमार ने अपना तजर्बा दिखाया है गेंद बाजी करते हुए उम्र जादा है तजर्बा जादा है और यह तजर्बा आता है फर्स क्लास क्रिकेट में जादा खेलने से कितनी एहम है कि आपने डेज क्रिकेट खेली हुई है और मौकेश कुमार वो बाद दर्शाते हुए सीम से गेंद बाजी करते हुए अभी उन्हें सभल कर ये अंतिम तीन गेंदे डिलिवर करनी होगी ओवर की चौती गेंद के साथ मुकेश चले लोफल टॉस एक बार फिर से बल्ले के उपर टकराई रिंकू तक गेंद पहुची है एक बार फिर से सिंगल टिम डेविड तारों की तरफ गेंद को उड़ाना चाहते थे आसमान की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद उनके बल्ले की जड़ में टकराकर तेज रफतार गेंद एक बार फिर से 138 किलोमेटर की लाइवली पेस पर फेकी हुई गेंद और इस गेंद पर सिर्फ सिंगल के इलावा कुछ नहीं बहुत उब्दा गेंद बाजी चार गेंदों में सिर्फ तीन रन मुकेश कुमार ने दिये है ओवर की पांचवे गेंद के साथ चलेंगे और ये नो बॉल का इशारा ये ओवर स्टिप कर गए हैं फिल्डर क्या तीस गस के दाइरे के अंदर जादा आ गए है क्या ऐसा हुआ है मुकेश कुमार ओवर स्टिप वाव वाट अ टाइट कॉल वाट अ टाइट कॉल थोड़ी सी लिनेंसी कभी-कभी फास बोलर्स के लिए होनी चाहिए गेंद पैर बिल्कुल लाइन को टच कर रहा था लेकिन तीसरे अंपार ने कहा की नहीं ये फ्री हिट डिलिवरी फ्री हिट बॉल यॉरकर कोई फाइदा नहीं सिर्फ एक रन ब्यूटी ब्यूटी ऑफ बॉल फ्रॉम मुकेश कुमार पेशर को कैसे अब्जॉर्ब करना है मुकेश दिखा रहे हैं और लगातार बिल्कुल निशाने पर यॉरकर्स मारते हुए मुकेश कुमार एक अच्छी रफतार मिड वन थर्टीज के ऊपर 137, 149, 141 की रफतार से गेंदे फेकी हैं एक नो बॉल आई थी जिस पर फ्रेहिट के बदौलत सिर्फ एक रन आया इस ओवर से कुल मिला कर सिर्फ चार रन दिये मुकेश ने भारत के लिए समभवता सबसे उंदा ओवर अंथिम ओवर साबित होने की कगार पर है पांच रन का एक ओवर दिया था बिश्नोई ने और अगर ये गेंद खाली चली गई मुकेश चले ओवर का पांचवा बॉल लेकर ब्लॉक होल डाक टू दा बॉलर क्या कामियाब ओवर रहा है भारत के लिए एक बार फिर से बले की जड़ में यॉर्कर लेंद टीम के कोच वी वियस लक्षमन ताली बजाते हुए मुकेश कुमार बेतरीन इंपैक डाल रहे है 225 और 210 में बहुत फर्क है भारत के लिए इस ओवर में मुकेश कुमार ने वापसी की राह पैदा की है ये आखरी गेंद लेकर वो चलेंगे बेतरीन ओवर दो खाली गेंदें 20 में ओवर में करते हुए मुकेश और बाकी गेंदों पर सिंगल्स आये हैं ये आखरी गेंद बचाना होगी आस्ट्रेलिया 208 आखरी गेंद मुकेश कुमार चले दाएने हाथ से ओवर दो विकेट इस गेंद को स्कूप करने की कोशिश कोई रन नहीं और रन आउट से बचे क्या जबरदस्त ओवर आखरी गेंद पर कोई रन नहीं सिर्फ पाँच रन मुकाबले का सबसे उंदा ओवर रहा बीसवा ओवर मुकेश कुमार ने ये दर्शाया कि उन्हें साड़े पांच करोड आई पील में क्यों मिले सबको ये हैरानी थी कि मुकेश जैसे किलारी को जब वो भारत खेले भी नहीं थे इतने पैसे क्यों मिले इसलिए मिले क्योंकि वो लगातार यॉरकर कर सकते है हमें दिल्ली का वो मुकाबला याद आता है एंद्रे रसल को यॉरकर करके परिशान कर दिया था तो भारत के सामने 209 रनों का चैलेज पेच किया है आस्ट्रेलिया ने और उसमें एक बड़ी भूमिका निभाई है गेंद्बाज मुकेश कुमार ने मुकेश कुमार ने चार ओवर में सिर्फ 29 रन दिये हैं 26 गेंदों में ये इन परिस्थितियों में सबसे बहतरीन गेंद्बाजी मुझे कफी लंबे वक्त के बाद किसी गेंद्बाज का ऐसा फिगर दिखने को मिल रहा है जो की 6 या 7 रन पर ओवर दे और पुरी टीम 208 रन दे चुकी हो तो बहुत उम्दा गेंद्बाज या भारत के 9 उम्र बल्लेबाजों के उपर जिमेदारी है जो के बहुत टैलेंटेड बल्लेबाज है अगर अपने पे आ जाएं दस में सौरन कर सकते हैं पहले यशसवी जैसवाल, रुतुराज, गायकवाट और उनको करना भी पड़ेगा क्योंकि भारत को अगर ये मैच जीतना है तो इस मुकाबले में उनको लगातार आकरमण करना पड़ेगा रोई शर्मा जैसी शुरुआत करते हैं वैसी शुरुआत करनी पड़ेगी भारत के लिए चुनोती है भारत की यूवा बिरिगेट के लिए चुनोती है कि 200 नौरन करना है मुकाबला जीत कर श्रिंकला में विजाई शुरुवात करनी है तो अटायक तो करना पड़े है स्कोर कार्ड भारतिय टीम और ऑस्ट्रेलिया के बीच इस मुकाबले में भारतिय टीम की गेंदबाजी और बल्लेबाजी ऑस्ट्रेलिया की कैसी रही हम आपको बता देते हैं उस्ट्रिलिया के लिए टॉस हार कर बैटिंग करते हुए स्टीव स्मित और मैथिव शॉट ने शुरुवात की मैथिव शॉट हलांकि सिर्फ तेरे रन बना कर लेकिन उन तेरे रनों में तीन चौके उन्होंने लगा दिये थे शुरुवात कर दी थी विश्णोई ने उनको बोल्ड कर दिया वहाँ पर एक लगाम लगाई ऐस्ट्रिलिया को लेकिन स्टीव स्मित और जॉश इंगलिश की जो जोड़ी है इसने 130 रनों की पार्टनर्शिप कर दी और जॉश इंगलिश ने एक बहुत ही आकरम अक्षा तक लगाया जारेहना बल्लेबाजी की पचास गेदों में 110 रन की है 220 के स्ट्राइक रेट से 8 चके और 11 चौके लगाए स्टीव स्मित ने पारी की शुरुआत की बहुत लंबे वक्त तक खेलते रहे सुलेमे ओवर की पांचवी गेंड पर जब वो आउट हुए तो 52 रन बना कर आउट हुए आठ चौके लगाकर 41 गेंडों का सामना करते हुए लेकिन ऑस्ट्रेलिया को एक बड़िया स्टिपिंग स्टोन उन्होंने दे दिया बात में हलाकि मारकस टॉइनिस और टिम डेविड बहुत अच्छा नहीं कर पाए इसमें कोई दो राय नहीं है कि टिम डेविड 13 गेंडों में 19 रन बना कर दो चौके और एक छक्का लगाकर जरूर 146 का स्ट्राइक रेट है लेकिन ये नाकाफी है उस्ट्रेलिया के स्टै प्रसिदी क्रिशना चार ओवर पचास रन एक विकेट क्रिशना ने आकरी ओवर में पाफसी की थी विकेट लिया था रनकप दिये थे अक्षर पटेल ने चार ओवर किये 32 रन कोई सफलता नहीं अक्षर पटेल की गिंदाजी में जो स्ट्रिंग हुआ करता था जो कहते है अगर डंक मारते थे वो बड़े लंबे वक्त से वो विकेट के लिए तरस रहे हैं अक्षर पटेल का कॉंफिडेंस उनकी गिंदाजी में नजर नहीं आ रहा है बिश्णोई ने चार ओवर में चाउवन दन दिये एक विकेट पहला विकेट उन्होंने हासिल करा है लेकिन रवी विश्णोई की काम्याबी यह रही को उनको च्छे चक्के पड़े बिश्णोई को आज चक्के का चक्का पड़ गया यानि च्छे चक्के पड़े और मुकेश कुमार ने भारत के लिए सबसे उम्दा गेंदबाजी की जिन्होंने चार ओवर में उनतीस रन दिये ग् टीर के चारत की तरफ से एक्स्टास जो नहीं साथ रही जिसमें चार वाइड़ की चारों की चारों की अर्शडीप सिंग्डे है जो इन्होंने राष्ट्री क्रिकेट में शुरुआत की थी जो स्विंग ठा जब इनको स्विंग मिलता है तो अर्शडीप एक दूसरे ही प रस्तानी है वो जो स्विंग हमने देखा था मुझे याद है राईली रूसों को उन्होंने बोल्ड किया था रूसों पीछे देख रहे थे अर्शदीब को देख रहे थे स्नेक डिलिवरी थी टपा काकर घूंती हुई अंदर आई थी लेकिन अर्शदीब को अगर स्विंग नहीं मिलता तो वो एक और्डिनेरी बालर बन जाते हैं आज उनकी गेनबाजी एक बार फिर से रही हलाकि भारत उनको मौके दे रहा है उनसे उम्मीद कर रहा है यूवा बले गेनबाज है लेफ्ट आमर है हम उम्मीद करेंगे कि वो अच्छी गेनबाजी कर सके भारत के पास बड़ा अस्तबल है फास बॉलर्स का जिससे वो गेद बाजों को तलाशते रहेंगे तराशते भी रहेंगे तो भारत के सामने दोसो नौरानों का चैलेंज है हमारे साथ आरजू नुमान जी है आरजू नुमान कहते हैं क्या रोहिश शर्मा आप नहीं खेलेंगे खेलेंगे रोहिश शर्मा ये वोल्लकप के फॉरण बाद हमारे भारत में युवा बिरिगेट भी बड़ी तयार है ना टी ट्वेंटी क्रिगेट केलने को तो मुझे लगता है कि थोड़ा एक संदेश भी देता है कि हाँ भीया आप नेक्स जनरेशन हो आप भी देखाओ कि आप क्या कर सकते हो तो ये नेक्स जनरेशन खेल लई है जब बहुत एहम मुकाबले होंगे टी ट्वेंटी वोल्लकप होगा तो उसकी टीम में आप कुछ सीनियर्स को जरूर पाएंगे हला कि एक चर्चा का विशय है बोर्ड ने कहा है कि वो रोहित और विराड से बात चीत करेंगे बोर्ड ने कहा है कि वो शमी से बात करेंगे बोर्ड ने ये भी कहा है कि जो सीनियर खिलाड़ी है भारती टीम के वो उनसे बात जरूर करेंगे कि वो क्या करना चाहते है हमार साथ दिव्यान्शू है गेंदबाज में इंडिया को बदलाव करना जरूरी है शमी जडेजा कुल्दीब को खिलाना चाहिए मैच में इतनी बड़ी टीम से मुकाबला और गेंदबाज है ही नहीं दिव्यान्शू ये भी देखे ना कि ये दरसल एक तरह से वर्ल्ड कप को लेकर ये तब तैयारियों के लिए मुकाबले हैं बहुत से टी-टी मैचे भारत खेलेगा बहुत मौके मिलेंगे तो बहुत सारे खिलारियों को मौका देना है और क्योंकि हम टी-टी को लेकर यंग ब्रिगेट से उमीद करते हैं कि वो आकर भारत के लिए खेलेंगे भारती गेंदबाजों के लिए थोड़ा ओफडे रहा लेकिन बैटिंग हम देखेंगे और ये कंडिशन भारत के गेंदबाजों को बहुत सूट नहीं कर रही थी तो ऐसे में बहुत निराश होने की ज़रूरत नहीं है हताश होने की ज़रूरत नहीं है भारत की बैटिंग को भी आप देखियेगा ये समझ में नहीं आए अब कौन बनाएगा भारत से शतक भारत से देखें शतक बनाने की बात है तो जैसवाल के अंदर वो चार्म है कि वो खेल जाते हैं बड़ी पारी और आज जैसवाल खेल सकते हैं उनको खेलना पड़ेगा हलांके सुरे कुमार यादव सिर्फ एक बैट्समेन के रूप में नहीं एक फिनिशर के रूप में नहीं एक कप्तान के रूप में भी खेल रहे हैं तो उनको भी तो जम्मेदारी के अहसास करना होगा जोसिफ मुर्मुजी हमारे साथ हैं और शिदीब सौ बनाएंगी अच्छा मुर्शिद अली है पाकिस्तान से वेलकम है आपका प्रिया नेगी कहती है सर जी पांच तो पच्पन सही बात अच्छा ये यो यो से बाच्चीत कर रहे हैं सज्जाद साजन चंद्रवंशी कहते हैं सर कप्तान हिट्मैन इतिहास लिखना एक कदम हाँ ये बात तो है या रोई शर्मा मुझे जब इकबाल ने वो कम्मुनिटी पोस्ट डाला तो उस वक्त मैं बहुत कुछ लिखना चाहता था लेकिन मैं लिखके रुख गया मैंने का ये इमोशन में हम बह रहे हैं ऐसे में हम क्या लिखें मुझे पूरी टीम में ना कोच ना सपोर्ट स्टाफ ना विराट कोली ना शमी ना सिराज ना बुम्रा ना कुल्दीप ना जडिजा ना श्रय सायर ना रहुल मुझे सिर्फ रोई शर्मा के लिए बुरा और इस फाइनल मुकाबले में भी रोईच शर्मा ही वो अकेले खिलाडी थे भारत के लिए जिन्होंने उस फॉर्म की क्रिकेट खेली थी कि आस्ट्रेलिया को वो बैक फुट पर ले आये थे बहुत से लोगों ने लिखा कि दो बड़े हिट लगा दिये थे उस गेंट पर सिंगल लेना चाहिए थे रोईट को और एकबाल ने भी ये बात बार-बार कही थी कि आज ये फाइनल है रोईट को अटैक के साथ कौशन लेना पड़ेगा रुखना पड़ेगा थोड़ा सा थोड़ा हित्मिनान से खेलना पड़ेगा लेकिन वो हित्मिनान से नहीं खेले और वो शॉर्ट खेलकर ट्रेविस ह क्टेट ने वो कैच किया तो रौई शर्मा के लिए वो दिदन नहीं था भारत के लिए वो दिन नहीं था कि स ह questa le page आप तमाम चीज़ों के आलोचना करें पिडिक या लोचना जितनी की जाए उतनी कम है कि फाइनल को लेकर एक एस इसा, तयार कि गई क्यों choose की गई ये समझ से परे है भारत अच्छी pitches पर अच्छा खेलता रहा भारत slow pitches पर अच्छा खेलता रहा लेकिन आपने इतनी सुखी पीच दे दी कि टपा खा कर गेंद रुखने लगी आपको पता है ओसाएगी तो ये pitch skid करेगा स्किड करता गया भारती ये बल्ले बाद गेदमाजों को रण परते गए ऐसा नहीं कि भारती गेदमाज खराब बॉलिंग कर रहे थे पिछ पर स्किड करती हुई गेदे हैं आई और ट्रेविस हेड ने वो पारी खेली तो ये चीजे नहीं और उस्ट्रेलिया ऐसे मौके छोड़ता नहीं है उस दिन उस्ट्रेलिया ने बहुत अच्छी क्रिकेट के लिए थी बहराल अब आगे बढ़ने की बारी है अब भारत की निगाए टी-20 वर्लकप पर होनी चाहिए और ये दिखाना पड़ेगा भारती टीम को और ये जो यूवा ब्रिगेट है ये ये बास समझ ले कि अगर इन्हें अपना नाम पैदा करना है तो ये पांच टी-20 मुकाबलों की श्रिंखला इनके लिए अगनी परिक्षा अगर अच्छा नहीं किये अगर अच्छा नहीं कर पाए तो आप ये भी देख सकते हैं कि टी-20 वर्लकप में काफी सीनियर खेलते नजर आएं फिर ये ना कहे कोई कि ये खेल नहीं पाए क्योंकि इसके बाद इन्ही नौजवान खिरारियों को साउथ अफरीका में भी मौका मिलेगा टी-20 खेलने का इन्हीं नौजवान खिरारियों को इंगलेंड के खिलाफ भारत में मौका मिलेगा टी-20 खेलने का वर्लकप से पहले उससे पहले आई-पी-ल भी होगा तो इतना मौका है इसको कैशिंग करना पड़ेगा ऑस्टेलियाई टीम जो है मैदान की तरफ आ चुकी है भारत के ओपनिंग बल्लेबाज मैदान पर यशस्वी जैसवाल 64 नंबर की जर्सी पहने हुए शिवम शर्मा कह रहे हैं कि वान खेड़े में करा लेते मुझे एक जरूर इस बात से मैने इस मकाबले से पहले हमने प्रिव्यू किया था उसके बाद मैंने कॉमेंट किया था कि कर्स आफ कॉलकता कें इंगल्फ इंडिया मैं शुरू होने से पहले में नेकाद और वो कर्स यह था कि आपके पास कॉलकता जैसा मैदान है एक्चली कुछ मैदान ऐसे होते हैं जिन से हिस्ट्री जुड़ी होती है और उस मैदान को छोड़ा है आपने बहराल तमाम सुनने वालों का एक बार फिर से हार्दी का मिनंदन स्वागत वेलकम वड़कम भारत की बल्लेबादी शुरू हो रही है भारत को 200 नौरन बनाने हैं यशस्वी जैसवाल आठ पारियों में 232 रण कर 161 की स्ट्राइक रेट से एक अर्धश तक लगा कर इस मुका मार्कस ट्वाइनिस राइट आप मीडियम फास बॉलर चौतिस सालों रहे हिट दे डिक बॉलर गेंदों को पिछ पर टपा खिला कर रफ्तार में तब्दीली कर बल्लेबादों को करते हैं परिशान मार्कस ट्वाइनिस पहला बॉल लेकर चलने के लिए तयार डीप फाइन जसक के डाइरे के अंदर मार्कस गेंद बाजी करने के लिए तयार होते हुए पहला बॉल लेकर चलने के लिए तयार आप सभी का स्वागत दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को सब्सक्राइब करते रहें हमारे साथ लगातार जोड़ते रहें इस मुकाबले की दूसरी पारी की पहली गेंद लेकर मारकस ट्राइड सापने बाए हाथ के बले बाज यशशत वी चले मारकस अंपायर को क्रॉस किया ऑफटम के बाए इस गेंद को ड्राइब कर दिया गेंद कावर बाउन्ड़ी के बाहर चार रन बावरत की शुरुआइबड चोखे के सा ये यश्यस्वी जैसवाल ने अगला बॉल लेकर चलते हुए मार्कस टॉइनिस मीडियम फास बॉलर सामने जैसवाल भारत के सामने 200 से जादा रनों की चुनोती अपने बॉलिंग के निशान पर मार्कस टॉइनिस गेंद बाजी करने के लिए दोड़ते हुए जैसवाल के ल जन नहीं भारत 209 रनों के ताकुब में इस मुकाबले में उत्रा है 209 रनों की चुनोती भारती बल्लेबाजों के सामने प्रिया नेगी फ्री फायर गेमर हमारे साथ अगला बॉल लेकर चलते हुए मार्कस स्टॉइनिस जैसवाल ने इस गए तो पोल कर दिया मिडिविग जैसवाल ने भारत दस तीन गेंदों का सामना करते हुए जैसवाल ने बनाये दस रन बेहद आकरशक बेहद आकरमक बेहद जारहाना शुरुवाद भारती टीम के द्वारा वाइजएक विशाक अपर्टनम के इस मैदान पर भारती पता का भारती फर्चम हवा में लहरा आता हुआ भारत दस बिना किसे विकेट के नुक्सान के ओवर का चौथा बॉल लेकर अपने बॉलिंग के निशान पर तयार स्लिप से जेहां चौथा बॉल लेकर चलते हुए मारकस ट्राइन बाए हाथ के बल्ले बास के लिए कदमो के इस्तमाल बल्ले के उपर से गेंद विकेट कीपर के दस्ताने में मैथ्यू वेड गेंद को लेकर हाथ हवा में उठाते हुए गलव्स को गलव्स से टकराते हुए ताली बजाते हुए और मुझे यका यक से वर्ल्ल कप का एक विकेट की पर याद आ गया वो जिनका नाम है मुहमद रिजवान मुझे लगा कहीं अपील तो नहीं कर रहे है ऐसा नहीं हुआ अपील नहीं कर रहे है दस रन बिना किसी विकेट के रुकसान के चार गेंदे हो चुकी है एक छक का एक चौक का लग चुका है मारकस ओवर का पाचवा बॉल लेकर अपने पॉलिंग के निशान से दोड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया लेकिन इस बार ये शस्वी पीछे हड़ते हुए साइट स्ट्रीन पर कुछ दिक्कत बलके दिक्कत आई ये शस्वी जैसवाल को स्पाइडर कैम से और जब मारकस ट्वाइनिस को बिलकुल भी राहत बिलकुल भी मज़ा नहीं आया उन्होंने आखें दिखाई हैं जैसवाल को जैसवाल भी सोच रहे होंगे कि एक मीडियम पेसर आँख दिखा कर कर भी क्या सकता ऐसा तो है नहीं कि मारकस के पास उनकी गेंदबाजी की कमान में कोई 140 की रफतार की गेंद है ओवर की पाचवे गेंद के साथ दौरते हुए शाट पिच गेंद धीमी रफतार पुल किया डीम मिट विकेट बामडे की तरफ गेंद दौरते हुए दो फिल्डर दौरते हुए पहला रंतेजी से पूरा किया दूसरे के लिए परटना चाहते है और यहाँ पर रन आउट रुतुराज गायकवार्ट बीच फिच पर आकर खड़े होगे आउट आफ नोवेर आस्ट्रेलिया को एक सफलता गायकवार्ट दूसरा चाहते थे और भारत को एक गलती एक खामियाजा भुगतना पड़ा भारत को पहली विकेट गवानी पड़ी आस्ट्रेलिया ने पहला उट कर लिया पहला रंत तेजी से दौड़ते हुए यशस भी दौड़े और फिर रुतुराज भी दौड़े और जब रुतुराज बीच फिच पर आगए तो जैसवाल ने उन्हें रोक दिया गर्दी जैसवाल की धुगतना पड़ा रुतुराज को और मार्कस टॉइनिस किसी मीम पर जैसे हसा जाए वैसे हसते हुए उनकी हसी रुकी ही नहीं और गायकवाट बिना कोई खेले रन आउट होकर वापस जाते हुए बहुत ही खराब कॉर्डिनेशन दोनों खिलाडियों के बीच और ऐसे में भारत को एक विकेट गवानी पड़ गई जैसवाल और रुतुराज के बीच मिस कम्मुनिकेशन का फाइदा उस्ट्रेलिया ने उठाया उस्ट्रेलिया को एक विकेट हासिल हो गई रन आउट के रूप में और भारत एक विकेट डाउन वन विकेट डाउन इंडिया रुतुराज गाएक वार्ड बिना किसी गेंद को बल्ले पर टकराए हुए बिना किसी गेंद को अपने बल्ले के करीब से गुदरे हुए देखे बिना वापस पविलियन की राह भारत एक विकेट का नुकसान उठा चुका है और नए बल्लेबास आ गये हैं इशान किशन ओवर में ही सब कुछ घट रहा है चौके छके पड़े एक रन आउट हुआ आखरी गेंद पर क्या होने वाला इशान के लिए ओस्टम के बार इस गेंद को गाइड कर दिया बैकवर्ड पॉइंट की जानिब से एक रन के लिए और इस सिंगल की बदस से एक ओवर की गेंद भारत का लेकिन इट्स पार्ट ऑफ दो गेम मिसकमिनिकेशन जो की नहीं होना चाहिए था वो मिसकमिनिकेशन हुआ दो खिलाडियों के बीच में और अंतता भारत को पहला जटका लगा है फिलाल आप सभी साथियों का बहुत-बहुत स्वागत है इकबाल स्पोर्ट और क् लाइक कर दें चैनल को अभी तक आपने सबस्ट्राइब नहीं किया है तो इंतजार न करें चैनल को सबस्ट्राइब करके बेल आइकन जरू दबालें तो भारत के अच्छी शुरुआत इंटरम्स ऑफ रन्स बट इंटरम्स ऑफ विकेट इंडिया हाव अलड़ी लॉस्ट इर फर्स विकेट जेसन बेरंड़ॉफ इस वक्त आ रहे हैं गिनबाजी करने के लिए बाए हाथ के थेज गेनबाज बहुत यूचे लंबे कदके हैं और वो सामना करेंगे वो गिनबाजी करेंगे इशान किशन को इशान किशन एक रन बना कर खेलते हुए एकी गेनद का उन्हें सामना किया है ये शस्वी जैसवाल ने 11 रन बनाए है पांच गेंदो का सामना किया है जेसन बेरंडौफ ग्यारा मुकाबलों में 9 विक्टें उन्हें हासिल की है टी 20 मुकाबलों में इस वाक्त पहली गेंद के साथ दोड़ना शुरू किया इस वाक्त सामने है इशा आप में भारत ने 12 रन बनाए हैं लेकिन एक विकेट का नुकसान भारती टीम को हो चुका है और वो विकेट है बलेबाज रुतुराज गायकवार्ड का बिना किसी गेंद का सामना किये रन आउट हो गए कितना क्रूएल गेम है ये क्रिकेट का इस ओवर की अगली गेंद के स साथ शुरुवात की है गेंद बाज जेसन बेरिंडॉफ ने आप सभी साथियों का बहुत-बहुत स्वागत मुहमद अफसर भारत कुमार विजय काचो मांगिलाल ताइड एस्टीडी लाइफ हमारे साथ जड़े हुए हैं बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का वीडिय थैसन बेरन्डॉफ उठाली आ रेंड बनाने का कोई मौका नहीं एक बार फिर से इशान किशन के पास तीन गैने के खेली हैं इशान किशन ने जैसन बैरनडॉफ उचे लंबेकंगे हैं और उनके खिलाफ जो उच्छाल मिल रही है बैरनडॉफ को उस उच्छाल के साथ ज नहीं भेद पाए, कवर पॉइंट पर दरसल एक फिल्डर था, गेंद को उन्होंने रोक लिया, रन बनाने का एक बार फिर कोई मौका नहीं, चार डॉट गेंदें, इस वक्त खेल करके, स्ट्राइक लेने के लिए एक बार फिर से तयार हैं, इशान किशन, चार डॉट जेसन बेरंडॉफ ने शांदार शुरुबात की है अपने इस स्पेल की, पाँचमे गेंद के साथ, जेसन बेरंडॉफ, सामना करेंगे इशान किशन, बारा रन है भारत का स्कूर, जो बारा रन पहले ही ओवर में आये थे, अगली गेंद बेरंडॉफ की, एक बार फिर से जार ये गेंद थी, नजाने क्या करना चाते थे, बहुत सॉफ्ट हैंड के साथ इस गेंद को खेलने का प्रयाज किया, गेंद बलने को भेदते हुए, सीधा विकेट कीपर के दस्तानों का रुक किया, और एक और डॉट डिलिवरी, जेसन बेरंडॉफ के द्वारा, जेसन हैं गेंद बाज, क्या मेडन ओवर होने वाला है, ये गेंद और इस बार फिर से बीट कर दिया, आफस्टम के बाहर, फुल नंथ की डिलिवरी, टपा खाने के बाद बाहर की तरफ निकली, ड्राइव करने के लिए गए शान किशन, गेंद और बलने के बीच में कोई संपर नहीं और इसके साथ ही मेडन ओवर के साथ शुरवात की है, जेसन बेरेंडॉफ ने दो ओवर के बाद भारत का स्कोर 12, एक विकेट के नुकसान पर शानदार शुरवात जेसन बेरेंडॉफ ने की है, ममता मुदगल हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, कविता श्रिदर जी, स श्रिवम शर्मा जी, भागाराम जी हमारे साथ हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका, आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें दोस्तों चैनल को, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, गेन बाजी में इस वक्त परिवरतन हो रह है और मात्यू शॉर्ट स्पिन गेन बाज को बलाए जा रहा है गेन बाजी करने के लिए, 85, T20 मुकाबलों का अनुभव है, इस गेन बाज को बले बाज है मुलता, लेकिन आज गेन बाजी भी कप्तान कराना चाहते हैं, अच्छी स्पिन गेन बाजी भी कर लेते हैं मात्य दनाती हुए चार रन के लिए, यशस्वी जैसवाल पिछले ओवर में इशान किशन को बीट होते हुए देखते हुए लगातार संभवता कसमसा कर रह गए होंगे, और जैसे ही यहां मौका मिला, चौका लगा दिया मात्यू शॉर्ट को पहली गेन पर, अगली गेन और एक दो ऐसे शॉर्ट लगाए हैं यशस्वी जैसवाल ने, कि दोनों ही गेने बाउंडरे के पार पहुंची हैं, और इन दो बाउंडरी उसकी मदब से भारत का स्कोर कुलाचे मारता हुआ, 22 पर पहुंचा एक विकेट के नुकसान पर, यशस्वी जैसवाल 7 गेनों पर 21 रन, 300 की स्ट्राइक रेट से बल्ले बाजी कर रहे हैं, पहर प्ले में स्पिन गेन बाज को गेन बाजी थमाना, क्या महंगा तो नहीं पड़ जाएगा, इस ओबर के अगली गेन्द, और इस बार इस गेन्द को हवा में उडा कर मारने की कोशिश, मिट आफ के फिल्डर के हाथो रननीती थी, पार पले के अंदर माक्स्वल को गेन्द बाजी देने की, छक्का पड़ा था, फिर चौका पड़ा था, और इसके बाद विकेट गिर गया था रोई शर्मा का, वही रनननीती मैथ्यू वेड ने यहां अपना ही, चौका पड़ा, फिर चक्का पड़ा, और अ आपने दो चौके, दो छक्के लगा, एकीस रन में आपने बीस बाउंडरी से कर लिए, आप लगातार हिट्स लगा रहे हैं, आपने रन कर लिए, आपने गैब निकालना है, लेकिन यह कहते हैं कि विकेट खरीद लेना, और यह उस्ट्रेलिया ने विकेट खरीद लिया, और जैसवाल की विकेट आउस्ट्रेलिया ने हासिल कर लिए, आउस्ट्रेलिया दो विकेट ले चुका है, बाइस दो विकेट के नुकसान पर यह तीसरा ओवर चलता हुआ, इस वक्त भारत के लिए अच्छे संकेत नहीं है, सुर्यकुमार यादव जो इबला लेकर नजर से विकेट दो चुकी है, यह अच्छा नहीं है, सुर्यकुमार यादव क्या फाइनलेक के एरिया के अलावा कहीं और नहीं खेलेंगे, 173 का स्ट्राइक रेट है, 111 इनिंग्स में 1841 रन, 15 हाफ सेंचिरीज, 186 से घड कर 173 आया है स्ट्राइक रेट, सुर्यकुमार टीम क्या रनीती अक्तियार करती है, क्योंकि फाइनलेक का इलाका, डीप स्क्वैर लेक का इलाका, वहाँ पर ये मार्क आउट करते हैं, बाउन्डरी इसके लिए, और ये बाल लेक्सम के बाहर किया भी गया थे, शॉर्ट अंगली गेंज, एक बार फिर से लिपाइट्स म आती भी गेंज को, स्क्वैर लेक की तरफ खेला, एक रन लेने का मौका, छोर बदला सुरिया ने भारत चौबिस दो विक्टो के नुकसान पर, यकिनन भारती टीम के बल्लेबाजी में तजर्बे की कमी है, लेकिन क्योंकि इन टी ट्वेंटी श्रिंखलाओं का बहत तो य भारत के लिए टी ट्वेंटी वर्लकप को लेकर बड़ा अच्छा बिल्डप होगा, अगला बॉल, इशान किशन, इशान किशन बिलकुल कहते हैं न कि अपनी क्रिकेट के बरक्स क्रिकेट खेलने हैं, आठ गेंदों पर एक रन बनाकर क्रिकेट खेलने हैं, बैटिंग कर हैं, चौविस दो विक्टो के नुकसान पर अगला बॉल, इस बार इस गेंद को आरे बल्ले से खेल दिया, लॉंग आप बांडे की तरफ एक रन मिलेगा, इस सिंगल की मदश से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत ने कर लिए 25 दो विकेट के नुकसान पर, भारत और ऑस्ट ले जाएंगे, और उसके बाद भारत की टीम जो है, वो जहाज से उड़ेगी, बड़ा लंबा सफर करेगी, पहुचेगी साउथ ऐफरिका, और दस दिसंबर को भारती टीम खेलेगी, पहला टी-20 मुकाबला, पच्चिस दो विक्टो के नुकसान पर, उस्ट्रेलिया के प किया, मौका नहीं दिया, बैंड ओफ को की वो परिशान कर सके, इस गेंड पर सिंगल आता हुआ, जैसन बैंड ओफ जिन्होंने पहला ओवर मेडन किया था, इशान किशन लगातार, आफ्टम के बार, गेंड को खेलने में नाकाम रहे थे, बीट होते रहे थे, गेंड बले टाइम फिकेट खेलते हुए, इस बात का ध्यान देना है, भारती टीम को उन गेंड बाजों को तलाश करना पड़ेगा, जिनके लंबे कद हो, भारत के पास क्लास है गेंड बाजी में, लेकिन वो हाइट नहीं, अगला बोल, बहुत ही उम्दा, 132 किलोमेटर की रफतार से गुड लेंड पर टपा खाकर गेंड उचल जाए और बल्ले के उपरी सिरे के उपर से उड़ती हुई विकेट कीपर के दस्ताने में पहुँचे, तो यहाँ पर हाइट का फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, रफतार नहीं लेकिन उच्छाल है, और हाइट जो गेंड को डीप स्कॉयल एक पर फील्ड किया गया, नैथन एलिस गेंड को फील्ड करते हुए एक रन लेने का मौका, नैथन एलिस चेंज आफ पेस के माहिर है, टी ट्वेंटी क्रिकेट दुनिया भर की फ्रेंचाईजी क्रिकेट खेलते हैं, अभी उनका आना बाकी है, 27 इस दो विक्टों के नुकसान पर, चौथा ओवर चलता हुआ, ओवर की चौथी गेंड, गेंड बाज बैंड ओफ, अभी तक बहुत किफायती गेंड बाजी की हैं उन्होंने, सामना करते हुए इशान किशन, बड़ी आकरमत क्रिकेट खेलते हैं इशान किशन, लेकिन प्रेदर किया, विकेट कीपर ने, बेंड ओफ, परिशान करते हुए, बाउंस से, लगातार बाउंस से, 2017 में, गोहाटी में, बेंड ओफ ने चार विक्टें हासिल की थी, एक कीशन देकर, और अपनी गेंड बाजी से परिशान किया था, तब शिखर धवन भी खेला करते लेक्सम की लाइन और इस गेंड को खेल दिया, फाइन लेक की जानिब एक रन के लिए, लगा कि 2019 में जब इस मैदान पर खेला था मैश, तब भी शिखर दवन इस टीम में शामिल थे, विराट कोली भी थे, रोई शर्मा भी थे, 28-22 विक्टो के नुकसान पर, चौथा पर चलता हुआ, सुरे कुमारिया दव दो रण बना कर, किशन चार रण बना कर, बैटिंग करते हुए, उस्ट्रेलिया और भारत के बीच ये पांच टी-20 मुकाबलों के श्रिंखला, जिसमें उस्ट्रेलिया के जो सीनियर क्रिकेटर हैं, ज्यादतर वो अपने देश लोका गया है, लेक्सम के बाहर, जोन में गेंद थी, और सुरिया ने पहुचाया, फाइनलेक के उपर से छेरन, बहुत लंबा हिट, बैंड ओफ, अचानक एक बहुत ही खड़ाब गेंद कर बैठे, ओवर की पांच गेंदों पर तीन सिंगल दिये थे, आखरी गेंद पर चक्का खा बैठे, और सुर्य कुमार यादव को टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने इलाके में गेंद मिली और उसे पहुचाया, उन्होंने बाउंडरी के बाहर, छेरनों के लिए, भारत चार ओवर्स के बाद, चोंतिस, दो विक्टों के नुकसान पर, भारत की दो विक शील भाई, जमशेद भी हमारे साथ हैं, प्रिया नेगी, कविता श्रिदर, प्रवीन कुमार, अरिंदम जी हमारे साथ हैं, शिव कुमार भाई में हमारे साथ जोड़े हुए हैं, आदित्या व्लॉग भी हमारे साथ, आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है, नय वर की तो किया जाता बाउंडरी लाइन से लगभग देड़ मीटर अंदर तब तक दौल करके दो रन पूरे किये इशान किशन ने और इन दो रनों के साथ इशान किशन पहुंचे च्छे की रन संख्या पर और भारत का स्कोर बढ़ता हुआ अब 36 रन दो विकेट के नुकसान पर मिट विकेट के दिशा में इस बार कामयाब हुए है और गेंद को स्टैंड पर भेज़ दिया च्छे रन के लिए जबरदस छक्का इशान किशन के बल्ले से मिडल और लेक्स्टम पर गेंदी थोड़ा सा शफल किया और इस गेंद को बहुती खुबसूरती के साथ उच्छ मिट विकेट के दिशा में छे रन के लिए बड़िया पिक अप शॉट इशान किशन के बल्ले से भारत का स्कोर छक्के के साथ बयालीस दो विकेट के नुक्सान पर और इशान किशन पहुँचे अब बारा की रन संख्या पर शॉन अबट दायने हाथ से ओवर दा विकेट ये गेंद और एक बार फिर से इस गेंद कौन साइड में उड़ाने का प्रयास लेकिन जमीनी रास्ते से इस बार गेंद गई फिल्डर भी डीप स्कोर लेग बांटरी पर ठीक स्कोर लेग अमपायर के पीछे मौजूद है एक रन सिर्फ लेने का मौका है इशान के पास औ और आपको जो शिकायत थी की कॉमेंटरी क्यों नहीं आ रही है वो कॉमेंटरी ना आने की शिकायत भी अब दूर हो गई है स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल इकबाल स्पोर्ट्स और क्रिकेट अनफोल्ड पर इस ओबर के अंगली गेंद के नोट आउट संभावता गेंद बल्ले का सिरा भी लेकर के गई हो और ऐसे में बहुत जादा कोई जोरदार अपील नहीं स्लिप में खड़े हैं स्टीवन स्मित पूर्व कप्तान माथिव वेड से उन्होंने बातचीत की और साफ तोर पर अंदरूनी किनारा लगा था सूरिया के लिए और इसमार सूरिया ने इस गेंद तो फ्लिक किया उन साइड में ओफ दे टोज गेंद मिट्विकेट बलंडर के बहार चैरन सूरिय कुमार यादव अपने उस पुराने रंग में दिखाई दे रहे हैं शुकर है कि अमदाबाद वाली पीछ नहीं है अगर अमदाबाद वाली पीछ होती तो शायद स्वचंद होकर अपने शॉट्स को ट्रस्ट नहीं कर पाते और यहाँ गेंद बिलकुल सही पेस के साथ बल्ले पर आ रही है और ऐसे में लेक्स्टम पर गेंद मिली उसको चाल दिया चैरन के लिए भारत उनन्चाज दो विकेट के नुकसाद पर पांच में ओवर के अंतिम गेंद के साथ शॉन आबट सामने है सूरिया एक स्लिप के साथ ये गेंद लेक्स्टम के बाहर वाइड बॉल का इशारा एक अतिरेक्तरन भारत को भारत के पचास रन पूरे इस अतिरेक्तरन के साथ ही चार दशमलाव पांच ओवर में भारत ने पचास रन बनाये हैं रनों की रफ्तार भारत की चार दशमलाव तीन चार की और रिक्वाइड रेट दस दशमलाव चार आट की यनि की बहुत जादा फासला नहीं है जिस रन गती से भारत को रन चाहिए उसी रन गती से रन बन भी रहें एक्यानवे गेंदों पर भारत को 169 रच चाहिए अभी आठ विकेट शेश है भारत के पास सुरिक कुमार यादव इशान किशन की जोड़ी मैदान पर है रिंको सिंग जैसे बल्लेबाज का आना बाकी है तिलक वर्मा जैसे बल्लेबाज का आना बाकी है और आज त जाएंगे गेंद बाउंडर के बाहर 4 रन शांदार ओवर रहा ये भारत के लिए 20 रन आए इस होवर में 5 ओवर के बाद भारत का स्कूर है 54 दो विकेट के नुकसान पर सूरिया 18 पर इशान किशन 13 पर और शान अबट का पहला ही ओवर खासा महंगा रहा यहां पर जिसमें उन्होंने 20 रन खर्च किये आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है इकबाल स्पोर्ट्स और क्रिकेट अनफोल्ड पर मित्रो वीडियो को लाइक करते रहें लाइक की संख्या कम नजर आ रही है और जिन दो साथियों ने चानल को सबस्क्राइब नहीं किया है वो सबस्क्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबालें कमल सिंग हमारे साथ हैं राजु शर्मा जी इंडियन गेमर स्वाती हमारे साथ जुले हुए हैं बहुत बहुत स्वागत है आपका भी आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को सबस्क्राइब भी करते रहें नेवर की शुरुवात होने जा रही है और क्या जेसन बैरंडॉफ ही गेनबाजी का सिलसिला जारी रखेंगे इस छोर से शिंगल्स के साथ महुँचे अब 14 की रंसंख्या पर भारत को लगतार इसी तर से बल्लेबाजी करनी होगी अगर भारतीय टीम इस मुकाबले को जीतना चाहती है और सुर्य कुमार यादों से बेतर कौन हो सकता है भारत की नईया को किनारे लगाने के लिए जिस तरह कि वो बैट्समेन हैं मैच का रुख पलट सकते हैं और इस मुकाबले में इस पिच ने इस बात का संकेत तो दिया है कि थुरू दे लाइन भी आप शॉर्ट्स खेल सकते हैं सुर्य कुमार यादों अगली गेंद का सामना करेंगे नैथन एलिस ये बड़े खीच पैदा करने वाले गेंदबाज हैं कि रफ्तार में लगाता और तब्दीली कोई एक गेंद ऐसी नहीं होती जो दो बार वो कर दें कभी धीबी कभी तेज कभी उससे धीमी कभी उससे धीमी कभी उससे तेज अचानक से तबदीलिया करते हैं भारत ने पांच छक्के और तीन चौके लगाएं भारती ये बलेबाज ये शस्वी ने शुरुबात तेज की थी लेकिन उसको केरी फॉरवर्ड नहीं कर सके है अलां कि भारती टीम की रनों की जो गती है वह बहुत अच्छी चल रही है दो विक्टेज जरूर आउट हुई है लेकिन रनों की रफ्तार अच्छी रही है उस्ट्रेलिया जिसने पांच दश्मलों दो और में 36 किये थे एक विकेट पर भारत ने 55 कर लिए हैं ये फरक है क पगल से गेंट बाउन्डी ल मैंड के बाहर 4 रण विकेट कीपर और शinea है कि ये फांड़ी के बीच से गेंट को निकाला गेंद की गई थी इसलिए कि शॉट फांड के फिल्डर के हाथ में कैच कराएंगे लेकिन इतना फांड खेल दिया सूरिया ने कि गेंड करते हुए भारत की तरफ से जवाबी कारवाई चर लही है अगला बॉल इस बार ओस्टम की लाइन तेज गेंद और इस गेंद को मिड़ान की तरफ ड्राइव किया फिल्डर के हाथ गेंद और कोई रण नहीं मिलेगा उनसट दोविक्टो के नुकसान पर भारतिये टीम इस म सक्षमन इस टीम के हिट कोच है उनसट दोविक्टो के नुकसान पर भारती टीम का स्कोर है छटा ओवर चलता हुआ सुरे कुमारिया दफ फास बॉलर्स के खिलाफ एक सो नब्बे का स्ट्राइक रेट पैट्स में आती भी गेंद को फलिक कर दिया गेंद जाती हुई काउ कॉर्णर की बगल से मिट्रिकेट बांटे के बाहर चार रान एक और चौका तेरसर दो विक्टो के नुकसान पर डाल डाल और पात पात वाली क्रिकेट चल रही है भारत और ऑस्टेलिया को कैच अप कर रहा है और सुरे कुमारिया दफ जैसे ही टी ट्वेंटी क्रिकेट आ जाने लगते हैं वो रंग वापस आ जाता है जिस रंग की तलाज भारत को वंडे क्रिकेट में भी रहती है और की आखरी गेन के साथ नैतना इलिस चले दो चौके इस ओवर में पढ़ चुके है इस बार क्रॉस बैटिट शॉट खिलने की कोशिश बले का किनारा गेन सूरिया बार गेदो में 26 दो चौके तीन चौके यानि 26 में से 24 रं बाउंडरी से लगाए इशान किशन ने एक चौक का लगाया 14 रं 16 गेदो में पहला ओवर मेडन खेल गए थे उसके बाद रिकावरी वो भी कर रहे है नैतनल इसके पहला ओवर 9 रं देते हुए वो नजर आए भारत को अब जीतने के लिए 24 से गेदो में 146 बनाने है लेकिन जिस तरह से भारती टीम अभी तक रन बना रही है भारत के लिए ये लक्ष बहुत मुश्किल नहीं होने वाला है अगर इसी तरह से अगले 5 और भारती टीम बैटिंग कर ले 10-11 और तक इसी तरस से इन परिद्रिश में हलाकि रिंकु सिंग टीम में शामिल है नीचे आने वाले हैं लेकिन आस्ट्रेलिया के खिलाफ इतना असान नहीं होने वाला है और ऐसे में तन्वीर सांगा की वापसी हो रही है 21 साल के भारती मूल के खिलाडी है तन्वीर सांगा राइट आम लेक ब् रन पूरा किया और इस एक रन के साथ इशान किशन पहुंचे 15 पर और भारत का स्कूर 64 दो विकेट के नुकसान पर तन्वीर सांगा भी आस्ट्रेलिया की वर्ल्ड कप विनिंग टीम का हिस्सा रहे ये बात और है कि तन्वीर सांगा को खिलने का मौका नहीं मिला आडम ज इस विकेट टेकर रहे एडम जांपा शमी के बाद वर्ल्ड कप में इस ओवर की अगली गेंद के साथ तन्वीर सांगा सामना करेंगे सूरी कुमार यादव लेक्स्टम पर गेंद एक अदम आगे निकाला इस गेंद को कलाईयों का प्रयोग करते हुए मिड विकेट के दि स्पिन गेंद बाज ये गेंद लेग ब्रेक बोलर और इस बार इसान किशन ने इस गेंद को घूम के मारा गेंद जा रही एक काओनर की दिशा में लेकिन лांग ओन के फिल्डर ने पहले से ही अंटिसेपेट किया और इस गेंद को जा करकर माथियू वेड के दस्ताने में ये गेंद और इस बार सूरिया ने इस गेंद को पैडल स्वीप किया गेंद जा रही है लॉंग लेग बाउंडरी की और फील्डर महा मौझूद थोड़ी सी फंबल जरूर हुई बाउंडरी पर लेकिन उसका कोई बहुत जादा विपरीत प्रभाव देखने को नहीं मिला सि सूरिया पहुंचे अब 28 पर भारत 67 दो विकेट के नुकसान पर साथवा उवर पारी का चल रहा है टॉस जीता भारत ने पहले गेंद बाजी चुनी उस्ट्रिलिया ने निर्धारित 20 ओवर्स में 208 रंड बनाये तीन विकेट के नुकसान पर आज बेतरीन बलेबाजी की बलेबाज जोश इंगलिस ने शतक बनाया अगली गेंद और इस बार लेक्स नमपर छोटी गेंद हवा में खेला लेकिन ठीक फिल्डर के पहले गेंद टपाखा गई रिसमत वाले इशान किशन की थोड़ा सा गेंद और एलिवेट होती तो सीधे फिल्डर नेथन अलिस के हाथों में गेंद चली जाती लेकिन किसमत वाले रहे कि नेथन अलिस जो की डीप स्क्वेर लेक बाउंडरी पर फिल्डिंग कर रहे हैं उनके ठीक सामने गेंद टपाखाई और एक रन मिल गया इशान किशन को किशन पहुंचे 17 पर भारत का स्कोर अलसठ दो विकेट के न इनान से और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ भारत का 79 रन दो विकेट के नुकसान पर सूरिया है 29 पर और इशान किशन 17 रन बना कर बल्ले बाजी करते हुए आप लोग वीडियो को लाइक करें दोस्तो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा लें यो यो भाई हमारे साथ लगातार जुले हुए हैं प्रिया नेगी हैं कविता शृधर जी हैं अमन हमारे अधित्य जी हमारे साथ हैं बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करते रहें दोस्तो इस वक्त साथ ओवर में भारत ने बनाए हैं 69 रन दो विकेट के नुक्सान पर जे शान किशन ने बेतर बल्ले बाजी की उनके खिलाफ नेवर की शुरबाद जेसन बेरन डॉफ दाइने बाया हाथ से ओवर दे विकेट पहली गेंड सूरिय कुमारी आदव के लिए आफसनम के बाहर ये गेंथी थुरू दे लाइन इस गेंड को ड्राइब किया गेंड जार एक ओवर का खेल हुआ है भारत की तरफ से रनो की रफ्तार बहतरीन रही है सुरिया 31 16 गेंडो में बहुत अच्छे निज़ों आ रहे हैं बैटिंग करते हुए किशन ने उनीस गेंडों में सत्रह किये बारत को 209 रनो का लक्ष है और ऐसे में नैथनेर इसकी जगहें पर जैसन बैंडॉफ आगे हैं के इंबाजी करने के लिए जिन्होंने दो ओवर्स किये हैं और इस वक्त अपने तीसे ओवर में के इंबाजी करते हैं बाहर एक नारा विकर्ट की बगल से के बाहर चार वान फुल पिच्छ डिलिवरी आफ्टम के बाहर ड्राइव के लिए अपतान मेथी वेड ने डाइव लगाई गेंद उनके गलव्स के बहुत करीब से आख से खेलते हुए सूरिया भारत पचप्तर दो विक्टों के नुकसान पर खेलना चाहते थे कवर्स के उपर से लिफ्ट करना चाहते थे बारी किनारा मेथी वेड की फुल एंड डाइव लेकिन गेंद उन से दूर थी ये कहें कि कैश था तो ये ज्यात्ती होगी विकेट कीपर के साथ और एक बाउंडरी मिलती हुई सूरिया सत्र गेंदों में 35 रन बना कर बैटिंग करते हुए तिरपन रनों की साज़दारी 30 गेंदों में हुई है सूरिया भारत 75 ओवर के 30 गेंद इस गेंद को डाउं दे ग्राउंड खेला लॉंग आफ के तरह फिल्डर मौजूद एक रन लेने का मौका भारत का इसको रोगया 76 दो विक्टों के नुकसान पर अब जीतने के लिए भारत को चाहिए 75 गेंदों में 133 रन रिक्वाइड रेट अभी भी भारत के लिए साड़े 10 रन पर ओवर का है और भारत का रन रेट चल भी रहा है 10 सवा 10 रन पर ओवर का तो भारत इसी गती से खेलता रहा तो ये मैच जीत जाएगा और विशागा पटनम के इस मैदान पर दर्शकों का जो उनमाद है जो भीड है वो ऐसा नजर आ रहा है कि फुल हाउस है टी ट्वेंटी क्रिकेट को लेकर जमा हुए तमाम लोग अगला बॉल फुल पिच डिलिवरी इस गेंद को बैक टुद बॉलर केला विकेट की अब गेंद बाज अपने फॉलो त्रो में गेंद को रोकने में कामियाब नहीं हुए और उन्होंने पलेट कर देखा कि गेंद तर्ज से रन आउट करने का यह वो मैदान है जहां भारत का पिछला मुकाबला जब होना था तो बारिश हो गई था और बारिश की वज़े से वो मैश धुल गया था शायद निदलेंड के खिलाफ था वो मैश इसी मैदान पर और भारतिय टीम अब लोटी है टी-20 मुकाब खिले के साथ अगला बॉल आफ्टम के बार टॉप एज गेंड हवा में दोर कर आए फिल्डर में दूर रह गई गेंड फाइन लेक्स से दोड़े थे शान एबट सूर्य कुमार यादव ने ये शॉर्ट खेला टॉप एज लगी शान एबट ऐसा लगा कि सौ मिटर की स्प बॉल पर थोड़ा बे अकल नजर आए सूरिया गेंड टॉप एज लेकर बहुत देर तक देखने वालों का दिल उनके मूह तक आ गया था कि सूरिया लगता है बचेंगे नहीं अगला बॉल इस गेंड को पुल किया इशान ने मिट विकेट की जानिब एक रन लेने का मौक एक बार फिर से भारत के लिए बहतर ओवर दस रन इस ओवर से आते हुए आठ ओवर्स के बाद उन्यासी दो विक्टो के नुकसान पर हमरे साथ शिफ कुमार हैं शाजू लिटल बॉय हैं संदीब कुमार हैं सारा खान हैं प्रिया नेगी हैं मुहमद इश्राक हैं अप्पा चौदरी है हमारे साथ हरी शंकर सकसेना है आप सभी का बहुत स्वागज है दोस्तों एक बहुत रोमांचक मुकाबला ये बन गया है ऐसा नहीं कि दो विक्ते भारत की गिरी तो उसके बाद दो विक्ते और गिर गई हैं भारत का रेट कमोड़ा भारत बिलकुल मैच कर रहा है आठ में 89 कर लिए हैं और भारत का टार्गेट है दर असल कि 10 में 100 कर लिए जाए और बाकी के दस में जो बचे हुए रन हैं वो कि जाए अगर भारत दो विकेट पर दस में सौ कर ले तो फिर भारती टीम इस लक्ष को हासिल करने में बहुत पीछे नहीं रहेगी और अगर सूरिया इसी तर से खिले तन्वीर सांगा आगे हैं गिनबाजी के लिए पहला ओवर तो छे का था ये छे का ओवर नहीं जाएगा इसमें छक्का पढ़ने वाला है और पहले गेंट को स्लॉक कर दिया डीप मिट विकेट पर गोली की रफतार से गेंट को फील करने में नाकाम शौन एबट गेंट चले गी बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए ये ओवर छे का नहीं होने वाला है भारत दस में सो रनों को पार कर सकता है तिरासी हो गया इसकोर दो विकेट के नुक्सान पर तन्वीर सांगा टीम का नमा ओवर लेकर हाजिर हैं पहले बाल जिसको स्लॉक किया था दूसरा बाल लेकर चले तन्वीर और इस बार इशान किशन ने लेस्ट कर दिया गेंट मिट विकेट बाउंडरी के बाहर चार रन बाक टो बाक हिट गेंद बाउंडरी के पार तन्वीर को बाए हाथ के बल्लेबाज ने लपेट लिया और लपेट कर मारा तो मिट विकेट के बाहर गेंद छेरनों के लिए भारत नवासी दो विक्टो के नुक्सान पर ऐसा लगता है कि दस में भारत एक्स को दस कर लेगा जी है बिल्कुल जिस रफ्तार में बल्लेबाजी हो रही है और खास्तों पर तन्वीर सांगा को पहले ओवर में ऐसा लग रहा है कि सांगा को पहले सांगा को सुंगा एसास किया पहले ओवर में इसके बाद देखा की ठीक है अब तुम्हें बताते हैं अगली गेंद और एक बार फिर से इस गेंद को इशान किशन ने उसी दिशा में उचाला और एक बार फिर से गेंद वही रिजल्ट देती हुई एक और छक्का अलाकि बाउंडरी चेक की जा रही है लेकिन ऐसा लग रहा है कि गेंद बाउंडरी के उस पार गिरी है इशान किशन तन्वीर संगा को साप सुंगाते हुए बेतरीन बल्ले बाजी शानदार तरीके से पहली तीन गेंदें और तीनों पर ही हमलावर नजर आए हैं इशान चक्का है ये छे रनों का इशार आमपायर का पिचानवे दो विकेट के नुकसान पर भारत शिव कुमार भाई कह रहे थे दस ओवर में सो रन चाहिए ये लिजे नवे ओवर में ही भारत सो के पार चला जाएगा ऐसा लग रहा है तीन गेंदें बागी हैं अभी भी इस के अगली गेंद के साथ तन्वीर सांगा दाइने आद से ओवर द विकेट ये गेंद इस बार आफस्टम से बहुत ज़ादा बहार ये गेंद वाइड बॉल का इशारा दिशा से भटक गए साफ़त और पर इस युवा गेंद बास के उपर प्रेशर दिखाई दे रहा है ए अगर दोनों के बीच में गेंद जाती तो चौका मिल जाता कोशिश भी वही थी इशान की लेट कट किया था लेकिन सीधे गेंद फिल्डर के पास पहुँची और बड़े खफा नजर आए अपने आप से इशान की शनकी ये तो शर्तिया चौके वाली गेंद थी इस ओवर की अगली गेंद और इस बार इशान ने इस गेंद को सीधे बल आड़े बल्ले से ड्राइब किया गेंद जा रही है लोंग आफ के दिशा में एक रन दोन कर पूरा किया इशान ने इशान पहुँचे 36 पर और भारत का स्कोर 97 दो विकेट के नुकसान पर रनों की रफतार अब रिक्वाइड रेट से उपर चली गई है जितने रन भारत को प्रती ओवर चाहिए उससे जादा रन बनने लगे हैं अब और यहां एक बढ़िया उर्जा का संचार दर्शकों में भी देखने को मिल रहा है इस ओवर की आखरी गेंद के साथ तन्वीर सांगा सामना करे मिड विकेट की दिशा में काउ कॉर्डनर के आज पास खेल दिया एक रेंडित मिनान के साथ पूरा किया और इसके साथी ओवर समापत हुआ नवा नौ वरों के बाद भारत का स्कोर है ठानवे दो विकेट के नुकसान पर सुर्य कुमार यादव हैं 38 पर महज 20 गेंदो का उन्होंने सामना किया है और इशान किशन है 36 पर 26 गेंदो का सामना किया है सुर्या ने 4 चौके 2 चक्के लगाए हैं जबकि इशान ने 1 चौका और 3 चक्के लगाए हैं अपनी पारी में आप सभी साथियों का बहुत-बहुत स्वागत अभिनंदन इकबाल स्पोर्ट्स और क्रिकेट अनफोर्ड पर साथियों आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और जब सब्सक्राइब का बटन दबाएं तो बेल आइकन भी जरूर दबा लीजिएगा या आपका अपना चैनल अब यहाँ पर कॉमेंटरी का जो फाटक है वो खुल चुका है पहले कॉमेंटरी नहीं आ रही थी वर्ल्ड कप के दोरान लेकिन अब वो जो फाटक गिरा था वो फाटक उट चुका है जैसे रेल्वे ट्रैक पर फाटक लगे होते ना ट्रेन आने वाली होती है तो वो वर्ल्ड कप की ट्रेन थी जो गुजर चुकी है और अब जो आवागमन के लिए रास्ता है वो बिलकुल साफ है जो यहां और यह आवागमन यूहीं चलता रहेगा ट्रैफिक जाम नहीं होगा इस बात की हम अमीद करते हैं अन्ठान वे दो विक्टो के नुकसान पर भ वो भारत बिलकुल नेक टो नेक फाइट देता है वो नौ में अन्ठान वे कर लिए भारत ने और यह दसमा ओवर है अंगुठे में कुछ चोट आई है हाथ में इशान किशन इस वक्त पेन प्रिलीविंग स्प्रे करते हुए अपने हाथ पर खुबसुरत नजारे वाले हैं वो अपने मुबाइल फोन्स की जो लाइट है लेड लाइट से वो जलाते हैं और इससे एक अलग सा समा बनता है मैथ्यू वेड विक्टो के बीचे थोड़े परशान हरशा हैरान नजर आते हुए और इशान किशन सुरे कुमार यादव की जो जो जोड़ी है जो नहीं मुश्किल होता रहेगा 76 रनों की पार्टनर्शिप ये दुनों कर चुके हैं 49 गेदों में और अब एक बार फिर से शान एबट जिन्होंने एक ओवर किया था 20 रन दिये थे अपना दूसरा ओवर लेकर टीम का दस्वावर सामने सूरिया पहला बॉल लेकर चले और जैन को गाइड किया, तर्ड मेंड की तरफ डाइव लगा कर गेंड को रोका गया, शॉट टर्ड मेंड की पोजिजन पर फिलर थे तन्वीर गेंड को रोका एक रन भारत निन्या 95 दो विक्टो के नुकसान पर औस्ट्रेलिया अकलौती ऐसी तीम है जिसने वर्ल कब जीता है T20 World Cup जीता है World Test Championship जीती है Champions ट्रॉफी जीती है क्या नहीं जीता मुझे लगता है कि भारत अगर World Test Championship की ट्रॉफी जीत ले तो भारत भी वही टीम हो जाएगी सिर्फ वही है दो बार final पहुची है भारत और दोनों बार हार गई है एक बार न्यूजलेंड से एक बार ऑस्ट्रेलिया से निन्यानवे दो विक्टो के नुक्सान पर शौन है पर अगला बॉल लेकर आस्टम के काफी बार इतना तेज शॉट लगाने की कोशिच की बल्ला से छूट गया इशांड के और यह वाइड बॉल का इश चैंपियन सत्ता सी निन्यानवे दो हजार तीन, दो हजार साथ, दो हजार पंद्र है, दो हजार तेज़, पिछले वर्ल कप एक एक वर्ल कप के ब्रेक देकर ऑस्ट्रेलिया जीतता रहा है अगला बॉल, ऑस्टम के बाहर एक बार फिर से वाइड बॉल होनी चाहिए, जेह की एक वाइड की लाइन के उपर से, लेकिन नितिन मेनन ने दिया है, तो कुछ सोई समझ के दिया होगा, एलीट पैनल वाले अंपायर है, वो रोहन पंदित नहीं है, जो डॉमेस्टिक क्रिकेट के अंपायर है, और शॉन एबट को उन्होंने समझाया भी, अगला बॉल, जिलेवरी डाउन दे ग्राउंड ड्रिल किया, लॉंग ओफ पर गेंद को रोका जाएगा, लेकिन दो रन लेने का मौका है, डाइव लगा कर गेंद को रोका, बैंड ओफ ने दो रन ले लिए बल्लेबास इशान किशन, बैंड ओफ नहीं बलके यहां पर, मेरा खाल से ऐसे मुल्क हैं, जिनका कद बहुत लंबा बहुत ऊचा नज़र आता है, अगला बॉल आस्टम के बार इस गेंद को कट किया, पॉइंट की तरफ एक रन के लिए इशान किशन ने, इस बार धीमी रफतार की गेंद, शान एबट लगातार इस ओवर में रफतार जो है उन्ह गेंदों में, अभी भी तीन गेंदे बाकी हैं, और स्ट्राइक पर है सूरिया, सूरिय कुमार यादो, 49 तरन 21 गेंदों में, भारती टीम के कप्तान, जैसे ही भारती टीम के कप्तान अनाउंस हुए, जो वेब पोर्टल पर नएने उभरते हुए, क्रिकेट पोर्टल्स है वो एक सवाल लेकर पैदा हो गए, अगला बॉल इस गेंद को स्कूप किया, और तन्वीर सागा के आगे गेंद डिप करती हुई, डाइव लगाई, गेंद को कैश तो ना कर सके, लेकिन बाउंडरी जाने से रोका, सूरिया एक बार फिर से आग से खेलते हुए, कैश ड्र तन्वीर आगे बढ़े, गेंद डिप हुई, और टपा, तिन-चार इंच आगे गेंद टपा खा गई, तन्वीर सांगा के, और ऐसे में अपनी बॉडी जोकी ये चौका बता है, वाइड बॉल एक और आती हुई, भारत का स्कूर 106, दो विक्टों के नुकसान, पर तो अंडिया, इस्कीम आफ तिंक्स से हो गए हैं बार, एंड आइ थिंक कि ये हिट्स लेने की जो कोशिश है, ये इन वेबसाइट्स को एक लॉंग करियर के रूप में अगर देखना है, तो शायद उनका करियर बड़ा शौट हो जाए, उनको हिट्स जरूर मिल जाएंगे, लेकिन क्रेडिबिल्टी चली जाएगी, और ऐसे में इन चीजों का खयाल करना पड़ेगा, हार्दिक इंजर्ड हैं, वो फिट होकर आएंगे तो वो बाई डिफॉल्ट, टी ट्वेंटी के मुझे लगता है कि खिलाड़ी नहीं, कैप्टन भी हैं, एक सुच है, दो लिया की तरफ से निकल गया, तीन वाहिट्स करने के बावजूद भी, शौन एबट एक बढ़िया ओवर कर बैटे, और भारत एक सुच्छे दो विक टोके नुक्सान पर दस ओवर्स की गेंदबाजी के बाद, बैतरी इन ओवर्सी की है, शौन एबट ने पहले ओवर में 20 भी अपने उपर आने दिया नहीं है, और एक और चीज जो यहाँ पर नजर आ रही है, इसकी हालत जो है, वो खराब नजर आ रही है, क्योंकि वक्त के साथ चीजें जो है, धीमा पड़ रहा है, और ये एक चिंता का कारण जरूर है, लेकिन देखते हैं, जब तक हैद जान तो ऐसे देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन इतना जरूर है कि ऑस्ट्रेलिया के सामने भारती टीम खड़ी हुई है, और खड़ी होकर के भारती टीम ने चालिंज तो किया है ऑस्ट्रेलिया को कि ठीक है हम वोल्ल कप हा रहे हैं, हमने आप के सामने घुटने टेके थे, ले लेकिन ये अलग फॉर्मैट है आपने 308 रंट ठोक दिये हैं ये बात ठीक है ये भी बात मंजूर है लेकिन जब हमारी बल्ले बाजी की बारी आएगी तो हम भी वो जोहर दिखाएंगे और अभी तक जो भारत की बल्ले बाजी रही है वो बहुत माकूल बल्ले बाजी आप क हैं कि हम से गलती हुई है हम मानते हैं लेकिन हम गलत आदमी नहीं तो वो भारती टीम है कि वो एक दिन ओफ रहा लेकिन ये भारती टीम की क्रिकेट खेल सकती है और 200 8 रन करने के बावजूद ऑस्ट्रिलिया को कहते हैं ने कि भारती टीम is giving a run for the money और इस वक्त 10 overs के बाद भारती टीम आस्टेलिया से आगे निकल चुकी है एक विकेट भारत का जादा गिरा है भारत के खिलाफ आस्टेलिया का दूसरा विकेट 101 पर गिरा था लेकिन भारत रनों की रफतार बहुत अच्छी maintain कर चुका है दस रन पर उवर से जादा भारती टीम स्कोर कर रही है सूरिया 40 किशन 49 रन बना कर बल्ले बाजी कर रहे हैं और ये तोनों की जो partnership है ये मैथी वेट को बिलकुल रास नहीं आ रही है तो ये जो ड्रिंक्स के दौरान बाचीत तो हुई होगी कि क्या करना है क्या नहीं करना है ये ड्रिंक्स बेक किस के लिए जादा फायदे मन्द होगा एक बार फिर से खिला ली तयार सूरे कुमार यादव स्ट्राइक लेने के लिए एक सो तीन ड़नों की जरूर साठ गेंदों में जिस तरह से ये दुनों खेल रहे हैं अगर सूरिया की चली और सूरिया खेलते रहे तो ये साठ गेंदे जादा हो जाएंगी याने की गेंदे बच जाएंगी और भारती टीम ये मकाबला जीतेगी मारकस को गेंद थमाई गई है जिनको पहला ओवर दिया गया था 12 रन उनों ने दिये थे पहले ओवर में वो अपने कोटे से दूसरा ओवर लेकर आएंगे बैंड ओफ ने 3 ओवर में 19 किये अच्छी बात ये है कि भारत के लिए कि बैंड ओफ के पास सिर्फ एक ओवर बचा हुआ 106 दो विकेट के नुकसान पर हलां कि भारत के पास बैटिंग अभी आना बाकी है रिंकु सिंग दे निवेस्ट फिनिशर इस टी ट्वेंटी की जो ब्रीड है उसमें शामिल हुए है और पिछले दिनों जो टी ट्वेंटी मुकाबले खेले गए डॉमेस्टिक क्रिकेट में उन्होंने बहुत शानदार प्रदशन किया तमाम सुनने वालों का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत हार्दी का भी नंदन स्वागत वेलकम अभी वादन स्वी कार करें भारती ये बल्ले बाजी शानदार चल रही है एक सुच्छे दो विकेट के नुकसान पर एक ग्यारवे और के शुरुआ पहला बॉल आफ्टम के काफी दादा बार था गैप से निकालने की कोशिश शार थर्ड मैन और बैकवर्ट पॉइंट के बीच से निकालने की कोशिश सुर्या ने एक वाइड बॉल खेल दी अगर ना खेलते तो वाइड होती इशान किशन की तरह लेकिन खेल बैठे ये प्रविर्ति होती है बल्ले बाजों की गेंट को छोड़ना नहीं चाहते है और ये लूज बॉल था जिस पर कोई रग नहीं मिला बहराल दूसरे बॉल के साथ अपने बॉलिंग के निशान पर मारकस स्टॉइनिस सामने सूर्य कुमार याद आओ टी टुएंटी क्रिकेट का सीजन लॉट आया है करीब दो महीने पचास होवर की क्रिकेट चली वर्ल कप चला इस गेंट को लिफ्ट किया खेलना चाहते थे फाइन लेक पर गेंट गई थर्ड मेंट की तरफ और मुस्कुराते वे स्टॉइनिस गेंट बाउंडरी के बाहर एक टपे के बाद चार रन मेर्थिव वेट के भी चेहरे पर मुस्कुराट खेल रहे थे फाइन लेक पर गेंट उनके शायद गलव्ज में टकराई जो यहां गलव्ज में टकराकर चली गई शॉट थर्ड मैंट के उपर से चार रनों के लिए बाउंडरी 110 दो विकेट के नुकसान पर अगला बॉल औस टप के बार इस गेट को उचलते हुए पॉइंट की तरफ से गेट को खेला एक रन लेने का मौका भारत 111 दो विकेट के नुकसान पर सूरिया 45 के शन 49 रन बनाकर बैटिंग करते हुए आप तमाम सुनने वाले हमारे साथ मुनीर हैं, हमारे साथ प्रिया हैं, पूनम हैं, मार्मिक हैं, सना हैं, नाजिश हैं, कमलेश हैं, धर्मराज जी हैं सभी का बहुत स्वागत है भारती टीम क्या जवाब दे रही है बैतरीन बल्लेबाजी विशा का पटनम के इस मैदान पर जाओं ऐस्ट्रेलिया को इस वक्त मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है बारकस टॉइनिस के हाथों ऐस्ट्रेलिया एक विकेट की तलाश में ओवर का चौथा बॉल लेकर अपने बॉलिंग के निशान से दोड़े सामने है इशान आफस्ट्रम के बाहर वाइड यॉरकर इस गेंट को ड्रिल कर दिया पॉइंट की बगल से गेंट जाती हुई स्विपर मौझूद एक रन देने का मौका सिंगल की मदद से भारत 112 दो विक्टो के नुकसान पर इशान भी पहुँचे 40 पर इस ओवर के गेंट बाजी कर रहे हैं मारकस 56 गेदों में 97 विरनों की जरूरत है भारत के पास आठ बल्लेबाज आने को हैं जिनमें तिलक वर्मा भी है जिनमें रिंकु सिंग भी है अक्षर पटेल भी है सूरिया और इशान किशन तो बैटिंग कर ही रहे हैं एक सो बाई दोविक्टों के नुक्सान हो नोसे पालिक्स बनाकर 25 गेदोवे स्विपर कवर बाउंटरी पर ठटमें बाउंटरी पर फाइनलेक बाउंटरी पर लॉंग बाउंटरी पर डिप मिl practices बाउंटरी पर सूरिया कुमार यादव के मारकस आफस्टम के बार इस गेंद को कट किया कवर्ज में गेंद जाती हुई एक रन लेने का मौका लेक्साइड को पैक किया जाता है और आफसाइड के इलाके में सुर्या कुमारियादो को गेंदे खिलाई जाती है ताकि वो fine leg के अलाके को target ना कर सके सुरिया का खौफ है fine leg को लेकर long leg को लेकर deep square leg को लेकर इशान किशन के लिए deep mid wicket boundary पर deep cow corner पर एक filter है long on long off boundary पर एक filter super cover इस वक्त boundary पर patrolling करता हुआ over की आखरी गेंद के साथ खौबसूरत मैदान बहुत बेहतरीन मैदान मारकस अगलंग बॉल और अस्टम के बहुत जादा बाहर एक wide ball बेहद wide ball भारत को एक रण का और फाइदा मिलता हुआ रण की गती बढ़ती हुई रफ्तार में एक रण का इजाफा 95 जरुवत है 55 गे दे आणा बाकी है भारत के लिए यह मुकाबला धीमे धीमे भारत के लिए आसान और अस्टेलिया के लिए मुश्किल होता हुआ उस्टेलिया को पता है कि एक दो विक्टे निकल जाएं तो इस मैच में वापसी की जा सकती है सुनिल कनोजिया कहते हैं वरकिंग इन दुबाई लिसनिंग यूर कॉमेंटरी इकबाल सर हाउ अर यू वी आ फाइन थैंक यू सुनिल कनोजिया जी शॉट पेज गेंद आफटम के बाहर धीमी रफतार पॉइंट की तरफ खेला रन लेना चाहते थे इशान लेकिन इस गेंद पर कोई रन नहीं ओवर फिनिश होता हुआ आठ रन इस ओवर से आए ग्यारा ओवर्स की गेंद बाजी मुकमल हो चुकी है और ऑस्टेलिया के खिलाफ भारत 104 रन बना चुका है दो विकेट के नुकसान पर हमारे साथ अनिल कुमारी जी है अंजली कुमारी जी है इंडिया वाले ब्लू हर्ट भेजें और ऑस्टेलिया वाले येलो ओके जी प्रमोज जैसवाल जी है फाइनल में सूरिया को क्या हुआ था ये बस ब्रेन फ्रीज हो गया था सूरिया वो काम न कर सके और ये होता है बड़े मुकाबलों में कई बार प्रेशन फाइनल कहिलते हुए अबने देखा है 2003 के विशो कप के फाइनल में जहीर खान की बात होती है गेंदवाजी को लेकर लेकिन जवागल शिरनाथ भी एक सीजन केमपेनर भी आफ ट्रैक हो गये थे दस में 87 दे गये थे वो हो जाता है फाइनल में कई बार अच्छा किलते हुए भी आप ट्रैक से जो है उतर जाते हैं सहीद अश्रफ हमारे साथ जमू कश्मीर से आकाश गौतम नस्रे आलम भी हमारे साथ है अगला बॉल लेकर अगले वर्क के शुरुवात नैथन एलिस पैट्स में गेंथे फ्लिक कर दिया फाइनल एक पर फिल्डर तैनाथ किया हुआ है ऐसे में एक रंस से जादा नहीं मिलेगा भारत को 150 दो विक टोके नुकसान पर भारती टीम का स्कोर है नैथन एलिस गेंदाजी करते हुए जॉश इंगलिश ने आज आस्टेलिया की तरफ से एक बहुत ही दिलफरेब इनिंखेली सैकड़ा लगाया सेंचरी की और हलाकि जिस तरह से आस्टेलिया ने बैटिंग की थी आस्टेलिया दो सो पच्चिस के पार जाना चाहिए था मुगेश कुमार के आखरे ओवर ने आस्टेलिया को बहुत डेंट किया क्या वो भारत के लिए फाइदे मन साबित होगा अगला बॉल धीमी रफ्तार आफ्टम के बाहर तेज बल्ला चलाया लेकिन गेट बल्ले पर आई नहीं मिड़ॉफ का खाली इलाका था वहाँ पर गेट पहुंची एक रन दोड़कत पूरा किया इशान किशन ने अमर सिंग सौलंकी भी हमारे साथ है असिम भाई मैं श्री गंगा नगर आजिस्तान से आपकी कॉमेंटरी सुन रहा हूँ भाई मैं आपको बहुत पुराना दोस्त हूँ मैं आपको विशुकप में भी याद करता रहा लेकिन आप भी कॉमेंटरी नहीं आई अमर सिंग सौलंकी भाई बहुत स्वागत है आपका बहुत शुक्रिया आपका आप गंगा नगर आजिस्तान से श्री गंगा नगर से सुन रहे हैं ये भारत और पाकिस्तान का बॉर्डर है और वर्ल कप के दोरान कॉमेंटरी ना कर पाना ये हमारी मजबूरी थी लेकिन अब कोई मजबूरी नहीं है अब हमने खुल जा सिमसिम का कोड हासिल कर लिया है हना नारा बुलंद कर दिया और दर्वाजा खुल जाता है अब आपके सामने हीरे जवारात है आप जितना चाहे लूट सकें लूटें 170 दो विक्टों के नुकसान पर हमारे साथ उमेश प्रसाद यादव जी है बी टू के गेमिंग भी है आप सब एका बहुत स्वागत है 170 दो विक्टों के नुकसान पर भारत को इस मुकाबले को जीतने के लिए इस मैच को जीतने के लिए रनों की ज़रुवत तो है इन दोनों की बहुत ज़रुवत है नेथन एलिस अगला बॉल इस गेंट को लिफ्ट कर दिया मिट में करके बहुत लंबा हिट छे रन इशान किशन ने कहा बहुत हुआ सम्मान नेथन एलिस का नेथन एलिस जो काफी देर से परिशान कर रहे थे कभी बिलकुल एक गेंट सुर्रा हो गई इशान देखते रह गए इस बार स्लोट में आई और गई आर्क में आई और पार्क में गई छे रनों के लिए एलिस की इस गेंट पर इशान किशन ने भरपूर दम भरते हुए जमा कंदे हैं बाजुवों में ताकत है बिहार के लाल है पटना तो जरूर रहे होंगे और पटना में क्रिकेट अब जब देखें तो पटना में हार्ड इटिंग क्रिकेट बहुत देखने को बिलती है ओस्टम के बाहर इस बार इस गेंद को ड्रिल करना चाहते है 123 दो विकेट के नुकसाग पर नैथन एलिस बारहमा ओवर चलता हुआ ये शेर की सवारी भारती टीम कर रही है अगर एक दो ओवर भी खामोशी से निकले तो रनों की जो रफतार है जो रिक्वाइड है जो ज़रूरत है उनको खत्रा है कि कहीं उनका शतक हार में न तब्दील हो जाए अगला बॉल इस बार बहुत तेश शॉर्ट लेकिन सीधा फिल्डर को भेट दिया फिल्डर को गोली की रफतार से ये शॉर्ट था पीछे प्रोटेक्शन मौजूद था एक रन लेने का मौका तो इस ओवर्ट से भारत ने हासिल कर लिया आखिरकार दस रन एक चक्के के साथ बारे ओवर्ट की गिनबाजी के बाद भारत का स्कोर 124 दो विक्टों के नुक्सान पर यानि 48 गिंदों में भारत को 85 रनों के ज़िए जया तो अब एक्वेशन जो है वो बहुत सिमिलर है जो परिस्थियां इस वक्त हैं उसी परिस्थिय को जारी रखना होगा भारत को मकाबला जीतने के लिए रिक्वाइड रेट 10.6 तीन का है और मौझूदा रनगती 10.3 तीन का है यानि कि बहुत बड़ा कोई फर्क नहीं है ऐसा जिसको की भेदा ना जा सके जिसको पाटा ना जा सके बहुत बढ़िया पोजीशन में बढ़िया कमफिटबल रंची इस भारत की तरफ से चल रहा है इस मकाबले में और भारत के दोनों बल्ले बाजों को यहाँ पर दात देनी होगी जिस तरीके से बल्ले बाजी हुई है 124 दो विकेट के नुकसान पर आठ में पचासी चाहिए भारत के पास आठ विक्टें बची हुई है भारत के पास बहुत खतरनाक बल्ले बाज रिंकू तिलक मौजूद है अक्षर पटेल भी लॉंग हैडल का इस्तेमाल कर लेते हैं तो ऐसे में भारती टीम के पास बैटिंग तो अच्छे घासी है और जैसन संगा की गेंद बाजी है इस गेंद को खेला सीधा काउ कॉर्णर चार रन पचास पूरे इशान किशन के इस बांडरी के साथ बावन रन बना कर वेतर इन बैटिंग 128 पर दो भारत 140 का स्ट्राइक रेट करियर का ये पाँचमार अर्षा तक टीट्वेंटी इंटरनेशनल करियर का लगाया है इशान किशन किशन के बल्ले बाजी बारत को अब जीतने के लिए इस मकाबले को एक क्यासी रनों की जरूरत अगला बाल इस गेंट को लेफ कर दिया मिट्विकेट के उपार से चारन पहले चौका फिर चखका तन्वीर संगा बहुत महेंगे भारत के खाते में ये नवा चखका दो दशमलो दो ओवर में पैंटीस रंदी ये तन्वीर संगा ने राइट आम लेग ब्रेक गेंद बास की बखिया उधेडी है इशान किशन ने शाट गेंदे गुगली नहीं कर पा रहे हैं ब्रेक कर रहे हैं बाहें हाथ के बैट्समेंट को तो मारना और आसान हो जा रहा है हिट करना मिड्विकेट बाउंडरी के बाहर फेकना और आसान इशान किशन शांदार बल्ले बाजी करते हुए पाचमा छक्का लगाया इशान किशन ने 58 पर पहुँचे यार तन्वीर सांगा सामने हैं इशान किशन 58 के योग पर अर्दशतक अपना पूरा कर चुके हैं सूरिया को दो रन चाहिए अर्दशतक के लिए तन्वीर सांगा चले दायने आद से ओवद अवेकेट ये गेंद और इस बार इशान किशन नेक्सरा कवर के उपर से उड़ाने की कोशिश की फिल्डर मा मौझूद है कैच कर लिया और इसके साथ ही इशान किशन आउट भारत को तीसरा जटका 49 गेंदो पर 58 रनों की शानदार इनिंग्स खेल करके इशान किशन वापस जा रहे हैं लेकिन अपना काम उन्होंने कर दिया है अब भारत के पास परियाप्त बल्लेबाजी है जिस तरीके से रिंको सिंग, तिलक वर्मा, सरीखे बल्लेबाज हैं सुर्य कुमार, यादव, स्वैम अभी नाबाद हैं और अक्षर पटेल भी आज टीम में शामिल है तो निशित रूप से भारत के उपर कोई बहुत ज़ादा फर्क इस विकेट का नहीं पढ़ना चाहिए शानदार इनिंग्स रही आज इशान किशन की बैतरीन पारी शुरुआत में उन्होंने स्ट्रागल जरूर किया लेकिन इसके बाद उसको उन्होंने ओवर कम किया और बैतरीन बल्ले बाजी की और खास्तों पर तन्वीर संगा के खिलाफ जो वो आक्रामक तेवर उन्होंने दिखाया वो देखते ही बन रहा था बहुती शानदार बल्ले बाजी की उन्होंने और इस वाक तिलक वर्मा मैदान पर आ रहे हैं बल्ले बाजी करने के लिए युआ बल्ले बाज तिलक वर्मा विश्वकप से पहले काफी इस बात को लेकर के चर्चा रही कि क्या तिलक वर्मा को भारती दल में शामिल किया जाना चाहिए या फिर नहीं लेकिन तमाम इफ्स और बट्स को दरकिनार करते हुए सिलेक्टर्स ने तिलक वर्मा को जगा नहीं दी और श्ट्रेय जायर और केल राहूल सरी के इंजर्ड प्लेयर्स के साथ जाना मुनासिब समझा और उन प्लेयर्स ने क्या डिलिवर किया पूरे विश्वकप में फाइनल मुकाबले को अगर निकाल दें तो तमाम भारती खिलाडियों ने सर उचा करने का मौका दिया ये डेड़ महीने ऐसे रहे जिस पर कई अंगिनत पल ऐसे रहे जहां भारत गौरवान मित महसूस कर रहा था अपने इन खिलाडियों को ले करके इस ओवर के अगली गेंद के साथ तन्वीर सांगा बाएं हाथ के बल्लेवाज वर्मा के लिए ये गेंद आफस्टम के साब ने थी इस गेंद को सौफ्ट हैंड से खेला ओफसाइड वे लेकिन पॉइंट पर लपकते हुए आई फिल्डर गेंद को उन्होंने उठा लिया लेकिराई वही पर जमीन पर गिरी विकेट कीपर ने आगे वड़कर के गेंद को उठा लिया रन बनाने का इस बार कोई मौका नहीं तिलक वर्मा के पास 134 भारत तीन विकेट के नुकसान पर 12.5 ओवर के बाद आखरी गेंद के साथ तन्वीर सांगा दायने आद से इशारा नहीं किया अमपायर ने इसका मतलब ये कि तिलक वर्मा ने एक बड़ा जो खिमपूर्ण शॉट खेला लेकिन किसमत वाले रहे कि गेंद विकेट कीपर के सर के ठीक पीछे उरती वी गई और ऐसे में कोई नुकसान नहीं हुआ एक रन आखरी गेंद पर बना ओव आउस्डेलिया रिप्लाइ तो दिया है भारत ने ऐसके जाइन इसके जवाब में भारत ने पहला विकेट जल्पी घञा दूसरा विकेट भी बहुत जल्पी घ्माया लेकिन इसके बाद भारत ने जो पार्टनर्शिप्प की सोरे कुमार यादव और इशान किशन ने उस चौन अबट ने दो ओवर में 28 रंड खर्च किये हैं सफलता उनको नहीं मिली है दाइने आद से ओवर डविकेट बलकि राउंड डविकेट आते हुए पहली गेंद आफस्टम के महारती इस गेंद को कट किया गेंद जारी है सुईपर कवर के लाके में आफस्टम के दारे के फिल्डर ने गेंद को उठाया मारकेस टॉइनिस पीछे गेंद के भाग रहे थे एक रन लेने का सिर्फ मौका दिया तिलक वर्मा को तिलक वर्मा पहुंचे दो पर भारत का स्कोर 136 तीन विकेट के नुकसान पर आप सबी साथियों का बहुत-बहुत स्वागत इकबाल स्पोर्ट्स और क्रिकेट अन्फोल्ड पर साथियों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू कर लीजेगा फिलाल सूरी कुमारी आदब आप साबना करेंगे शौन अबट का 41 गेंदों पर 73 रनों की आबशकता है मकाबला जीतने के लिए अलपेश गोहिल, कवीत अश्रिधर सत्यम हमारे साथ हैं सिस्टम हैंग कर देंगे इस उबर के अगली गेंद और इस बार सूर्य कुमारी आदब ने इस गेंद को लॉंग आण की दिशा में खेला सीदे बल्ले से और गेंद जाकर गिरती हुए बाउंडरी लाइन के उस पार चैरन सूर्य कुमारी आदब का अर्द शतक छक्के के साथ पूरा भारत 142 तीन विकेट के नुकसान पर इस छक्के के साथ फुल लिंद की गेंद थी शौन आबट की और इस गेंद को बिलकुल गेंद के पीछे आते हुए त्रू दे लाइन उठा कर खेला और गेंद लॉंग ऑन बाउंडरी के बाहर छे रन के लिए जबर्दस छक्का कप्तान के बल्ले से ये तीसरा छक्का है सूरिया का पांच चौके भी लगा चुके हैं और के फिल्डर से काफी पहले गेंद जमीन पर टपक हाई एक रन इत्मिनान के साथ सूरिया ने पूरा किया सूरिया पहुँचे पचपन पर तीस गेंदों पर पचपन रन बना कर सूरिय कुमार यादव बल्ले बाजी कर रहे हैं 183 की स्ट्राइक रेट के साथ शांदार क्रिकेट सूरिय कुमार यादव खेलते हुए शांदार अर्दशा तक कप्तान ने आज कप्तानी पारी खेली है लाजवाब ये इनिंग्स रही है कप्तान की इस ओवर की अगली गेंद के साथ तैयार गेंद बाज शान अबट दायने हाथ से राउंदा विकेट बाए हाथ के बल्ले बाज के लिए गेंद और इस बार थोड़ी सी शॉट राइजिंग डिलीवरी थी बल्ले के नीचले हिस्से पट तकराने के बाद गेंद गेंद बाज शान अबट के दिशा में आई लुड़कती हुई गेंद को उनने उठाया और रन बनाने का कोई मौका नहीं दिया बल्ले बाज तिलक वर्मा को तिलक वर्मा पांच गेंदों पर दो रन बना कर खेल रहे हैं 66 रन चाहिए भारत को 38 गेंद बाज चीफी है इस ओवर की अगली गेंद के साथ तैयार गेंद बाज शान अबट सामना करेंगे तिलक वर्मा बाए हाथ के बल्ले बाज मैदान पर हैं ये गेंद और इस बार तिलक वर्मा ने इस गेंद को कट करने की कोशिश की बले का बारी किनारा वाबसलिप में कोई फिल्डर नहीं था विकेट कीपर का हाथ लगा और थर्ड मन के फिल्डर ने गेंट को रोक लिया बैतरी इन फिल्डिंग बाउंडरी लाइन पर शर्तिया चौका बचाया सिर्फ एक रन लेने का मौका तिलक वर्मा के पास और इस एक रन के साथ तिलक वर्मा पहुंचे तीन पर भारत का स्कोर 144 रन तीन विकेट के नुकसान पर आफस्टम के बाहर शॉट अफ फिलेंड डिलिवरी थी और इस गेंट को कट करने के लिए थे तिलक वर्मा तिलक वर्मा के लिए थर्ड मेन बाउंडरी लाइन पर बलके अब सूरिया स्ट्राइक पर हैं तो बाउंडरी लाइन पर फाइन लेग भी है और एक खिलाडी लॉंग लेग बाउंडरी पर भी नजर आ रहा है अगली गेंद आफ्टम के बाहर पटकी विगेंथी सूरिय कुमारी आदव उन साइड में लपेट ना चाते थे लेकिन गेंद और बलने के बीच में कोई समपर्क नहीं गेंद चली गई विकेट कीपर माथ्यू वेड के दस्ताने में और इसके साथी ओवर समापत हुआ ये गेंद बाज शौन आंथनी आबट का और 14 ओवर के खेल के समापती के बाद टीम इंडिया का स्कोर है 144-3 विकेट के नुकसान पर सूरिय कुमारी आदव खेल रहे हैं 55 रन बना कर और तिलक वर्मा ने तीन रन बनाए हैं वलकि छे रन बनाए हैं अभी तक अपनी इस पारी में आप सभी सातियों का बहुत-बहुत स्वागत इकबाल स्पोर्ट्स और क्रिकेट अनफोल पर दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें चानल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबालीजिए भारत के लिए ये जो जोडी है बैटिंग करते हुए इस जोडी ने एक बार फिर से उमीद जगाई है और क्योंकि मुकाबला इतने करीब आ चुका है 65 चाहिए 6 ओवर की गेंद बाजी में जैसी बैटिंग हुई है अगर एक दो ओवर ऐसी बल्ले बाजी हो गई तो ये फासला और पढ़ जाएगा और भारती टीम के लिए ये मौका है एक रिकॉर्ड चेस करने का एक जबरदस चेस करने का आखरी 6 ओवर की गेंद बाजी और तन्वीर संगा पहली गेंद तिलक के लिए आस्टम के बार से इस गेंद को मिट विकेट की तरफ पुल कर दिया गेंद बाउंड बे के बाहर चाहर फर दीप मिट विकेट के फिल्डर दोड़े लेकिन दो कदम आगे बढ़कर वो रुख से गए गेंद की रफ्तार जादे थी भारत को चौका मिला अब 61 चेहिए 35 गेंदों में 148 तीन विक्टों के नुकसान पर भारती टीम का स्कोर है तिलक वर्मा बहुत ही अटैकिंग प्रिकेटर है और बिल्कुल इनके नाम को लेकर चर्चा भी हुई थी टीम में चर्चा, मैनेजमेंट में चर्चा, बोर्ड में चर्चा हुई न हो, कम हो पबलिक के बीच बहुत चर्चा हुई थी तिलक वर्मा को लेकर 143 विकेट के नुकसान पर साथ तरण बना कर तिलक खिलते वे स्ट्राइक पर, जैसन चले और इस बार स्विच कर दिया गें जाती भी, फाइल लेक बाउंडरे के बाहर चार रनों के लिए ये थर्ड मैन होता लेकिन बाए हाथ के बैट्समैन के लिए तो ये फाइल लेक हो गया स्विच कर दिया, डेविड वार्नर कहीं देखके आस्ट्रेलिया में कह रहे होंगे ये मैंने क्या शॉट पैदा कर दिया 152 विकेट के नुकसान पर भारत को अब 57 डनों की जरूरत है 34 गेदो में जबरदस्त और बिलकुल सही कहा कि ये ब्रेव ये करेज ये शॉट था करेज दिखाना होगा क्योंकि ये वो अवस्था है अगर भारती टीम थोड़ा भी धील देगी तो अस्टेलिया सवार हो सकती है पहली दो गेदो पर दो चौके तन्वीर के लिए ये रात बेहद काली रात हो गई है आफस्टम की लाइन फुल पिच दिलिवरी इस गेट को ड्राइब कर दिया अलॉंग दे कार्पेट लॉंग ओर पर एक रन के लिए स्टीव स्मित मौजूद अंतिम ओवर्स में लॉंग ओन लॉंग ओफ पर बहुत उब्दा फिल्डिंग करते हैं स्टीव स्मित दुनियाए क्रिकेट में लिमिटेड ओवर क्रिकेट में जैसे कैचेज स्टीव ने किये हैं मुझे नहीं लग तक किसी एक खिलारी ने इतने शांदार कैचेज किये होंगे और ये देखना होगा भारत की इन दो बल्ले बाजों को स्टीव स्मित कहां पर हैं उस इलाके का चैन थोड़ा सा हट कर करना होगा एक सो तिरपन पर तीन भारत को चपन चाहिए तैंतिस गे दियानी बाकी है भारत के लिए ये फासला कम से कम होता हुआ तन्वीर चले सुर्या के लिए आफ्टम के बाहर ड्राइव कर दिया का वज में पीछे फिल्डर मौजूद एक रन लेने का मौका स्विपर नेगेट को त्रो किया अच्छा ओवर भारत के लिए 11 रन आ चुके इस ओवर से तन्वीर सांगा आज काफी महंगे सुर्य कुमार यादव 32 गेदो में 56 रन तीन छक्के पांच चौके लगाए बल्ले बाजी करते हुए इशान किशन ने भी बहुत उंदा बैटिंग की अर्धिशदक की आठा वंडर मौनों ने भी बनाए लेकिन वो आउट होकर वापस पविलियन जा चुके हैं केज किया तिलक वर्मा आउट तन्वीर सांगा को दूसरी कामयाबी बड़ी कामयाबी मिलते हुई किशन के बाद अब तिलक को उन्होंने आउट किया है किशन भी हिट लगाने के प्रयास में आउट तिलक भी बड़ा हिट लगाने के प्रयास में आउट भारत के लिए एक झटका जरूर रेकिन भाई और बहनों रिंको सिंग आने वाले हैं मैदान पर तब फिनिश रिंको सिंग भारत के लिए एक बहुत चमकदार सितारे की शकल में रिंकु सिंग भारती एक क्रिकेट को एक लंबा वक्त दे सकते हैं अपनी सेवाएं प्रदान कर सकते हैं अपनी खित्मात अंजाब दे सकते हैं अपनी सर्विसेज दे सकते हैं और रिंकु सिंग के रिंकु सिंग का जो जहन है जो सोच है वो क्रिकेट को लेकर बहुत ही जाली और ये गेद अगर वो शॉट नहीं खेलते तो शायद वाइड भी हो जाती लेकिन शॉट खेल बैटे और वो टॉप एज ले गई गेंड ये गलती भारत को कहीं भारी न पड़े बहराल भारत के पास अभी भी बैट्समेन है देखना ये है कि कहीं अक्षर पटेल न ब सामने तन्वीर इस गेंड को डाउन दे ग्राउंड पुश किया एक रण के लिए आते ही अपनी इनिंग का अगास किया ओवर फिनिश और इसी के साथ चार ओवर की गेंडबाजी मुकमल की है तन्वीर ने 47 वंदे कर दो विक्टे हासिल की है अब इट अफ़ कम बैक फ्रम तन्वीर सांगा शुरू के तीन ओवर में 34 वंदे चुके थे कोई विक्ट नहीं था तो इस ओवर में रन दिये लेकिन दो ये जो विक्टे इनके खाते में आ चुकी है ये क्या उस्ट्रेलिया के लिए पैक डालिंग है जया विलकुल एक चीज तो है कि इन्होंने महंगी जिनवाजी जरूर की है लेकिन विक्ट दो निकाले हैं और दो लेफ्ट हैंडर्स के विक्ट निकाले हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसलिहाज से कि एक लेक ब्रेक बोलर के लिए थोड़ा मुश्किल होता है लेफ्ट हैंडर्स को आउट करना लेकिन दोनों लेफ लिए T20 मुकाबलों में ये लक्ष बड़ी आसानी से चेज होते हैं और सौमे 99 दफा चेज हो जाते हैं जिस तरह से भारत के पास फायर पावर है जिस तरह से सूरे कुमार यादव एक का बल्ला इस वक्त आग उगल रहा है मैदान पर 32 गेंदों पर 56 रन बनाकर 175 की अमपायर नितिन मैनन का आस्ट्रेलिया एक अपतान माथ्यू वेड बहुत जादा खुश नहीं है माथ्यू वेड को ये पहला उसर नहीं है जब ये लगा है कि ये गेंद वाइड नहीं थी दरसल इस मुकाबले में 4-5 उसर ऐसे आए हैं जब वाइड दी अमपायर ने तो नहीं है रिंको सिंग ये गेंद और इसमार रिंको ने बहुते खुबसूरती के साथ गाइड किया दो फिल्डर्स के बीच में शॉट थर्ड मैन और बाकवर्ट पॉइंट के बीच में गेंद दंदरा तीवी बांडर के बाहर चार रन के लिए इशान किशन इस शॉट की पूरी पारी में करते रहे और रिंको ने अपनी दूसरी ही गेंद पर ये शॉट खेल दिया ये गाप तलाश लिया और ये तो खास बात है रिंको सिंग में ना सिर्फ बाजुओं में ताकत है बलकि नजाकत भी है कलाईयों में एक सो साथ भारत चार विकेट के नुकसान पर रिंको सिंग पहुंचे पांच पर 16 वा उवर पारी का चल रहा है मारकस टोईरिस तीसरा उवर अपने डालते हुए ये गेंद और इस बार सीदे बल्ले से इस गेंद को खेला अपिश ड्राइव लेकिन मिड आफ पर जब तक गेंद को रोका जाता एक रन दोल कर पूरा किया गया रिंको के द्वारा और इस एक रन के साथ रिंको पहुंचे छे पर भारत का स्कोर 161 चार विकेट के नुकसान पर 28 गेंदे हैं 48 रनों की आवशकता है मुकाबला जीतने के लिए धीरे धीरे इस मुकाबले में गेंद को रचते हैं तो फिर वो पंजा इतना गहरा होता है कि उससे छूट पाना बड़ा मुश्किल होता है इस ओवर के अगली गेंद के साथ चले मारकस टॉइन इस दाइने आथ से ओवर दवेक एडिये गेंद सूरिया के लिए और इस बार सूरिया ने इस गेंद को कट अंतिम समय तक इंतजार किया और इस गेंद को गाप में खेल दिया बाकवर्ट पॉइंट पर तीस गस के दाइरे के अंदर फील्डर था उनके दाहिनी तरफ से गेंद को निकाल दिया चार रन के लिए 165 भारत चार विकेट के नुकसान पर सूरिया पहुंचे 60 पर 27 गेंदे बची है चवालीस रनों की आबशकता है लोंग ओन तीस गस बलकी लोंग ओफ बाउंडरी लाइन पर है मिडॉफ मिडॉन पर एक खिलाड़ी मौजूद है फ्रेंट आफ दो विकेट इस ओवर के अगली गेंद मारकस टॉइनिस की और इस बार पटकी विकेंद थी आफस्टम के बाहर कट किया इस गेंद को पॉइंट बाउंडरी की और फिल्डर वहां मौजूद एक रन चहल कदमी करते हुए पूरा किया सूरिया ने सूरिया पहुंचे 61 पर और भारत का स् अंगडाते हुए नजर आ रहे हैं संभावता उनको उनकी मांस्पेश्यों में खिचाव नजर आ रहा है और उन्होंने इशारा भी किया फीजियो की तरफ ट्रेसिंग रूम की तरफ अलांकि स्ट्राइक पर अभी रिंकु सिंग है और वो स्ट्राइक लेने के लिए तयार इस ओवर के बाद संभावता उनका उपचार किया जाएगा इस ओवर की पांचवी गेन के साथ चले गेन बाज मारकस टॉइनेज लेक्स टम पर ये धीमीर अफ्तार की पटकीवी गेन थी पुल करना चाते थे ओन साइड में लेकिन गेन बले पर आई नहीं जाकर के शरीर पटक राई और गेन बाज ने खुद जाकर के गेन को उठा लिया रन बनाने का कोई मौका नहीं पच्छिस गेने हैं 43 रनों की आवशक्ता है रन रेट भारत का 10.48 का रिक्वाइड रेट 10.32 का यानि कि जो रन चाहिए उससे ठीक थोड़ा सा उपर भारत का रन रेट चल सुलवा ओवर चल रहा है इसके बाद 4 ओवर का खेल बचेगा देवेंदर पासवान शिव कुमार मुकेश कुमार त्रिपाठी सरल हमारे साथ जुड़े हुएं बहुत-बहुत स्वागत आपका इस ओवर की अगली गेंद के साथ तयार गेंद बाज मारकस टॉइनिस ये ग पड़े उस चोर में जाने के लिए अमपायर ने कहा थांबा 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 ये वाइड गेंद है एक अतरी रिक्तरन भारत के खाते में जुड़ता हुआ भारत का स्कोर 167 रंड चार विकेट के नुकसान पर एक कहावत है चोर चोरी से जाए सीना जोरी से नहीं वही हाल है उस्टेलिया का थांबा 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 तुम्ही काए जाला इस ओवर के अगली गेंद के साथ तैयार गेंद बाज आखरी गेंद है ये मरकस टोईनिसकी सामना करेंगे रिंकू सिंग जाने हाथ से ओवड़ विकेट ये गेंद रिंकू के लिक्सम पर थी उच 16 ओवर्स के बाद भारत 171 चार विकेट के नुकसान पर 24 गेंदों पर 38 रनों की आवशकता 9.50 का रिक्वाइड रेट भारत कमफुर्टिबली इस मुकाबले में जीत की तरफ अगरसर हो रहा है आसिम बिल्कुल अब ये चार ओवर में 38 रन बनाना तो मुझे नहीं लगता कोई तेड़ी खीर है भारत के लिए और जिस तरह से रिंको सिंग बैटिंग कर रहे हैं और वो बाउंसर इसी वज़े से आस्ट्रेलिया के मिजास को सूट नहीं कर रही थी क्योंकि उनको लगा कि ओवर फिनिश हो गया और एक मौका मिल गया रिंको को और रिंको ने चौकर लगा दिया वो ये आखरी गेंच जहां खाली थी वो पांच रन दे गई ऐसे में ऑस्ट्रेलिया की जो चलाकी है वो काम नहीं आई बैथिवेड जो करना चाहते थे चार ओवर में 38 यानि 24 में 38 सीधी बात यह कि 24 गेंदों में 38 वह चाहिए और ये नैथन एलिस का जो ओवर है ये भारतियर टीम के लिए अगर प्रोड़क्टिव रहा तो फिर ये इक्वेशन और आसान हो जाएगी सोले ओवर्स के बाद 174 विक्टों के नुकसान पर टीम इंडिया का स्कोर है आप सभी का बहुत विलकम है खुशामदी स्वागत सेद अश्रफ हैं वालेकुम स्लाम जी सनाखान जी हैं शिव कुमार जी हैं हमारे साथ बस लगतार दो सिक अश्रफ हैं और सुरे कुमार यादव जबटा मारकर गेंड को लॉंग ऑन बाउंडरे के बाहर पहुचाते हुए चार रणों के लिए भारत को अब 34 टाइए 23 गेदों में ऐस्ट्रेलिया के लिए अब ये मकाबला जीतना मुश्किल तरीन होता हुआ ऐस्ट्रेलिया ये म मुश्किल राह नज़रा रही है नेथन एलिस ने पहली गेंड पर चौका हासिल रकम कर लिया अंगली गेंड के साथ चले नेथन एलिस लेक्सम के बाहर वाइड बॉल एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा यानि अब 33 रनों की जरुवत है 23 गेदों में अंडर प्रेशर अंडर फाय अंडर दबा और आस्ट्रेलिया के ऊपर मैथिव वेड्ट विक्टो के पीछे कप्तानी करते हुए स्विपर कवर फाइन लेग लॉंग लेग डीप मिड्विकेट बाउन्डरी पर लॉंग ऑफ बाउन्डरी पर लॉंग ऑउन्डरी पर नहीं है लॉंग ऑउन का इलाका मार्क आउट कर रखा है इशान किशन अबलके सुरे कुमार यादम एक बार फिर से नैथन एलिस अंपायर को क्रॉस करते हुए लेक्सम के बाहर एक बार फिर से वाइड बॉल और अंपायर के इशारा एक बार फिर से वाइड बॉल 32 वन चाहिए अब 23 गेंदों में धीमी अफ्तार की लेक्सम की लाइन में गेंद बाजी हो रही है वाइड पर वाइड आती हुई भारत को फायदा देती हुई भारत को इस मकाबले में अब सिर्फ 32 वन चाहिए 23 गेंदों में एक गेंद हुई है और भारत को 6 रन मिल चुके हैं दो वाइड और एक चौका यानि चौका मार चुकी है भारती टीम एक गेंद पर सूरिया स्ट्राइक पर नैटन एलिस की टांगें काप रही हैं गेंद बाजी करते हुई वो लगातार वाइड कर रहे हैं अगला बॉल इस बार तेज गेंद ऑस्टम की लाइन में बेतरीन बापसी एलिस बाक टू फास बॉ और इस बार ऑस्टम की लाइन में तेज गेंद सीधा विक्टो में थी इसको रोकने के अलावा सूरिया कुछ ना कर सके भारत ने पहले 6 ओवर में 63 किये 7 से 15 ओवर के बीच 92 रट बनाए और अब डेथ ओवर में 16 और 20 ओवर के बीच में अभी तक भारती टीम ने 22 रट बन बैतरीन हिट भारत स्टैंपिंग अथारिटी और ऑस्ट्रेलिया को इस मकाबले से बाहर करते हुए खुद कप्तान सूरे कुमार यादव सैथ इस गेदों में 80 रट बनाकर नाबाद बल्ले बाजी करते हुए अब 26 रटों की जरुवत 21 गेदों में इस ओवर से भारत को 12 रट मिल चुके हैं सिर्फ तीन गेदों में और सूरे कुमार यादव इस टॉइंग विद्धी ऑस्ट्रेलियन बॉलिग नैथन एलिस नैथन एलिस मेंगे साबित होते हुए और टी ट्वेंटी स्पेशलिस्स होने का मतलब यह नहीं कि आप हर गेंद में तब्दीली करें एलिस चले अगली गेंज शॉट पेश स्लोवर डिलेवरे शॉट थर मेंड के उपर सेगेंड को कट किया गेंड डाउन विके बाहर चार रन और इसी बात का हम जिकर कर रहे थे कि एलिस का अगर यह ओवर प्रोडक्टिव हुआ तो यह मुकाबला पहले भी फिनिश हो सकता है और आप बीस में बाइस चाहिए कैमरा तीसरी मरतबा इस ओवर में ट्रेविस हेड की तरफ मूव किया है कैमरा में मुझे लगता कुछ रादा ही भारती है कैमरा में जल्दी फोकस करो फोकस करो हमको ट्रेविस हेड मांगता है बहुत तफलीक तफलीक दिया है हमको जो डिरेक्टर है न फोटोग्राफी के जो बैठकर सारे वीजियोस कलेक्ट करते हैं वो जरूर इशारे करते हैं बहराल 187 चार विकट के नुकसान पर 75 बना कर सूरिया शांदार ओवर भारत के लिए इस ओवर में दो चौके एक छकाय आगली गेंदिस गेंद को लिफ्ट कर दिया अब एक विकट की तरफ एक रन लेने का मौका आस्टम के बाहर से एक बिल्कुल गली क्रिकेट वाला शाट लपेट कर मारा एक रन के लिए भारत के लिए अब 19 गेदों में 21 रन नामुम्किन आस्ट्रेलिया के लिए भी ये मुकाबला हो गया है क्योंकि भारत के पास बैटिंग भी है विकेट भी है और उस्ट्रेलिया के पास कोई ऐसा गेंद बाज नहीं एक ओवर जो बचाया बेहन डॉफ का कि आस्ट्रेलिया को यहां पर इस्तमाल करना चाहिए था नैथन एलिक्स को लेकर आया आना गेंद बाजी में क्या मुश्किल हो गया क्योंकि विकेट चाहिए थी सूरिया की और बेहन डॉफ से बहतर कोई विकेल पॉस्ट्रेलिया के पास है नहीं सांगा के ओवर्स हो गए है खतम गेंद बाजी करते हुए और ऐसे में अब बेहन डॉफ आएंगे भी तो कार्मा लुट चुका है अगली गेंद आफस्टम के बाहर इस गेंद को गाइट किया क्या बढ़िया बल्ले बाजी कर रहे है रिंकु सिंग अपने जजबात पर अपने इमोशन्स पर काबू रखते हुए गेंद को सिंगल्स के लिए खेल रहे हैं वो देख रहे हैं कि उनका कप्तान बहुत आक्रमक है आग बबूला है बैटिंग करते हुए ऐसे में वो दूसरी तरफ से छोड को समाल रहे हैं अब अठारे गेंदो में भारत को ये मुकाबला जीतना है और ऐसा लग रहा है कि भारत जीतेगा अठारे गेंदों में 20 रनों की जरूरत है रिंको स्ट्राइक पर होंगे 11 रन बनाकर बहतरीन कारकरदगी भारती बल्लेबाजों के दौरा भारती एक इनबाजों ने जो रन लीक किये थे उस रन लीक पर जरूर भारती बल्लेबाजी जो है कंट्रोल हासिल कर चुकी एक बार जा और अब हालत जो है हर फास बोलर की एक जैसी नज़र आई है या हर स्पिन गेंदोज की हालत एक जैसी नज़र आई है जब भारत के प्रसिद क्रिश्चना या अर्शदीप सिंग पिट रहे थे या अक्षर पटेल पिट रहे थे तो कुछ देर के लिए जरूर ख्याल आया होगा कि यह क्या गेंदबाजी हो रही है लेकिन जब उस्टेलिया के यह मानिता प्राप्त और बड़े गेंदबाज पिट रहे हैं तो फिर ऐसा लगता है कि नहीं यह पिट जो है गेंदबाजों के लिए थोड़ी मुश्किल जरूर है हलांकि इनीशिली थोड़ा सा मदद जरूर थे इस गेंदबाजों के लिए थी हलांकि उसका कोई फाइदा खास भारत को नहीं मिला नहीं ओवर की शुरुवात हो रही है जेसन बेरंडॉफ को बुला लिया गया है उनके आखरी ओवर के लिए पहली गेंद और इस पहली गेंद को हलके आतों से खेल दिया बाकवर्ट पॉइंट के दिशामे रिंकु ने दोड़ करके एक रन लिया स्ट्राइक देदी सुरिया को भारत का स्कोर 194 विकेट के नुकसान पर सुरिंको सिंग साथ गेंदों पर 12 रन बना कर खेल रहे हैं 6.71 का रिक्वाइड रेट रह गया है 17 गेंदों पर 19 रनों की आवशकता है मुकाबला भारत ने एकदम अपनी तरफ कर लिया है और इसमें बहुत बड़ा योगदान कप्तान सुरिकुमार यादव का है और इशान किशन का है हलांकि शुरवात में यस्चस्वी जैसवाल ने भी बहुत तेज धुआधार शुरवात करने की कोशिश की इस ओवर की अगली गेंद के साथ जेसन बेरेंड ओफ सामना करेंगे सुरिकुमार यादव लोंग ओन बांडरी पर लोंग ओफ बांडरी पर अन साइड में मिड विकेट का इलाका खाली है अगली गेंद और इसमार आफस्टम के बाहर फुल लंग की डिलिवरी थी कट कर दिया गेंजार ये बाकवर्ट पॉइंट की दुशा में गोली के रफसार से चार रन सुरिकुमार यादव को रोखना इस वक्त नामुम्किन नजर आ रहा है असी रन पर पहुंचे सुरिया शतक के लिए 20 रन चाहिए लेकिन अफसोस भारत को जीत के लिए सिर्फ 15 ही चाहिए चौके छक्के का कॉंबिनेशन आसिम तलाश कर रहे है लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि वो कॉंबिनेशन भी काम कर पाएगा सोला गेंदो पर 15 रन चाहिए जेसन बेरंड ओफ तीन दशमलाओ दो ओवर में 24 रन दिये हैं इस ओवर की अगली गेंदो और इस बार सूरिया ने अफस्टम के सामने की गेंद को ट्राइब करने की कोशिश की लेकिन गेंद टपा खाने के बाद कांटा बदलती हुई बल्ले को छकाती भी निकल गई विकेट कीपर के दस्ताने में डॉट डिलिवरी सूरिया 41 गेंदो पर 80 रन बरा कर खेल रहे हैं चार छक्के 9 चौके लगाए हैं इस बल्ले बाज ने कप्तानी पारी आज सूरिया की और हमारे कुछ दोस्त जो सूरिया की किसी भी टीम की बख्या उधर सकते हैं और आज उन्होंने ये कर दिया है इस ओबर के अगली गेंद के साथ जेसन बैरंडॉफ और इस बार बैरंडॉफ के सर के उपर से गेंद को चाला बहुत ज़ादा गेंद हवामे फीडर जेसन हार्डी गेंद के नीचे और उन्होंने कैच कर लिया एरण हार्डी ने एक ब्लाइंडर पकड़ा सूरिय कुमार यादव असीरन बना कर आउट सूरिया छक्का मारने की कोशिश में बोलर के सर के उपर से गेंद को उच्छाला आस्मान में तारा मंडल में मानो गेंद चली गई थी लेकिन एरण हार्डी गेंद के नीचे अपने पीछे तरफ जाते हुए उन्होंने गेंद पर निगाहें जमाई रखी नियंतरन शरीर का बनाई रखा और एक बैतरी नुम्दा कैच पीछे की तरफ भागते हुए कभी भी कैच आसान नहीं होता लेकिन एरण हार्डी ने शांत कर दिया तमाम दर्शकों को भारत ने पाज़मा विकेट गमा दिया 194 की रन संख्यापर और अक्षर पटेल अब मैदान पर जाते हुए भारत को हलाके सिर्फ 15 रन चाहिए 14 गेंदे बची भी है कोई मुश्किल काम होना नहीं चाहिए इन रनों को चेज करने का जहां तक सवाल है आप लोग वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया रनाते उनके सो हो जाते और उसी श्रिंखला में उन्होंने पहला चक्का मारने की कोशिश कर भी दी थी हलांकि ये बंगलादेश टाइब गलती करनी नहीं चाहिए थी सुर्यक कुमार यादव को 194 पांच विकेट के नुकसान पर ये उस्ट्रेलिया है अगर यहाँ एक विकेट अक्षर की भी निकल जाए तो फिर मुसीबत हो सकती है क्योंकि अभी भी 15 रन चाहिए भारत को ये मैच जीतने के लिए हलांकि अक्षर पटेल 29 पारिया 300 से जादा रन लेमिटेड ओवर क्रिकेट में फिनिश करने के लिए अक्षर पटेल को कई बार देखा गया है बैटिंग करते हुए इस ओवर से 5 रन आए 15 रनों की ज़रूरत 14 गेदों में है और बेंड ओफ ने आखिरकार एक विकेट हासिल कर ही लिए लेक्सम की लाइन इस गेंट को फिलिक कर दिया पहली गेंट पर सिंगल दूसरे अरन दोड़ने की कोशिच करेंगे या नहीं नहीं दोड़ कर रोक लिया अपने कदमों को पहला ही रन अक्षर जब ले रहते तो वो दीवी रफतार से ऐसे में भारत 195 विक्टों के नुकसान पर सूरिया के लिए नकल बॉल की थी आफ्टम के बाहर से इस गेंट को लिफ्ट किया था बेंट ओफ की इस गेंट को दर्शक खड़े हो गए थे कि छका आ रहा है लेकिन एरन हार्डी ने रिवर्स जाते हुए ये कैच किया और ये बिलकुल आउटस्टेंडिंग कैच है लेकिन इसमें एक जो डेफिनेट एडवांटेज था हार्डी के पास उनका कद था 6 फिट 7 इंच का कद होना भी आप अगर गिरेंगे भी तो यहां से वहां तक गिरेंगे और ये उन्होंने कदम भी लंबे लिये और यही हम जगरे करेंगे अगली बॉल के बाद ऑस्टम के बार इस गेट को कट किया रिंको ने इस बार गैप नहीं डूड़ा बैकवर्ट पॉइंट पर गेंग को फिल्ड किया गया जब विव रिचार्ड्स आउट हुए थे कपिल देव के हातों कैच हुए थे तो विव रिचार्ड्स ने क्या कह था कि काश कपिल देव की जगें कोई दूसरा फिल्डर रहा होता क्यूंकि जादतर रोजर बिन्नी हुए मदनलाल हुए यह खिलारी छोटी हाइट के थे और वह नहीं कर पाते और कपिल देव का कद राइट सी बात यस पाल भी छोटे थे मोहिंदर अमरनाथ वहां पर फि को मकाबला शिफ्ट हो गया था और हमें इस वर्लकॉप में लगता है कि ट्रैविस हेड ने जो कैश किया उससे मकाबला शिफ्ट हुए गए ग़ा अपसलिटली और वो जो ट्राविस हेड का कैच था रोई शर्मा का उस कैच को कपिलदेव के ही उस कैच से जोड़कर रेखा जा रहा है क्योंकि वो कैच भी ट्राविस हेड का कोई आसान कैच नहीं था बहुत ही कमाल का कैच था और देखिए फाइनल मुकाबलों में ना कुछ ऐसी ही एफर्ट्स चाहिए होती है फिल्डर्स से या जो आपके ग्यारा खेलाड़ी खेल रहे हैं उस दिन लग रहा था फाइनल वाले दिन कि अस्टेलिया एक अलग एनरजी के साथ कौन सा एनरजी ड्रिंक पिया है उन्होंने सब के सब 50 रन तो उन्होंने फिल्डिंग से बचाये होंगे शर्तिया कई चौके उन्होंने बचाये और साथी साथ जो एंटिसिपेशन था जो सिंगल्स ब्लॉक की उन्होंने वो भी कमाल का रहा मतलब स्लो पिच पर कहां खड़ा होना है और बैट्समन का एंगल क्या होगा खेलने का अगर पॉइंट पर खेल रहा है तो बल्ले पता हुआ भारत के नेथन अलेस आये हैं गेंद बाजी करने के लिए पारिका उन्नीसमा उवर ले करके अब 12 गेंदो पर 13 रनों की आवशकता है अक्षर पटेल स्ट्राइक पर हैं एक रन बनाया है उन्होंने एक गेंद का सामना किया है और रिंकु सिंग 12 रन बना कर खे बना भी नहीं कर सकते इस ओवर के अगली गेंद और इस बार आफस्टम के बाहर नीची रहती हुए गेंद बल्ला चलाया लेकिन गेंद बल्ले के नीचे से निकल गई एक डॉट डिलीवरी आती हुए नेधन अलेस की 11 गेंदे हैं 13 रनों की आवशकता है अलांकि करीब इ अर्शदीप पाजी थोड़ा बल्ला भांज लेते हैं इस ओवर के अगली गेंद के साथ दान्याथ से ओवर दवेकेड ये गेंद पटकी वी गेंद थी पुल करना चाहते थे बैतरीन विल डिरेक्टेड बाउंसर एक और डॉट डिलीवरी नेथन एलेस डेथोवर्स में आखरी कुछ गेंदों में जान छोखते हुए और भारत के जीत के रन है और गेंद है उसके बीच में एक फासला बनाने की कोशिश कर रहे थोड़ा सा थोड़ी चंता की लकीरें भी हैं ये कि जो हुआ है अमदाबाद में वो होते नहीं देखना चाहते विशा का पटनम के इस ओवर की अगली गेंद के साथ तयार गेंद बाज डाइने आथ से ओवड़ा विकेट ये गेंद और इस बार अक्षर ने इस गेंद को ड्राइब जरूर किया लेकिन फिल्डर को नहीं भेद पाए एक्स्ट्रा कवर पर मारकस टॉइनिस खड़े हैं गेंद को उनके हाथों में खेल बैठे तीन लगातार डॉट गेंदे खेली हैं अक्षर पटेल ने और वापसी कर रहे हैं इंजिरी के बाद अक्षर पटेल गेंद बाजी में कुछ खास आज दिन रहा नहीं और बल्ले से अभी चार गेंदे खेल चुके हैं एक रन सिर्फ बना पाएं और गेंद और रन के बीच में फासला थोड़ा बढ़ गया है नौ गेंदों पर अब तेरा चाहिए ओवर जब शुरू हुआ था तो ये फासला नहीं था तेरा पर बारा पर चौदा चाहिए था इस ओवर की अगली गेंद के साथ तयार गेंद बाज नेतन एलेस सामने हैं अक्षर पटेल दाने आप से ओवर द विकेट ये गेंद पट टेल दो रन बनाकर खेल रहे हैं पांच गेंदों का सामना किया है इस ओवर में नेतन एलेस ने सिर्फ दो रन दिये हैं एक वाइड का रन है और बल्ले से पहला रन चार गेंदे कर चुके हैं इस ओवर में शांदार क्रिकेट खेली है शांदार गेंद बाजी किये नेतन ए सामने है रिंको सेंग दाने हाथ से ओवद अविकेट रिंको के लिए ये गेंद और रिंको ने इस गेंद को बहुत ही खुबसूरते के साथ ड्राइब किया बोलर और मिड़ाफ के बीच में गोली की रफ्तार से बांडरी के बाहर चार रन रिंको ने गैब देखा और ताकट जोकी काफी पावरफुल ये हिट लगाया थुरू दे लाइन ऑस्टम के बाहर यॉरकर करना चाह रहे थे और नैथन एलिस ने इससे पहले जो दो गेंदे की थी अक्षर पटेल को जिन पर के वो बीट हुए थे 140-142 की रफ्तार चाहा कि एक तेज गेंद से रिंको को पचाड़ा जाए लेकिन रिंको ने इस गेंद पर चौका लगा दिया भारत को साथ गेंदों में आठ रोनों की ज़रूरत है एक बाउंडरी और आ जाए तो पिर काम और आसान बन सकता है क्या रिंको एक बाउंडरी के लिए जाएंगे या सिंगल के लिए जाएंगे देखें एक्सपिरियंस क्रिकेटर अक्षर पटेल हैं लेकिन जिम्यदारी रिंको निभा रहे हैं अगला बॉल पटका हुआ इस गेंद को स्क्वेर लेक की तरफ खेल दिया एक रन अच्छी रन नी थी और इसी के साथ स् बलेबाजी में कुछ खास कर नहीं पा रहे थे एक लॉंग रोप उनको मिला है लेकिन ये टी-20 श्रिंकला यकिनन उनके लिए बहुत बड़ी परिक्षा हो सकती है और ये भी हो सकता है कि शिवम दूबे को भी भारती टीम मौका दे उनकी जगें पर क्यों कि आप चार करने हैं और आप दो ओवर कर रहे हैं तीन ओवर कर रहे हैं और बैटिंग में आप अगर कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो शिवम दूबे बिलकुल भी खराब ऑप्षन नहीं है वो बढ़ियां तेज हिट भी लगा सकते हैं और बहुत अच्छी फॉर्म में हाली में ऐबिट 77 rugby की जर्सी 77 में से बस एक साथ चाहिए भारत को साथ चाहिए चैगेंदे फैन्स इस वक्षामोश हैं फैन्स इस वक्षामोशी से चिंतन में हैं कुछ दुआरें चल रही हैं कुछ हाठ जोड़ कर प्रातनायीं चल रही हैं कई हाठ पहलाए हुए हैं कई हाठ सीन पॉन्ट बाॉंडरी पर है डीप स्कुर्लियक बाॉंडरी पर है मिड विकेट बाॉंडरी पर है बाउंडरी पर है और बीडोicho बुलाया जा रहा है तो ऐसे में रिंकू को इन्वाइट किया जा रहा है कि वो on side में खेलने की कोशिश करें पहला बॉल लेकर चलते हुए रिंको के लिए शान है बठ की आस्टम के बाहर और इस गेंट को पॉइंट के उपर से कट कर दिया गेंट बाउनडरी के बाहर चार रण दे मोस्ट इंपोर्टेंट बाउनडरी फ़र इंडिया पहली गेंट पर रिंकु ने दोड़ा कर मारा ओस्टम के बाहर slower delivery थी अक्षर पटेल के चेरे पर भी मुस्कुराहट और रिंकु की स्माइल के क्या ही कहने भारती टीम में आज के वक्त में ऐसी स्माइल किसी के पास है ही नहीं इकपार बिल्कुल सही बात है इस स्माइल को उन्हें इंशॉरेंस करा लेना चाहिए इंशॉर्ड इंस्माइल होनी चाहिए यह इस मादुरी दिख्षित आफ इंडियन क्रिकेट था नाइन्टीज में उनकी मुस्कुराहट के लोग दिवाने हुआ करते थे इस वक्त भारतिय टीम के लिए अब यह मैच जीतना बहुत आसान सा नजर आ रहा है रिंकु ने पहली गेंट पर ओस्टम के बार स्लोवर डिलिवरी शॉट गेंट ओस्टम के बाहर जा रही गेंट को दोडा कर पॉइंट के उपर से निकाल कर चौका बनाया अब भारत को तीन चाहिए अगला बॉल आस्टम के बार कट कि लिए गए धीमीर अफ्तार बीट हुए बाई का एक रन दोड़कर पूरा किया रिंकु सिंग ने अब अक्षर पटेल स्ट्राइक पर चार गेदो में दो रनों की ज़रूरत भारतिय टीम को बाई कर रन लिया है और एक भाले कहा है कि बस बीट मत होना अक्षर पटेल को किसी भी तरह एक सिंगल ले लेना अगर ना हो सके बाउंडरी तो दो चाहिए चार गेदो में लिया खेल रही है और जॉश इंगलिश के ऊपर कैमरा घूम रहा है शतक बनाया और ऐसा वैसा नहीं बहुत जबर्दस्ट शतक बनाया था लोंग ओन लोंग ओफ बाउंडरी पर अक्षर स्ट्राइक पर चले ये गेद उड़ा दिया अगे धराता है हवा में और अक्षर पटेल आउट इस से बुरा नहीं कर सकते थे अक्षर क्योंकि अब छोर नहीं बदलता है और बिश्णोई होंगे स्ट्राइक पर ये ग्लोरी शॉट खेलने की क्या जरूरत थी आज भारती टीम बंगलादेश की तरह क्यों खेल रही है सूरिया ने गलती की सूरिया गुस्सा है और अब अक्षर पटेल ने इस शॉट को खेल कर ये साफ कर दिया है कि अगले मुकाबले में हम शिवम दूबे को 100% देखने वाले हैं भारती टीम में क्या शॉट खेला है शॉट पिच गेंद धीमी रफ्तार की गेंद और क्या फिल्डिंग है उस्ट्रेलिया की उल्टे कदमों दोड़कर ये गेंद को कैच किया दो रन चाहिए थे आपने ये क्या शॉट खेला है अक्षर पटेल इस मेकिंग लॉ वशकता बिल्कुल भी नहीं थी और बिल्कुल आपने सही बार-बार याद दिलाया है कि भारत आज बांगलादेश की तरह क्यों खेल रहा है अधपके में सेलिब्रेशन क्यों कर रहा है भारत और यही गल्तियां करके बांगलादेश ने नजाने कितने मैचस गवाएं और इस वक्त मैच्यू वेड ऐसा लग रहा है कि दस्ताना उतार चुके हैं और उन्होंने जॉश इंगलिस को कहा कि आप विकेट कीपिंग कीजिए मैं आउट फिल्ड में कहीं फिल्डिंग कर लूँगा और ऐसे में कप्तान इस वक्त जो है तीस गस के दाइरे के अंदर जादतर फिल्डर्स को बुला रहे हैं वो सिंगल डिराए करना चाहते हैं अलाकि तीन गेंदे हैं और इस वक्त देखें तो बहाइं द विकेट बाउंडरी पर फिल्डर्स हैं मिड ओन, मिड ओफ, तीस गस के दाइरे के अंदर शॉट मिड विकेट, कवर, तीस गस के हैं रवी विश्नोई तो फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि रिंको सिंग क्रोस कर चुके थे एक दूसरे को और आगे निकल चुके थे तो ऐसे और ऐसा लग रहा है कि अपने विकेट की बली दे दी रवी विश्नोई ने रिंको सिंग को स्ट्राइक पर पहुँचा करके अप अच्छी बात ये हो गई है कि रिंको सिंग के पास स्ट्राइक चली गई है और रवी विश्नोई ने बहुत अच्छा काम किया है सूजबूज का परिचय दिया है और अब दो गेंदों पर दो रन चाहिए नए बलेबाज और शिदीप सिंग आ रहे हैं लेकिन स्ट्राइक पर रिंको सिंग रहेंगे रिंको सिंग स्ट्राइक पर रहेंगे दो गेंदों पर दो रन चाहिए लगा नहीं था कि इतना रोमांच हो जाएगा इतनी धरकनों को बढ़ा देने वाला ये मुकाबला हो जाएगा खाम खामें ये चीज़ें हो गई है भारत को एकदम स्ट्र विट होरवर्ड जीतना चाहिए था बिलकुल असानी के साथ जीतना चाहिए था लेकिन अक्षर पटेल का वो गलोरी शॉट for that matter you can say सूर्य कुमार यादव इवन सूर्य कुमार यादव को भी वो गलोरी शॉट खिलने की आवशक्ता नहीं थी टीम को जिता कर सुरक्षित लेके जाना था ये धड़कनों को उपर नीचे करने की आवशक्ता नहीं थी लेकिन बाराल जो भी हो अच्छी बात यह हुई है कि रिंको सिंग स्ट्राइक पर आ गए हैं दो गेंदो पर दो रन चाहिए आप लोग वीडियो को लाइक करते रहें दोस्तों जिन साथियों ने लाइक नहीं किया है और जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें अगला मुकाबला आपको बता दें रवीबार को खेला जाएगा भारत और आस्ट्रेलिया के बीच दूसरा T20 मुकाबला 26 नमेंबर को खेला जाएगा रवीबार को खेला जाएगा और वो मुकाबला खेला जाना है थिरू अनंतपूरम में इस ओवर की अगली गेंद के साथ शौन अबट तयार हो रहे हैं फील्ड इस वक्त लगाई गई है रिंकू सिंग के लिए और एक खिलाडी डीप स्क्वरलेक बाउंडरी पर है एक खिलाडी बाकवर्ड स्क्वरलेक बाउंडरी पर इस वक्त घिरनी की तयारी है रिंकू को इस ओवर की अगली गेंद के साथ चौन अबट चले दान्याथ से ओबद वेकेड ये गेंद रिंकू के लिए और रिंकू ने इस गेंद को पुल कर दिया मिट विकेड के दिशावे गेंद गाप में जा रही दो और शदीप सिंग पहुँच गए है ड्रामा ड्रामा एंड ड्रामा कंचिन्यूज अटवाइज है गासिम अपसलूटली ये एक तरफा मुकाबला बन गया था लेकिन आस्टेलिया एक तरफा होने नहीं देती और ये आखरी गेंट पर क्या आखरी रन चाहिए अगर ये रन आउट नहीं है तो भारत विज़ाई हो गया है अगर ये रन आउट है तो भारती ये टीम को एक रन चाहिए क्योंकि अर्शदीप हो गए है रन आउट एक पर एक चाहिए रिंकु होंगे स्ट्राइक पर वाव वाट अ गेम वाट अ गेम फोर इंडिया अक्षर पटेल मस्थ भी having a time in the dugout ये एक शॉट की गलती वो एक सिंगल लेते रिंको गेम फिनिश कर चुके थे लेकिन वो एक शॉट खेलना और उसके बाद पुछले बल्ले अबाजों की ये हालत भारत की ये मुश्किल है कि उनके पास all rounders नहीं है भारत की ये मुश्किल है और ये मुश्किल भारत को address करना पड़ेगी 208 भारत आठ विकेट के नुकसान पर आखरी गेंद पर आखरी रन चाहिए मुकावला बरावरी पर आचुका है मुकावला टाई तो हो चुका है एक रन चाहिए मुकेश कुमार आचुके नौन स्ट्राइक एड पर अब आप देखें कि मुकेश कुमार का वो आखरी ओवर कितना कीमती जो पाँच रन का ओवर था मुकेश का अगर वहाँ पर 15 रन प्रसिद्ध कृष्णा या अर्षधीब देते 225 होता तो भारत तो ये मैच हार चुका होता क्या ही कीमती चीजें हैं जो वो गेंड बाजी करते हुए वो कर बैठे हैं देखे हैं कि वो खुद बल्लेबाजी के लिए भी आ चुके हैं हलाकि नॉन स्ट्राइक एंड पर जे हां तो हलाकि मुकेश कुमार के उपर कोई ऐसा दबाव नहीं है कि वो उनको रन बनाना है लेकिन एक चीज तो है कि अगर इस गेंड पर रिंको सिंग बीट हुए या आउट हो गए गल्ती से तो फिर ये मुकाबला टाई हो जाएगा और ऐसे में अगर बीट भी होते हैं तो दोनों बल्लेबाजों के बीच में क्या कमिनिकेशन हुआ है कि हमें दोड जाना है बाई के रूप में एक रंग दोड जाना है और ये चीज चीज क्लियर कर दी होगी रिंको सिंग ने मुकेश कुमार को अब इंट्रेस्टिंग होगा मैथ्यू वेड का फिल्ड सेटिंग क्या है मैथ्यू वेड ने इस वक्त घेरा सा बना दिया है तीस गस के दाइरे के अंदर मिड ओन है मिड ओफ है एक खिलाडी कावर पर है एक खिलाडी पॉइंट पर है एक खिलाडी शॉट मिडविकेट पर है थर्ड मेंट तीजगस के दाइरे के अंदर फाइन लेग तीजगस के दाइरे के अंदर यानि की घेरा बंदी कर ली है सिर्फ एक खिलाडी मिट्विकेट पर है जो बाउंडरी के असपास है वो भी काफी नजदीक है आखरी गेंद इस मुकाबले की चलते हुए शान अबट सामना करेंगे रिंकू सिंग ये गेंद रिंकू के लिए रिंकू ने गेंद को हबाने उचाला और गेंद बाउंड लाइन के बाहर छक्का रिंकू सिंग ने छक्का लगा करके मुकाबले भारत को जिता दिया What a man, what a man he is Rinko Singh, you beauty You did it once again for India Absolutely और इससे बैतरीन क्या होगा कि Rinko Singh ने इस मुकाबले को छक्का मार कर ये ट्रेडमार्क तरीके से मुकाबला जिताया है Rinko Singh ने Absolutely brilliant और भारती ये टीम डिजर्व करती थी ये मैच जीतना There is a bit of madness कुछ पागलपन जरूर हुआ और नो बाल भी थी वो नो बाल भी थी कर बैठे थे और मैं ये जिकर करने वाला था गेंस से पहले कि एक बाउंसर इस ओवर में बाकी है वो ट्राइ करेंगे क्या शौन है बट और उन्होंने लेंध बाल कर दी और रिंको ने इस गेंद को पहुंचा दिया बाहंड़े के बाहर 6 रनों के लिए एक फिनिशर जनम ले रहा है भारत के लिए यकीनन जनम ले रहा है जिसके सर में एक कूल दिमाग है एक थंडा दिमाग है बहुत ही उंदा बल्लेबाजी की और भारतिय टीम ने ये मुकाबला दो विक्टों से जीत लिया और यकिनन ये काफे कुछ सीखने वाला मुकाबला भारतिय टीम के लिए होगा भारत ने कहां गलतियां की कहां चूक की कहां पर उनको बैटिंग करते हुए स्ट्रेटिजीज में क्या बदलाव करना था और क्या शॉट्स खेले गए कप्तान साब बहुत अच्छा खेले लेकिन उन्होंने भी जो शॉट्स खेला वो भी जो है अलोचना के परे नहीं है और अक्षर पटेल की बल्ले बाजी को लेकर भी सवाल तो ही है लेकिन ओवराल भरती टीम ने परफॉर्म जो किया एक नौजवान टीम ने आस्ट्रेलिया की एक मजबूट टीम को पटकनी दी है ये आस्ट्रेलिया की जो टीम है भारत के मकाबले वो मजबूर टीम नज़र आ रही है और ऐसे में भारत के लिए ये सुनेरा वपल है इस मुकाबले को जीत कर पांच टी-20 मुकाबलों की श्रिंखला में एक शुन्य की बड़त हासिल करने के भारत और आस्टेलिया के बीच विशाखा पटनम में खेले गए पहले मुकाबले म भारत ने ऑस्टेलिया को हरा दिया है बहुत बड़े मारजिन से भारत की टीम जीती है आखिरकार और एक कमफरड़िबल विक्टरी तो नहीं कहा जाएगा बिलकुल भी भारत और आस्टेलिया के बीच विशाखा पटनम में खेले गए पहले टी-20 मुकाबले में भारत ने आस्टेलिया को दो विकेट से एक रोमान्चक मुकाबले में हरा दिया है टॉस जीता था भारत ने पहले बल्ले बाजी आमंतरित की आस्टेलिया को और आस्टेलिया ने निर्धारित बीस ओवर्स में मातर तीन विकेट ठोकर के बनाये थे 208 रन और भारत को लक्ष दिया 209 रनों का आज आस्टेलिया की तरफ से बात करें बल्ले बाजी की तो आस्टेलिया की तरफ से स्टीवन स्मित ने 52 रन बनाये मात्यू शॉट ने 13 रन बनाये लेकिन हाईलाइट रहे जॉश इंगलिस जिन्होंने 50 गेंदों पर 110 रन बनाये और आस्टेलिया को 208 रन तक बात करें तो भारतिय टीम का भी जल्वा कम नहीं रहा हलांकि शुरवात में थोड़ी सी लड़कडाई भारतिय टीम यशिस्वी जैसवाल और रुतुराज गायकवाड ने पारी की शुरवात की रुतुराज गायकवाड बिना कोई गेंद खेले रहना उठ हो गए लेकिन इ इसके बाद इशान किशन और सूरी कुमार यादव ने जो पारी खेली आज वो पारी भारत को कमफर्टबल पोजीशन में पहुचाने में काम्याब रही लेकिन जैसे ही आउट हुए इशान किशन इसके बाद तिलक वर्मा आउट हुए फिर इसके बाद सूरी कुमार इसके बाद अक्षर पटेल पहले तो बीट होते हैं लगातार गेंदे खेलते हैं गेंद बल्ले पर आती नहीं है और इसके बाद एक बार उन्होंने एक बड़ा शॉट मारने की कोशिश की भारत को छक्का लगा कर जिताने की कोशिश की और इसके बाद वो कॉट इन बोल्ड रहा भारत जीत तो ज़रूर गया आसिम लेकिन आखिर में जो कुछ हुआ वो तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो भारतीय टीम को बैठ करके सोचने की आवशकता है क्योंकि भारत है ये बांगलादेश नहीं जो हैं बिलकुल और क्योंकि सुर्य कुमार यादव जब आउट हुए उस वक्त भारत को 15 रन चाहिए थे मैच जीतने के लिए और उसके बाद विप्टो की जड़ी लग गई सुर्या के आउट होने के बाद फिर अक्षर पतेल बड़ा हिट लगाने की कोशिश में गये उस रिंकु सिंग को स्ट्राइक देने की कोशिश में अर्शदीप सिंग भी रन आउट हुए दो रन लेने की कोशिश में मुकाबला वो बराबरी पर ले गए लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इस टीम में जितना तजर्बा है और इस टीम में जितना जोश है जितना वलवला है उसको देखते हुए भारती टीम ने प्रदर्शन अच्छा किया भारती टीम के लिए अक्षर पटेल के अलावा किसी खिलारी को मार्क आउट करना शायद बहतर नहीं होगा रुतराज गायकवार्ट बिना गेंद खेले आउट हुए ये शस्वी ने शुरुआत की थोड़ा सा उनको समलना होगा समझना होगा कि हर गेंद पर चौका नहीं मारा जा सकता हर गेंद पर चौका नहीं मारा जा सकता जैसवाल को ये लगता है कि उनकी रीच जादा है लंबाई जादा है तो वो हर गेंद को खीच लेंगे इस बात पर उन्हें काम करने की प्रकलब लिए। च्छक्का उन्हें लगाया और ये espaço एक ऐसा खिलाडी है जिसको भहत तजर्बा नहीं जेकिन इतना तो है कि साहियं बहुत उस खिलाडी करेश। बिलकुल सही बात है। बहुत सहियं के साथ क्रिकेट क्षेली है रिंकू सिंग具 ने ये बता रहे हैं हर गुजरते वक्त के साथ ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि रिंकू सिंग भले से छोटे शहर से आते हैं बहुत ज़ादा जो है वो चाम नहीं दिखता आपको बहुत ज़ादा कोई कहते हैं कि एक कहावत है कि जो दिखता है वो बिखता है वो वाली चीज श किस तरीके से प्रेशर कुकर सिचुईशन में बल्ले बाजी की जाती है आज तारीफ तो मुकेश कुमार की भी बनती है हासिम जिस तरीके से उन्होंने गेंद बाजी की वाकई मज़ा है उनकी गेंद बाजी खास्तों पर जो आपने जिक्र किया last का जो ओवर जिसमें सिर्फ पांच रन दिये उन्होंने सोचिए कि death ओवर में पारी का आखरी ओवर सिर्फ पांच रन देते हैं और अगर उस ओवर में दस रन भी आगए होते हैं और जिस तरीके की हारा कीरी आखर में दिखी जिस तरीके से एक हड़कंप भारती पारी मैं आखिर में दिखी वो पांच रन भी भारत के उपर भारी पढ़ सकते थे तो ऐसे में मुकेश कुमार की तारीफ आज बनती है और तारीफ तो आपकी भी बनती है कि जिस तारीफे से आप लोगों ने इंतजार किया अकबाल स्पोर्ट्स पर क्रिकेट की कॉमेंटरी शुरू होने का आप लोगों की भी तारीफ बनती है कि आप लोगों ने इतना इंतजार किया और जब ये ये जो प्रतिबंद है वो जब खत्म हुआ उसके बाद आप लोट आए एकबाल स्पोर्ट्स पर इस कॉमेंटरी का आनंद लेने के लिए हम आप सभी साथियों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग इतना प्यार करते हैं हमसे और इतनी महबत और इतना अपन पन रखते हैं आप इकबाल स्पोर्ट्स के प्रती ये हमें बड़ा खुश करता है ये देख करके तो आप सभी शुरुतागर्ण का बहुत दिल से धन्यवाद कि आप लोगों ने इतना प्यार दिया है और वक्त के साथ जैसे जैसे अभी तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे आसिम जिनको ये पता नहीं होगा कि कॉमेंटरी शुरू हो चुकी है और ऐसे में वक्त के साथ जैसे एक दो मैचेस होंगे इसके बाद फिर वापस आएंगे लोग लोटेंगे और फिर जो सलसिला हम लोगों का था एक बड़ी सभा हमारी लगती थी बड़े सारे लोग होते थे कॉमेंटरी में वो चौपाल जो है एक बार फिर लोटेगी ऐसी हम कामना करते हैं जो है बिलकुल हम इस बात की कामना करते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्स्राइब कीजेगा बहुत प्यार दिया आपने और यकिनन भरती टीम के परफॉर्मेंसेज में कुछ एक खिलाणियों का नाम बहुत दिल्चस्प रहा और तिलक वर्मा को रिंकु सिंग से भी सीखना होगा कि आप का नाम चमका बहुत है लेकिन रिंकु सिंग जिस खामोशी से वार कर रहे हैं और पारियां खेल रहे हैं वो वक्त दूर नहीं है कि रिंकु सिंग का नाम जो है वो सर्च कर जाएगा तो तिलक वर्मा को भी अपने टैलेंट के साथ वफादारी करनी होगी और पारियां खेलनी परेगी अगर वो भारत की युवा ब्रिगेड में शामिल होना चाहते हैं क्यूंकि यह भारती क्रिकेट है यहां कॉम्पेटिशन बहुत जाद है दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को सब्स्क्राइब करते रहें जहां तो भारत ने विशाका पटनम में दो विकेट से ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया है पांच मैचों की टी ट्वेंटी श्रिंखला का यह पहला मुकाबला था और इस मुकाबले में एक जरूर शुर्वात में ऐसी परिस्थितियां आई जहां पर भारती टीम थोड़ा सा स्ट्रगल करती वी नजर आई और इसके बाद भारत अपनी तरफ लाने में काम्याब रहा तो फाइनली इस मुकाबले को भारत ने जीत लिया है दो विकेट से और अगला मुकाबला जो है वो खेला जाएगा 26 तारीक को यानि कि रवीवार को थिरूवननतपुरम में वो मुकाबला खेला जाना है भारत और उस्ट्रेलिया के बीच विशा का पटनब में खेले गए पहले टी-ट्वेंटी मुकाबले में भारत ने उस्ट्रेलिया को दो विकेट से एक रोमांचक मुकाबले में हरा दिया है टॉस जीता था भारत ने पहले बल्लेबाजी आमंतरित की आस्ट्रेलिया को और आस्ट्रेलिया ने निर्धारित बीस ओवर्स में मात्र तीन विकेट खो करके बनाये थे 208 रन और भारत को लक्ष दिया था 209 रनों का आज आस्ट्रेलिया की तरफ से बात करें बल्लेबाजी की तो आस्ट्रेलिया की तरफ स स्टीवन स्मित ने 52 रन बनाए मात्यू शॉट ने 13 रन बनाए लेकिन हाइलाइट रहे जॉश इंगलिस जिन्होंने 50 गेंदों पर 110 रन बनाए और आस्ट्रेलिया को 208 रन तक कहुँचाया लेकिन जवाब में भारती टीम की बात करें लेकिन इसके बाद ये शुस्वी जैसवाल ने 8 गेंदों पर 21 रन बनाकर दो चौके दो छक्के लगाकर भारती टीम को थोड़ा सा बैतर स्टार्ट देने की कोशिश की और वो भी आउट हो गया इसके बाद सूरिकुमार यादव और रिंकु के बीच में एक पार्टनर्शीब बनी और आखिर में आकर करके सूरिकुमार यादव ने ग्लोरी शॉट खेलने की कोशिश की उस समय जब भारत कमफरिटिबली जीत की तरफ जा रहा था असीरन बनाकर वो बैरेंडॉफ का शिकार हुए आउट होकर चले गए और इसके बाद शुरू होता है ड्रामा इसके बाद अक्षर पटेल पहले तो बीट होते हैं लगातार गेंदे खेलते हैं गेंद बल्ले पर आती नहीं है और इसके बाद एक बाद वो उन्होंने बड़ा शॉट मारने की कोशिश की भारत को छक्का लगा कर जिताने की कोशिश की और इसके बाद वो कॉटन बोल्ड हो गए इसके बाद रवी भिशनो ही आते हैं मैदान पर उन्होंने जो काम किया रन आउट हो गए खुद लेकिन स्ट्राइट पर ले आयर इंको सिंग को अपने विकेट की बली चड़ा दी हलांकि अर्शदीप सिंग भी रन आउट हुए आखिर में बड़ा उतार चड़ाओ से भरा ये मकाबला रहा भारत जीत तो ज़रूर गया आसिम लेकिन आखिर में जो कुछ हुआ वो तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो भारती टीम को बैट करके सोचने की आवशकता है क्योंकि भारत है ये बांगला देश नहीं जो हैं बिलकुल और क्योंकि सुर्य कुमार यादव जब आउट हुए उस वक्त भारत को 15 रन चाहिए थे मैज जीतने के लिए और उसके बाद विक्टों की जड़ी लग गई सुर्या के आउट होने के बाद फिर अक्षर पटेल बड़ा हिट लगाने की कोशिश में गये उस वक्त भी भारती टीम को चैरन के अंदर ही जीत के लिए चाहिए थे और उसके बाद तो खैर रवी विश्नोई वीरदती को प्राप्त हुए बिलकुल गलत नहीं उन्होंने अपनी बली दी शहादत दी ताकि स्ट्राइक पर आ सके रिंकु सिंग रिंकु सिंग को स्ट् वलवला है उसको देखते हुए भारती टीम ने प्रदर्शन अच्छा किया भारती टीम के लिए अक्षर पटेल के अलावा किसी खिलारी को मार्क आउट करना शायद बहतर नहीं होगा रुतुराज गायकवार्ट बिना गेंद खेले आउट हुए ये शस्वी ने और विवियस लक्षमन शायद इस बात को लेकर उन्हें सब जाएंगे भी कि बैटिंग करते हुए कंट्रोल कैसे हासिल करना है और वो कंट्रोल अगर आपको देखना है तो रिंकु सिंग की बैटिंग में देखिए उनसे करीब 4-5 इंच कद कम है रिंकु सिंग का रिंकु रिंकु सिंग की 14 गेदो पर 22 रिंकु सिंग की चार चौके एक छक्का उन्होंने लगाया और यकीनन एक ऐसा खिलारी है जिसको बहुत तजर्बा नहीं है लेकिन इतना तो है कि सयम बहुत है इस खिलारी के अदर बिलकुल सही बात है बहुत सयम के साथ क्रिकेट खेली है और ये बता रहे हैं हर गुजरते वक्त के साथ ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि रिंकु सिंग भले से छोटे शहर से आते हैं बहुत ज़ादा जो है वो चाम नहीं दिखता आपको बहुत ज़ादा कोई कहते ना कि एक कहावत है कि जो दिखता है वो बिखता है वो वाली च कि किस तरीके से प्रेशर कुकर सिचोईशन में बल्ले बाजी की जाती है। पर भारी पढ़ सकते थे तो ऐसे में मुकेश कुमार की तारीफ आज बनती है और तारीफ तो आपकी भी बनती है कि जिस तरीके से आप लोगों ने इंतजार किया एकबाल स्पोर्ट्स पर क्रिकेट की कॉमेंटरी शुरू होने का आप लोगों की भी तारीफ बनती है कि आप लोगों ने इतना इंतजार किया और जब ये ये जो प्रतिबंद है वो जब खत्म हुआ उसके बाद आप लोट आए एकबाल स्पोर्ट्स पर इस कामेंटरी का आनंद लेने के लिए हम आप सभी साथियों काता है दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग इतना प्यार करते हैं हमसे और इतनी महबबत और इतना अपना पन रखते हैं आप इकबाल स्पोर्ट्स के प्रति ये हमें बड़ा खुश करता है ये देख करके तो आप सभी शुरुता गर्ण का बहुत दिल से धन्यवाद किया आप लोगों ने इतना प्यार दिया है और वक्त के साथ जैसे जैसे अभी तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको ये पता नहीं होगा कि कॉमेंटरी शुरू हो चुकी है और ऐसे में वक्त के साथ जैसे एक दो मैचेस होंगे इसके बाद फिर वापस आएंगे लोग लोटेंगे और पिर जो सिलसिला हम लोगों का था एक प्यार दिया आपने और यकीनन भारती टीम के परफॉमेंसे में कुछ एक खिलाणियों का नाम बहुत दिल्चस्प रहा और तिलक वर्मा को रिंकु सिंग से भी सीखना होगा कि आप का नाम चमका बहुत है लेकिन रिंकु सिंग जिस खामोशी से वार कर रहे हैं और पारि प्यारती क्रिकेट है यहां कॉम्पेटिशन बहुत जाद है दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को सब्स्क्राइब करते रहें और आस्टेलिया ने निर्धारित बीस ओवरस में मातर तीन विकेट ठोकर के बनाए थे 208 रन और भारत को लक्ष दिया था 209 रनों का आज आस्टेलिया की तरफ से स्टीवन स्मित ने 52 रन बनाए माथिव शॉट ने 13 रन बनाए लेकिन हाइलाइट रहे जौश इंग्लेस जिन्होंने 50 गेंदों पर 110 रन बनाए और आस्ट्रेलिया को 208 रन तक पहुचाया लेकिन जवाब में भारतिय टीम की बात करें तो भारतिय टीम का भी जलवा कम नहीं रहा हलांकि शुरवात में थोड़ी सी लड़कडा ही भारतिय यश्यस्वी जैसवाल और रुतुराज गायकवाड ने पारी की शुरवात की रुतुराज गायकवाड बिना कोई गेंद खेले रन आउट हो गये लेकिन इसके बाद यश्यस्वी जैसवाल ने 8 गेंदों पर 21 रन बनाकर 2 चौके 2 चक्के लगाकर भारतिय टीम को थोड़ को comfortable position में पहुँचाने में कामयाब रही लेकिन जैसे ही आउट हुए इशान किशन इसके बाद तिलक वर्मा आउट हुए फिर इसके बाद सूरिकुमार यादव और रिंकु के बीच में एक partnership बनी और आखिर में आ करके सूरिकुमार यादव ने glory shot खेलने की कोशिश की उस गेंदे खेलते हैं गेंद बले पर आती नहीं है और इसके बाद एक बार वो उन्होंने बड़ा shot मारने की कोशिश की भारत को छका लगा कर जिताने की कोशिश की और इसके बाद वो cotton bold हो गए इसके बाद रवी भिशनो ही आते है मैदान पर उन्होंने जो काम किया run out हो गय जो भारती टीम को बैठ करके सोचने की आवशकता है क्योंकि भारत है ये बांगलादेश नहीं बिलकुल गलत नहीं उन्होंने अपनी बली दी शहादत दी ताकि स्ट्राइक पर आ सकें रिंकु सिंग रिंकु सिंग को स्ट्राइक देने की कोशिश में अर्शदीप सिंग भी रन आउट हुए दो रन लेने की कोशिश में मुकाबला वो बराबरी पर ले गए लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इस टीम में जितना तजर्बा है और इस टीम में जितना जोश है जितना वलवला है उसको देखते हुए भारती टीम ने प्रदर्शन अच्छा किया भारती टीम के लिए अक्षर पटेल के अलावा किसी खिलारी को मार्क आउट करना शायद बहतर नहीं होगा रुतराज गायकवार्ट बिना गेंद खिले आउट हुए ये शस्वी ने शुरुआत की थोड़ा सा उनको समझना होगा कि हर गेंद पर चौका नहीं मारा जा सकता जैसवाल को ये लगता है कि उनकी रीच जादा है लंबाई जादा है तो वो हर गेंद को खीच लेंगे इस बात पर उन्हें काम करने की जरूवत है और VBS लक्षमन शायद इस बात को लेकर उन्हें सब जाएंगे भी कि बैटिंग करते हुए कंट्रोल कैसे हासिल करना है और वो कंट्रोल अगर आपको देखना है तो रिंकु सिंग की बैटिंग में देखिए उनसे करीब 4-5 इंच कद कम है रिंकु सिंग का रिंकु सिंग लंबे कत्के नहीं है गेट को खेलते हैं दोडा कर खेलते हैं और पॉइंट और बैकवर्ड पॉइंट और थर्ड मैंट के बीस से जो चौका मारा था रिंकु ने वो एक डिफाइनिंग मोमेंट था इस मुकाबले का लेकिन इतना तो है कि सायम बहुत थे इस खिलाडी के अदर बिल्कुल सही बात है बहुत सायम के साथ क्रिकेट खेली है रिंकु सिंग ने और ये बता रहे हैं हर गुजरते वक्त के साथ ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि रिंकु सिंग भले से छोटे शहर से आते हैं, बहुत जादा जो है वो चाम नहीं दिखता आपको, बहुत जादा कोई कहते ना कि एक कहावत है कि जो दिखता है वो बिखता है, वो वाली चीज शायद से ना हो रिंकु सिंग में, लेकिन जो खिलाडी हैं वो, जो काम करते ह I think बड़े बड़े खिलाडियों को सीख लेनी होगी इन से जो सूपर स्टार्स कहलाते हैं वो इन से दिमाग लेना होगा कि किस तरीके से प्रेशर कुकर सिचुईशन में बल्ले बाजी की जाती है आज तरीफ तो मुकेश कुमार की भी बनती है आसिम जिस तरीके से उन्होंने गेनबाजी की वाकई मज़ा आया उनकी गेनबाजी खासतों पर जो आपने जिक्र किया लास्ट का जो ओवर जिसमें सिर्फ पांच रन दिये उन्होंने सोचिए कि डेथ ओवर में पारी का आखरी ओवर सिर्फ पांच रन देते हैं और अगर उस ओवर में दस रन भी आ गए होते हैं और जिस तरीके की हारा कीरी आखर में दिखी जिस तरीके से एक हड़कंप भारती पारी में आखर में दिखी वो पांच रन भी भारत के उपर भारी पड़ सकते थे तो ऐसे में मुकेश कुमार की तारीफ आज बनती है और तारीफ तो आपकी भी बनती है कि जिस तरीके से आप लोगों ने इंतजार किया एकबाल स्पोर्ट्स पर क्रिकेट की कॉमेंटरी शुरू होने का आप लोगों की भी तारीफ बनती है कि आप लोगों ने इतना इंतजार किया और जब ये ये जो प्रतिबंद है वो जब खत्म हुआ उसके बाद आप लोट आए एकबाल स्पोर्ट्स पर इस कॉमेंटरी का आनंद लेने के लिए हम आप सभी साथियों का आता है दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग इतना प्यार करते हैं हमसे और इतनी महबबत और इतना अपना पन रखते हैं आप इकबाल स्पोर्ट्स के प्रति ये हमें बड़ा खुश करता है ये देख करके तो आप सभी श्रोता गर्ण का बहुत दिल से धन्यवाद की आप लोगों ने इतना प्यार दिया है और वक्त के साथ जैसे जैसे अभी तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे आसिम जो हैं बिलकुल हम इस बात की कामना करते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बहुत प्यार दिया आपने और यकिनन भारती टीम के परफॉर्मेंसेज में कुछ एक खिलाणियों का नाम बहुत दिल्चस्प रहा और तिलक वर्मा को रिंकु सिंग से भी सीखना होगा कि आप का नाम चमका बहुत है लेकिन रिंकु सिंग जिस खामोशी से वार कर रहे हैं और पारियां खेल रहे हैं वो वक्त दूर नहीं है कि रिंकु सिंग का नाम जो है वो सर्च कर जाएगा तो तिलक वर्मा को भी अपने टैलेंट के साथ वफादारी करनी होगी और पारियां खेलनी परेगी अगर वो भारत की युवा ब्रिगेड में शामिल होना चाहते हैं क्यूंकि यह भारती क्रिकेट है यहां कॉम्पेटिशन बहुत जाद है दोस्तों वीडियो को लाइक करते की ऑस्ट्रेलिया को और ऑस्ट्रेलिया ने निर्धारित बीस ओवर्स में मातर तीन विकेट खो करके बनाये थे 208 रन और भारत को लक्ष दिया था 209 रनों का आज ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करें बल्ले बाजी की तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से स्टीवन स्मित ने 52 रन बनाए, मात्यू शॉट ने 13 रन बनाए, लेकिन हाइलाइट रहे जॉश इंगलेस, जिन्होंने 50 गेंदों पर 110 रन बनाए, और आस्ट्रेलिया को 208 रन तक पहुचाया, लेकिन जवाब में भारतिय टीम की बात करें, तो भारतिय टीम का भी जलवा कम नहीं रहा, हलांकि शुरवात में थोड़ी सी लड़कडाई भारतिय टीम, यश्यस्वी जैसवाल और रुतुराज गायकवाड ने पारी की शुरवात की, रुतुराज गायकवाड बिना कोई गेंद खेले रन आउट हो गये, लेकिन इसके बाद यश्यस्वी जैसवाल ने 8 गेंदों पर 21 र वर था वो, लेकिन इसके बाद इशान किशन और सूर्य कुमार यादव ने जो पारी खेली आज वो पारी भारत को कमफर्टबल पोजीशन में पहुचाने में काम्याब रही, लेकिन जैसे ही आउट हुए इशान किशन इसके बाद तिलक वर्मा आउट हुए, फिर इसके सूरी कुमार यादव और रिंकू के बीच में एक पाटनर्शीब बनी और आखिर में आ करके सूरी कुमार यादव ने गलोरी शॉट खेलने की कोशिश की उस समय जब भारत कमफरिटिबली जीत की तरफ जा रहा था असीरन बना कर वो बैरन डॉफ का शिकार हुए आउट होक कोशिश की और इसके बाद वो कॉटन बोल्ड हो गए इसके बाद रवी भिशनो ही आतने मैदान पर उन्होंने जो काम किया रन आउट हो गए खुद लेकिन स्ट्राइक पर ले आयर इंकू सिंग को अपने विकेट की बली चड़ा दी हलांकि अर्शदीब सिंग भी रन देश नहीं सके रिंकू सिंग रिंकू सिंग को स्ट्राइक देने की कोशिश में अर्शदीब सिंग भी रन आउट हुँए दो रन लेने की कोशिश में मुकाबला वो ब्राबरी पर ले गए लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इस टीम में जितना तजरृक और इस टीम में जितना जोश है जितना वलवला है उसको देखते हुए भारती टीम ने प्रदर्शन अच्छा किया भारती टीम के लिए अक्षर पटेल के अलावा किसी खिलारी को मार्क आउट करना शायद बहतर नहीं होगा रुतुराज गायकवार्ट बिना गेंद खेले आ जरूरत है और विवियस लक्षमिन शायद इस बात को लेकर उन्हें सब जाएंगे भी कि बैटिंग करते हुए कंट्रोल कैसे हासिल करना है और वो कंट्रोल अगर आपको देखना है तो रिंकु सिंग की बैटिंग में देखिए उनसे करीब 4-5 इंच कद कम है रिंकु लंबे कत के नहीं है गेट को खेलते हैं दोडा कर खेलते हैं और पॉइंट और बैकवर्ट पॉइंट और थर्ड मैंट के 20 से जो चौका मारा था रिंकु ने वो एक डिफाइनिंग मोमेंट था इस मुकाबले का जब रन नहीं आ रहे थे तो इन्होंने चौका निकाला था रिंकु सिंग की 14 गेदो पर 22 रनों की पारी चार चौके एक छक्का उन्होंने लगाया और यकीनन एक ऐसा खेलारी है जिसको बहुत तजर्बा नहीं है लेकिन इतना तो है कि सयम बहुत है इस खेलारी के अंदर बिल्कु सही बात है बहुत सयम के साथ क्रिकेट खेली है रिंकु सिंग ने और ये बता रहे हैं हर गुजरते वक्त के साथ ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि रिंकु सिंग भले से छोटे शहर से आते हैं बहुत जादा जो है वो चाम नहीं दिखता आपको बहुत जादा को I think बड़े बड़े खिलाडियों को सीख लेनी होगी इनसे जो सूपर स्टार्स कहलाते हैं वो इनसे दिमाग लेना होगा कि किस तरीके से प्रेशर कुकर सिचोईशन में बल्ले बाजी की जाती है आज तरीफ तो मुकेश कुमार की भी बनती है आसिम जिस तरीके से उन्होंने गेनबाजी की वाकई मज़ा आया उनकी गेनबाजी खासतों पर जो आपने जिक्र किया लास्ट का जो ओवर जिसमें सिर्फ पांच रन दिये उन्होंने सोचिए कि डेथ ओवर में पारी का आखरी ओवर सिर्फ पांच रन देते हैं और अगर उस ओवर में दस रन भी आ गये होते हैं और जिस तरीके की हारा कीरी आखर में दिखी जिस तरीके से एक हड़कंप भा कि कॉमेंटरी शुरू होने का आप लोगों की भी तारीफ बनती है कि आप लोगों ने इतना इंतजार किया और जब ये ये जो प्रतिबंध है वो जब खत्म हुआ उसके बाद आप लोट आए एकबाल स्पोर्ट्स पर इस कॉमेंटरी का आनंद लेने के लिए हम आप सभी सा कोता गर्ण का बहुत दिल से धन्यवाद किया आप लोगों ने इतना प्यार दिया है और वक्त के साथ जैसे जैसे अभी तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे आसी जिनको ये पता नहीं होगा कि कॉमेंटरी शुरू हो चुकी है और ऐसे में वक्त के साथ जैसे एक दो करते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा बहुत प्यार दिया आपने और यकिनन भारती टीम के परफॉर्मेंसे में कुछ एक खिलाणियों का नाम बहुत दिल्चस्प रहा और तिलक वर्मा को रिंकु सिंग से भी सीखना होगा कि आप का नाम चमका बहुत है लेकिन रिंकु सिंग जिस खामोशी से वार कर रहे हैं और पारियां खेल रहे हैं वो वक्त दूर नहीं है कि रिंकु सिंग का नाम जो है वो सर्च कर जाएगा तो तिलक वर्मा को भी अपने टैलेंट के साथ वफादारी करनी होगी और पारिया खेलनी परेगी अगर वो भारत की युवा ब्रिगेड में शामिल होना चाहते हैं क्यूंकि यह भारती क्रिकेट है यहां कॉंपेटिशन बहुत जाद है दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें चैनल को सब्स्क्राइब करते रहें भारत और उस्ट्रेलिया के बीच विशा कपटनब में खेले गए पहले T20 मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को दो विकेट से एक रोमांचक मुकाबले में हरा दिया है टॉस जीता था भारत ने पहले बल्लेबाजी आमंतरित की आस्ट्रेलिया को और आस्ट्रेलिया ने निर्धारित बीस ओवर्स में मात्र तीन विकेट खो करके बनाये थे 208 रन और भारत को लक्ष दिया था 209 रनों का आज आस्ट्रेलिया की तरफ से बात करें बल्लेबाजी की तो आस्ट्रेलिया की तरफ से स्टीवन स्मित ने 52 रन बनाये मात्यू शॉट ने 13 रन बनाये लेकिन हाईलाइट रहे जॉश इंग्लिस जिन्होंने 50 गिंद उपर 110 रन बनाये और आस्ट्रेलिया को 208 रन तक पहु कोई गेंद खेले रन आउट हो गए लेकिन इसके बाद ये शस्वी जैसवाल ने आठ गेंदों पर 21 रन बना कर दो चौके दो छक्के लगा कर भारती टीम को थोड़ा सा बैतर स्टार्ट देने की कोशिश की और वो भी आउट हो गए इसके बाद हलांकि मैथ्यू शॉट का जो गैंबल खेला था मैथ्यू वेड ने वो काम कर गया और विकेट मिल गया हलांकि महंगा ओवर था वो लेकिन इसके बाद इशान किशन और सूर्य कुमार यादव ने जो पारी खेली आज वो पारी भारत को कमफर्टिबल पोजीशन में पहुँचाने में काम्याब रही लेकिन जहां तो पहले टी-20 मुकाबले में आस्ट्रेलिया को भारत ने हरा दिया है और इस मुकाबले में जीत के साथ ही भारत इस पांच मैचों की टी-20 श्रिंग खेलाबे एक शूने से आगे हो चुका है और इस मुकाबले में शानदार प्रदर्चन भारत के कप्तान उनकिशन ने बहतरीन बल्ले बाजी की और आखिर में रिंको सिंग ने जो समा बांधा वो काबले तारीफ था आप सभी साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरे कवरेज में आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे आपने हमारे साथ निभाया और अगला मुकाबला अब खेला जाएगा रवीबार को यानि की 26 नवंबर को भारत और आस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टी 20 मुकाबला खेला जाएगा थिरू वननता पुरम में तब एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी इकबाल स्पोर्ट्स और क्रिकेट अन्फोल्ड पर तब तक के लिए इ जाज़त दीजिए अपना ख्याल रखिए अपनों का ख्याल रखिए गुड़नाइट शुबरातरी शब खेर जैहिंद खुऌ झाल रखिए जाज़ना शज़त शवड़नाइट कि उसाए झाल टूर्ट्स गुऑ अपनाइ़कित कि वरग्मुभ था जाज़त गम क् जाल रखिए और तक कर दो कि दोलीजिए जाल प्रेंग होताज्ट थासरा कि होगी अजल बड़़् कि आएबदस तक कि दो